हेले वरीवान वेलकम बैक टो दे चैनल आफ सारां गुजरती स्कॉमर्स अकेडमी कैसे हो आप सब लोग आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे तो दोस्तो अब भी तक मैंने आपके 11 अकाउंट के 70 70 वीडियो को पक्का देख लिए होगा तो जो भी मेरा वीडियो नमबर 70 था दोस्तो तो वह वीडियो में वहाँ पे मैंने आपका जो जर्नल वाला चैप्टर है ना वो मैंने कंप्लिट कर दिया था पस उसका कुछ थोड़ा सा मेरा पाड़ बाकी तो आपन कभी और कवर कर करेंगे आप सभी लोग मुझे इतने दिन से कंटिनेस विशिस पर कमेंट कर रहे थी कि सर प्लीज लेजर चैप्टर लो इस रीजन पर यहाँ पर मैं जर्नल को कंटिन्यू का जो थोड़ा सा पाड़ बाकी वह आपन नहीं कर रहा हो अभी बात में देख लेंगे आपन अकाउंटिंग प्रोसेस नाम का कॉंसेप्ट होता है तो अकाउंटिंग प्रोसेस में अगर आपको याद होगा तो सबसे पहले वहाँ पे मेरा क्या होने का बताओ तो सबसे पहले वहाँ पे मेरे बिजनेस ट्रांजेक्शन होने के सबसे पहले मेरे वहाँ पे क्या होने के बोलो business transaction के बरावर और यह सभी business transaction को मैं सबसे पहले क्या करने का बोलो जो भी अपने लास इस में देखा ना जर्नल वाला chapter राइट उसमें अपन जर्नल वाली book में हम उसका recording करने के हैं हम उसका journal entry करने के और यह journal entry एक बार होने के बाद जो अपना next step होने का वो हमारा होता थ लेजर क्या होता था बोलो लेजर होता था राइट यह जो चैप्टर है तो fourth वाला इसके अंदर हमको वही देखना है कि जर्नल बनाने के बाद उसके जर्नल के मदद से हमको लेजर को किस तरीके से प्रिपेर करना है ठीक है जैसे जर्नल का एक specific book ठाक है नहीं ता बताओ ज इसी प्रकार जो भी आपका लेजर चैप्टर है ना बेटा यह लेजर में भी एक book होता है मैं आपको यहापे शो कर रहा हूँ जो आपका इस तरीके से दिखेगा में भी आपके गर में अगर कोई business वाले family से बिलोंग करते होगे तो वहापे आपको शायद एक red color का ऐसा book अगर जिसके अंदर आप अगर देखोगे तो वहापे इस प्रकार का कुछ आपको format वापे दिख जाएगा वारावर तो यह आपका किसका format है बोलो लेजर का format ही समझा तो हमको क्या करना है दूस्तों इसी प्रकार का एक हमको format बनाना है हमारे notebook में और हमको वहापे journal की मद of transaction बोलते ठीके लेकिन जब भी आप journal entry की मदद से लेजर में वहापे आप अगर अकाउंटिंग करोगे तो उसको आम बोलते पोस्टिंग क्या बोलते बोले दिस उसको आम पोस्टिंग ओफ ट्रांजेक्शन या उसका और एक नाम ये उसको आपन बोलते हैं क्लासिफिकेशन आफ ट्रांजेक्शन समझ रहे हो क्या हमेश्याद रखना लेजर मतलब क्या वोस्टिंग या क्लासिफिकेशन ठीक है अभी देखो दोस्तों आपका जो भी उन्होंने का पेज नंबर 89 है ना तो वो 89 पेज से यहाँ पे लेजर का जो चैप्टर स्टार्ट हो रहा है बराबर तो मैं आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बता दू कि यहाँ पे जो स्टार्टिंग के दो तीन पेजे से ना उन्होंने अमको पूरा थेरोटिकल चीज़े दिय है बराबर तो मैं आपको क्या करूंगा यह जो भी थेरोटिकल चीज़े ना बस एक बर आपने फॉर्मलिटी के लिए पढ़ लेंगे लेकिन यह चैप्टर में सबसे इंपोर्टन क्या है बोलो यह लेजर वगरे जो है ना उसको किस तरीके से प्रिपेर करना है यह हमको सी पहले मैं आपको क्या कर रहा हो दोस्तों यहाँ पर जो भी लेजर का थेरी है ना वो आपन कंप्लिट करेंगे और फिर आपन अगले वीडियो में उसको आगया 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 कंटिन्यू करते जाएंगे ठीक है आप ही देखो दोस्तों जैसे आपको मैंने बोला कि आपका जो लेजर है यह लेजर है आपके अकाउंटिंग प्रोसीजर का एक पार्ट है बराबर तो लेजर मतलब क्या है न अच्छे से ज्यान देना देखो दोस्तों लेजर मतलब क्या होता है कि हमारे जो भी बिजनेस टांदेक्शन होते है न वो सभी के सभी बिजनेस टा अच्छा अपन सबसे पहले यहाँ पर आपके टेक्सबूक में उन्हों जो इंट्रोडक्शन होगेर दिया है ना उसको अपन एक बार देख लेते और फिर अपन दिरे दिरे जब आ गयेंगे ना तो वहाँ पर आपन मीनिंग एंड डेफिनेशन यह जो भी चीज़े यह कलव लो देट वाइस करते राइट और उसको ही अपन बोलते है क्रोन लॉजिकल बरबर झेसे जैसे आपन ट्रांडेक्शन करेंगे उसी परकार से वहाँ पर आपन क्या करेंगे उसको रेकौर करते जाएंगे यह उर नो बता जल्दी से तो आपन जब भी दोस्टों वहाँ पर record करते हैं तो उसको अपने books of accounts में record करते हैं तो इतना रखना दोस्तों कि यहाँ पे न हमारे mainly दो प्रकार के books of accounts होते हैं कितने प्रकार के books of accounts होते हैं बोलो दो प्रकार के books of accounts होते हैं जिसमें से सबसे पहला हमारा होता है जर्नल और सबसीडियरी बुक्स ठीक है ना तो सबसीडियरी बुक्स वतले आपको यह पता है ना जैसे कि फॉर एक्जम्पल जो पर्चेस बुक होता है सेल बुक होता है पर्चेस रिटन बुक होता है सेल्स रिटन बुक होता है cash book होता है यह सारे के सारे क्या है बोला हमारे ज़ल्दी से subsidiary book से ठीक है और दूसरा कौन सा होता है बोलो ledger नाम का book होता है तो यह जो ledger नाम का book होता है ना इसको हम secondary book या book of final भी बोलते हैं समझा अब इसको secondary book क्यों बोलते हैं बताओ ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूँ सुन अच्छे से देखो दोस्तो लेजर का हम secondary book इसलिए बोलते हैं क्योंकि अपन जो भी business transaction करते हैं तो सबसे पहले अपन उसको कहा पे लिखते हैं बोलो journal में लिखते हैं इसलिए journal को ये book of primary entry बोला जाता है इतना clear है अभी देखो तो जैसे कि आपको पता है दोस्तों कि आपन जब भी journal के अंदर वहाँ पे transactions record करते के नहीं तो वह journal के अंदर आपन सभी प्रकार के transaction record करते हैं जैसे कि for example वहाँ पे अगर आपन ने कोई asset अगर purchase किया होगा या मालो कि अगर हमने कोई liability को अ कि during the year मैंने यहां पे कितना purchase किया या during the year मैंने कितना sell किया या एक अठर е specific person के पास से मुझे कितना पैसा लेना है या तो यही दोस्तो हमारे limitation को overcome करने के लिए वाप्यापन क्या करेंगे बोलो यह ledger नाम का chapter पढ़ेंगे समझा क्या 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 होगा दोस्तो यहाँ पे जैसे की for example मालो मुझे अगर purchase की बात करने तो मैं क्या करूंगा एक purchase का एक separate account वापे बना दूंगा और जितने भी मैं पर्चेस के transaction किये है वो सारे के सारे purchases के transaction को वो purchase account के अंदर record कर दूंगा बारबर तो जब भी वो specific item के related सब भी transaction एक साथ record होगे तो उसके वज़े से क्या होगा कि मुझे exactly ध्यान में आएका कि हाँ बाबा मैंने साल बर में कितने purchase किये है और यहाँ पे मेरा कितना purchase के वज देखो यहाँ पे उन्होंने हमको फिर जो meaning and importance of ledger दे उसके अंदर क्या दे देखो एक बार अपन उसका देख लेते आपके textbook के अंदर तो देखो क्या बोल रहा है लेजर is a principal book principal मतलब क्या यह main book of account अपन इसको बोल सकते it is also called as book of final entry अभी आप सभी लोगों के मन में ऐसे question आ क्या बोला था कि ledger के बाद वहाँ पे हमको एक trial balance करके एक चीज़ बनाना पड़ता है बराबर और यह trial balance के मदद से वहाँ पे हमको जो अपना trading account होता है यह profit and loss account होता है यह balance sheet होता है इसको तीनों को मिलके अपन shortcut में वहाँ पे final accounts भी बोल सकते समझा क्या तो हमारा जो भी balance है ultimately मेरे ledger के उपर dependent राइट और अगर trial balance नहीं बना तो मेरा आगे का final accounts भी नहीं बनेगा तो इसके वज़े से दोस्तों यहाँ पे जो ledger यह चीज़ है ना इसको अपन क्या बोलते है बोलो book of final entry क्योंकि यह अगर बना तो ही में क्या कर सकता हो बोलो आगे का जो भी बना लो कि जब भी आप journal entry करोगे ना तो journal entry के अंदर आपने जितने भी item को debit क्या होगा और जितने भी item को आपने credit क्या होगा बराबर वो सभी item का हमको क्या करना पड़ता है वहाँ पे separate account prepare करना पड़ता है for example मानलो अगर आपने कोई credit purchase किया तो वो time पे आप क्या entry करोगे purchase account debit to credit account बराबर तो ये entry के अंदर आपके आपे दो account create हो जाएंगी कौनसे कौनसे पहला वापे मुझे create करना पड़ेगा purchase account और दूसरा मुझे करना पड़ेगा credit account समभाज रहो क्या तो अब भी के लिए बस इतना याद रखना दोस्तों कि आपने journal entry में आपके जितने भी नाम आएंगे ना वो हर एक नाम का अपन अलग अलग लेजर बनाएंगे और अगले टाइम पर जब भी आपन वो सेम नाम का transaction करेंगे तो उस transaction को आपन वो specific account में क्या कर देंगे बोलो record कर देंगे समझ रहो क्या ठीक है आगे देखो क्या बोल रहा है वो the word laser is derived from the latin word laser which means to contain ठीक है मतलब laser यह word कहा सा है बोलो lg दोस्तो एक latin words है समझ रहो क्या देखो गाईज मैं आप सभी लोग को वापस बोल दो कि यह जो theoretical चीज़ है ना यह generally आपको एक्जाम में हो गया रहे नहीं पूचा जाता है ठीक है आपको बस इतना याद रखना है कि जो भी laser है ना ब उसको एक बार अच्छे से पढ़ लेंगे और directly आपन जो आपका importance of laser है इसके उपर चले जाएंगे समझ रहो तो देखो जल्दी से आपर पहला वाला definition क्या बोल रहा है तो यहापर उन्हों दिया है और laser account में define as a summary तो laser क्या होता है बोले summary होता है और statement of all the transactions relating to person, asset, expenses, income which have taken place during a given period to time and shows their native it ठीक है तो इतना रखना दोस्तों कि जब भी मैं laser बनाऊंगा तो मेरे transaction जो भी account की related होगा ना या मेरा transaction जो भी item की related होगा ना वो सारे के सारे item का यहापे में क्या करूंगा एक separate account बनाऊंगा मतलब एक separate laser create करूंगा समझ रहो क्या आप लोग ठीक है आपको यह लेजर अगे जो मैं word use कर रहा हूं आपको तभी है थोड़ा सा और ध्यान में हैगा जब आपन actual में इसके practical जो भी चीज़े हो आपन देख लेंगे ठीक है तो सबसे पहले इसके आगे मैं आपको पढ़ा रहो दोस्तों यह आपे importance of a laser क्या पढ़ा रहो बताओ importance of a laser पढ़ मुझे asset account के related जितने भी transaction में सभी का summary प्रोवाइड करेगा तो अगर मुझे हरे transaction का summary मिल जाएगा तो वहापे मुझे decision making लेने में वहापे फाइदा होगा के ने होगा बोलो जैसे for example मालो during there में मैंने 5 machinery purchase किया ठीक है तो अगर मैंने 5 machinery during there में अगर purchase किया होगा और अगर उसमें से interpretation करने में क्या हो जाएगा बोलो बहुत ज्यादा help हो जाएगा बहुत आसान हो जाएगा अभी second दे कोई आपको क्या बोल रहा है the ultimate object of bookkeeping is to ascertain with the least trouble what is amount order to supplier and what is amount receivable इसका मतलब क्या दोस्तों कि हम जो भी accounting कर रहे बराबर जैसे कि for example मालो मैंने राकेश नाम के person के स साथ मालो एक मैने में कम से कम समझो for example 80 बार वहाँ पे transaction किया बराबर तो ultimately मुझे यह पता चाहिए के नहीं पता चाहिए बोलो कि मुझे exactly राकेश के साथ मैं इतने transaction किया तो उसके बाद मुझे उसके पास से कुछ पैसा लेना है या वहाँ पे मुझे उसको कुछ पैसा द ठीक है तो लेजर क्या करेगा ना यहाँ पे हमको वो जो भी परसन है उसको हमको कितना पैसा देना है या उसके पास से कितना पैसा लेना है यह हमको specifically वहाँ पे क्या करेगा बोलो शो करेगा ठीक है तीसरा देखो क्या बोल रहा है it is necessary to prepare क्या बोल रहा है आपे for preparation of trial balance लेजर यह चीज़ बहुत जादा जरूरी है मैंने आपको बोला के नहीं बताओ अगर मेरे लेजर ही अगर create नहीं होंगे तो वहाँ पे मैं trial balance बना पाऊंगा क्या बोलो नहीं बना पाऊंगा समझा तो इसके लिए तो यहाँ पे मेरा जो भी लेजर यह चीज़ है मेरे ल बोल रहा है ना इसके साथ-साथ मैं आपको क्या करता हूं exactly जो लेजर होता है ना वो केसे होता है यह आपको में directly बता देता हूं मतलब आपको भी ध्यान में हैगा मैं क्या बोलने कि आपको कोशिश कर रहा हूं ठीक है जैसे for example दोस्तों यहाँ पे उन्होंने हमको cash account दिय सारी की सारी मतलब जितने भी मैंने मन्त में मुझे try यहाँ पे cash है वो सारी की सारी cash को में मानलो for example यह side में लिख लूँगा ठीक है और मेरे पास ने जितनी भी cash गई है ना वो सारी की सारी cash को में यहाँ पे लिख लूँगा तो at the end of the month अग जब भी मैं इसको tally करूँग तो वहाँ पे मुझे पता चलेगा ना कि हाब अब मुझे पूरे मन्त में यह यह person के पास से इतना इतना पैसा आया था और मेरा पूरे मन्त में यह person को इतना इतना पैसा गया बराबर और at the end of the month मेरा यहाँ पे मानलो specific x, z amount मेरे पास बचा यह मुझे कब ध्यान में है अगर मुझे यह देखना होगा कि at the end of the year मेरे पास total मिला कि कितने assets से बबा मेरे पास total मिला कि कितने amount का machinery बबा तो यह मुझे कहां से पता चलेगा बोलो ledger account से पता चलेगा ठीक है क्योंकि ledger में क्या होता है बाइ different ledger account ठीक है अभी इसका मतलब क्या समझो देखो दोस्तों यहाँ पर various type of income statement का मतलब क्या मालूम है क्या कि जैसे की for example मालूम में आपको बोल रहा हूँ जैसे profit and loss account हो गया या जैसे की for example में बोल रहा हूँ trading account हो गया कि सारी की सारी चीज़े में कैसे बना सकता हूँ बोलो ledger की मदद से बना सकता हूँ क्योंकि ledger मुझे क्या करेगा दोस्तों वहाँ पर जो closing balances है न वो मुझे provide करेगा ध्यान में आया क्या आगे क्या बोल रहा है देखो ledger can be used as a control tool as it shows the various expenses with the balance तो यहाँ पर हो क्या बोल रहा है various expenses with the balance मतलब क्या अभी देखवा for example मान लो मैंने क्या किया एक salary नाम का यहाँ पर account मैंने prepare किया salary नाम का एक account मैंने आपर prepare किया बराबर और मैंने क्या किया दोस्तों साल बर में मैंने जितने भी salary के related transaction किये ना वो सारे के सारे salary के related transaction मैंने यह एक ही account में लिख दिये बराबर तो मुझे at the end of the year पता चलेगा कि हाँ बाबा मैंने salary के नाम से यहाँ पर total मिला कि कितने transaction किये और at the end of the year मेरा salary के वज़े से यहाँ पर actual में कितना खर्चा हुआ यह मुझे कब पता चलेगा बोलो जब मैं एक specific जगा पर उसको लिखूंगा ठीक है तो इसलिए वह आपे उन्होंने क्या बोला है और plan the future plan of action तो इसका मतलब क्या दोस्तों कि जब भी आप लेजर बनाओगे तो वहाँ पर management जो भी होता है जो भी manager होता है उसको decision making करने में उसको help हो जाएगा क्यों कि वहाँ पर उसको जो भी data है वो एक जगा पर उसको मिल जाएगा ठीक है तो guys देखो मैं पूरे lecture को अगर conclude करो तो इतना याद रखना कि journal में क्या होता था सबी transaction वापे हमारे mix record होने के और laser में क्या होगा दोस्तों हम हर एक transaction जो भी item होगा वो सबी transaction को आपनो item wise क्या करेंगे बोलो classify करेंगे जैसे कि for example जितने भी मेरे purchase हुए वो सभी purchases को एक account मिलिको जितने भी sale हुए वो सभी sale को एक account मिलिको जितने भी machinery है सभी machinery को एक जगा पे लिको तो मुझे क्या होगा उस item के related के सभी transaction एक जगा पे मिलेंगे और वहापे मुझे थोड़ा सा study करने में वहापे उसका closing balance निक भी theory again as a formality करके लेना है right क्योंकि आपको ये exam में और नहीं पूछा जाता है समझे आप मेरी बात तो ये वीडियो में यहापे आपन सबसे पहले देखेंगे exactly जो भी अपना laser होता है हमको जो laser को prepare करना है तो laser prepare करने के लिए हमको कौन सी कौन सी चीज़े वापे लगीगी और laser का format क्या होगा ठीक है तो देखो जल्दी से दोस्तों आपके textbook के page number 99 पर उन्हें आपको एक contents of laser ये दिया है यह आपन सबसे पहले आप पढ़ना start करेंगे देखो दोस्तों contents of laser मतलब क्या होता है मालू में क्या कि जब भी वहाँ पे मुझे laser का format prepare करना पड़ेगा तो वह time पे वह format के अंदर मुझे consequence सी चीज़े वहाँ पर लिखनी पड़ेगी ठीक है उसको हम बोलते contents of laser जैसे आपको यह पता है कि जर्नल की case में वहाँ date, particulars, laser folio, debit amount, credit amount ऐसे हम वहाँ पर format बनानेगे राइट उसी प्रकार से दोस्तों जब भी मैं laser बनाऊँगा तो laser की सम से पहले एक बात याद रखना कि जो भी laser होता है न तो laser ही एक बहुत सारे pages का एक book होता है जिसके अंदर हमारे बहुत सारे pages होंगे और आगे हो क्या बोलता है each page of laser ही serial number मतलब क्या obviously यार कि अगर हमारे laser वाले book में इतने सारे pages होंगे तो हम वहाँ पे क्या करेंगे दोस्त तो वहाँ पे हम क्या करेंगे कि यह हर एक जो हमारा serial number होगा page का वो हर एक page पे वहाँ पे अपने specific account prepare करेंगे ठीक है जैसे कि for example मालनो मैं आपको बोल रहा हूँ कि मालनो मेरा जो ledger है वो ledger है मालनो for example 300 pages है ठीक है तो मैं क्या करूँगा starting में वहाँ पे जो page number 1 है मालनो वो page number 1 के उपर वहाँ पे मैं समझो अमित नाम का एक बंदा है उसका मैं account बनाऊंगा मालनो page number 2 पे यहाँ पे जो अभय नाम का बंदा है इसका मैं account बनाऊंगा मालनो page number 3 पे यहाँ पे for example एक बबीना नाम की एक चिंटी है उसका account में बनाऊ तो आगे देख़ आ पर उन्हों ने क्या बोला है तह पेज नमबर ओप दे लेज़र अभी ध्यान देना में क्या भोल रहा हो जैसे मैं आप भी आपको क्या बूला कि वो जो भी लेजर का two sides, अभी ज्यानद्या में क्या बूल रहाऊ? देखो दोस्तो, मालो for example ये आपका notebook है, ठीक है? तो आपका ये जो notebook होगा ना, मालो की आपके notebook का, ये एक single page है, आपके notebook का एक single page है, तो आपको क्या करना है, आपके notebook को बीच में से, ये आपके notebook का जो page है, उसको बीच में से fold करना है और fold करने के बाद जो left आला part होगा ना आपका देखो जैसे कि for example ये मालो मेरे notebook का page है ना तो मैंने इसको क्या कि बीच में से fold किया तो बीच में से fold करने के बाद जो मेरा left आला part आएगा ये left आले part को मैं बोलूँगा debit part कौन सा बोलूँगा बोलो debit part बोलूँगा और जो right वाला मेरा part होगा उसको में बोलूँगा credit समझ रहे हो तो इतना याद रखना कि जो भी आपका ledger ये book होगा तो ये ledger ये book का एक side जोगा वो debit side होगा और दूसरा एक side होगा वो credit side होगा मतलब ledger में आपको कितने sides लागेंगे बोलो आपे दो side होगा एक debit और दूसरा credit है ना आगे देखो क्या दिया है इच लेजर अकाउंट इस डिवाइड इन्टू साइड जैसे मैंने आप भी आपको बोला और जो भी left side होगा उसको आप कौन साइड बोलते है डेबिट करूँगा और credit side को वहाँ पे में CR इससे में denote करूँगा यह उसके अबरिवेशन से राइट आगे देखो क्या दिया है अभी इसका reason कैसा मुझे बात बताओ कि हमारा जो भी लेजर होगा वो लेजर में हमारे multiple accounts होंगे कैनी बताओ देखो यार आप journal entry में जितने भी account को debit करते हो जितने भी account को credit करते हो न वो सारे account का वहाँ पे मुझे एक लेजर जो book होगा उसके अंदर मुझे specifically उनका account बनाना पड़ेगा जैसे मानलो अगर आपका जो भी journal entry उसके अंदर अगर मानलो आपने purchase account debit किया है तो purchase account का मुझे लेजर में एक account बनाना पड़ेगा लेजर में मानलो वहाँ पर आपने machinery account अगर prepare के होगा तो मुझे machinery account का एक account prepare करना पड़ेगा लेजर में समझ रहो तो इतना याद रखना कि journal entry जब भी आप करते हो तो आपने जितने भी journal entry की है वो journal entry के समय पे जितने भी आपके debit हुए जितने भी आपके credit recording करना है तो वहाँ पर फिर हमारा एक controlling के लिए कोई ना कोई सिक्वेश चाहिए कर नहीं चाहिए तो हमेशा रखना कि जो भी लेजर बुक होता है लेजर बुक के स्टार्टिक में index नामका एक page होगा और वह index में आप क्या करोगे वहाँ पे पेज नंबर लिखके रखोगे कि आपने कौन से अकाउंट कौन से पेज के उपर open किया है और वो पेज नंबर आप कहाँ पे लिखोगे index में लिखोगे suppose for example मैं आपको example के लिए बोलता हूँ मानलो कि मैंने क्या किया यह बबीना जो भी ना इसका अकाउंट मैंने page number 3 जो लेजर बूक है वो लेजर के थर्ड पेज पे मैंने बबीना का अकाउंट बनाया है तो मैं क्या करूँगा यह जो लेजर का बूक है उसके starting का जो index होगा वहाँ पे मैं लिखूँँगा page number 3 पे मैंने बबीना का अकाउंट प्रिपेर किया है समझ रहो और जनरली जो भी यह लेजर बूक बनेगा तो लेजर बूक के अंदर मैं जितने भी वहाँपे अकाउंट प्रिपेर करूँगा वो सारे के सारे अकाउंट में alpha-betically वहाँपे बनाऊंगा आगे देखो यहापे क्या दिया उन्होंने index is prepared in the alphabetical order मैंने आपको अभी बोला ना कि जो भी मुझे जितने भी अकाउंट करने है वो सारे के सारे मुझे alphabetical order में करने पड़ेंगे और the page number on which a particular account appears is shown again is the name of the account shown in the index तो यही हमको क्या करना है कौन से page पे हमने कौन सा account को prepare किया है वो हर एक चीज़े मुझे वो जो ledger होगा उसके book का जो index वाला page है ना वहापे मुझे show करना पड़ेगा आगे क्या दिया है यहापे यह सब चीज़े क्यों होगा मतलब इससे क्या होगा तो इससे हमको यहापे quick reference मिलेगा जल्दी से हमको आपे जान में आएगा कि हाजी यह account हमारी यह page पर लिखा हुआ है आगे देखो अभी तो आगे उन्हें यहापे दिया है both sides of the ledger है 4 column अभी यहापे जो बात कर रहा है ना यह बात कर रहा है वो ledger के format की इसकी बात कर रहा है बोले ledger के format की बात कर रहा है अभी इतना यहाद रखना कि जो भी मेरा ledger account में वहापे प्रिपेर करूँगा जैसे मैंने आपको बोले ledger को दो side होता है एक side होता है debit side दूसरा side होता है credit side बराबर है ना तो हर एक side में दोस्तों वहापे date वाला column सबसे बहले कुन सा बनाते है बोलो date वाला column वहापे prepare होगा उसके बाद वहापे particulars वाला column prepare होगा उसके बाद वहापे JF का मतलब होता है journal folio जैसे मुझे एक बात बताओ ना जब भी आपने journal वाला format prepare के आता जब भी आपने journal entry के आता तो उस समय वहापे आपने lf नाम का column बने तो लेजर फोलियो यादे आपको उसी प्रकार से जब भी आप लेजर बनाओगे तो वहापे आप JF journal folio नाम का column prepare करोगे और फोर्थ वाला वापे आपका आएगा amount वाला column कुन सा हैगा बताओ amount वाला column आ जाएगा ना तो ये चार columns का पहेंगे debit side में left side में और उसी प्रकार के same to same चार column का पहेंगे right side में मतलब credit side में आ जाएगे ना तो इतना आसा format इतना आसान format है बिल्कुर इसमें कुछ टव नहीं है अभी और एक बाता देखो गाईस जब भी आप ना कोई भी लेजर का account बनाओगे तो वह समय पे वहापे आपको सबसे पहले ये चेक करना है कि हम ज business का नाम है तो जब यहाँ पे जब भी मुझे लेजर account बनाने तो वहापे में सबसे पहले लिखूंगा in the books of रतनलाल लिमीटेड ये मेरे business का नाम होगा और फिर मेने इसके साथ transaction गया और सभी लोगों का वहापे में क्या परूंगा account prepare करूंगा ध्यान में आराय में आपक prepare कर रहे हो है ना हाँ और आपको मैं ये भी बोल दू कि जितने भी लेजर्स होते ना वो सारे के सारे लेजर्स का जो format होता है वो सारा का सारा format एक जैसा होगा हमेशा अधर रफे ना मतलब जैसे कोई भी person का account रहे ना दो जैसे मानलो आप सूरज का account बोल रहे हो आप अब अधरी का बोलो वेजेस का बोलो या कोई भी creditor का या कोई भी liability का कुछ भी कोई भी account बनाओ दुनिया का रहे हमेशा उसका format करेगा बोरो चार कॉलम debit में चार कॉलम credit में इतना सोपा याद रहेगा पका आपको है ना अभी देखो तो सबसे पहले यहाँ पे कौन सा कॉलम आता है date बराबर तो exactly date column के अंदर क्या लिखना पड़ता है जान देना date column के अंदर दोस्तों in this column the date of transaction is written obviously ना यार कि हमने अगर 11 transaction अगर ledger में post की है बराबर तो वहाँ पे मुझे क्या करना पड़ेगा कि वो जो भी मैंने वहाँ पे ledger में posting किया है उसका तो वो transaction exactly कौन से year के कौन से month के कौन से date पे हुआ है या हर एक चुझे वहाँ पे मुझे date लिखना पड़ेगा है ना second क्या बोल रहा है यहाँ पे वो particulars तो particulars मतलब क्या तो particulars का मतलब इतना याद रखना कि जैसे कि for example मान लो मैंने entry किया general entry मेंने किया purchase account debit to मान लो मैंने आपे किया cash account है ना दो account कौन से कौन से पहला account मुझे है पहला लेजर देखो यार आप जो भी लेजर बनाओगे ना तो लेजर यह एक book होता है इतना समझ लो तो आप लेजर के अंदर जितने भी चीजों का account मनाओगे उसको आप account भी बोल सकते हो या अपने अगर लेजर भी बोले जैसे मैं बोलता हो purchase का लेजर बनाना यार तो ठीक है उसका मतलब account ही होता है समझ रहे हो तो यहाँ पे देखो दो चीज़ा ही ना purchase और cash तो मुझे क्या करना पड़ेगा लेजर के book में दो account बनाना पड़ेगा पहला मुझे purchase account दूसरा मुझे वापे sale account यह दो चीज़े वापे purchase account को debit हुआ है क्या हुआ है purchase account को debit हुआ है इसका मतलब क्या मैं जाओंगा purchase account में और purchase account के में debit side में लिखूँगा तो purchase को debit क्यो हुआ क्योंकि मैंने cash पे किया, समझा, तो यहाँ पे मैं दिखूंगा 2 cash account, यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा 2 cash account, यह इस प्रकार से हमको क्या करना होता है, जर्नल की मदल से लेजर का posting करना होता है, जब भी आगे समसाएंगे, तो वो case में आपको बता दूँगा, कि exactly posting वगएरे कैसा करना है, क्या करना है, लेकिन अब भी आप इतना समझ लो, कि जब भी आप debit side वाले, जब भी आप कौन से बोलो, debit side वाले या left side वाले particulars के column में कुछ लिखते हो, तो उसका शुरुवात हमेशा और हमेशा to, यह word से होता है, क्या बोला मैंने, जब भी आप किसी भी account में, या जब भी आप ledger posting करोगे, तो account कोई भी होने दो, अगर आप debit side में लिख रहे हो, तो उसका शुरुवात हमेशा to, to, यह word से होगा, और अगर आप credit side में कुछ भी लिख रहे हो, और जिस reason के वज़े से यहाँ पर purchase को debit हुआ है, वो reason में क्या कर दूँगा, purchase account के debit में लिख दूँगा, समझ रहे हो क्या, यह कुछ नहीं गाईज, यह double entry system का एक effect है, समझ रहे हो, तो जब भी आपन इसका question हो गयर देखेंगे, तब आपन बाकी की चीज़े यहाँ पर cover कर लेंगे, अभी अगला यहाँ पर जो column है न, उसको में बोलूँगा, JF, मतलब journal folio, बराबर, अभी आप लोग मुझे एक बात बताओ, जो भी अब भी मैंने आपको जिसे example बता है, purchase account debit to cash, मतलब purchase account को debit हुआ है, मतलब purchase account जो मैं prepare करूँगा, उसके debit side में मुझे लिखना है, यह मुझे हर एक चीज़े समयज रही है, मुझे एक बात बताओ, यह सारी की सारी चीज़े, मुझे किस reason के वेज़े से जान में आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे मैंने journal entry को prepare किया, तो हमेशाद रखना, मेरा जो भी journal वाला book होगा, वो journal वाले book में, मैंने वो specific journal entry है, वो मैंने कौन से page पे लिखा है, और वो journal entry का effect में, ledger में कहाँ पे दे रहा हूँ, तो जब भी आप ledger में, वो journal entry के मदद से लिखोगे न, तो वो ledger में आपको क्या करना है, बस उसका page number लिखना है, उसका मतलब कि इसका ये जो page number रहेगा, ये किसका रहेगा, बोलो journal book का रहेगा, समझा, for example, मालो ये जो purchase account debit to cash, ये जो मेरा entry है, मालो मैंने ये, journal के page number 3 के उपर लिखा हुआ है, बराबर, तो मैं क्या करूँगा, जब भी मैं purchase account में ये, posting करूँगा न, तो यहाँ पे मैं journal folio के नीचे, 3 लिख दूँगा, क्यों, क्योंकि मैंने ये entry कहा पे की थी, journal book में, third page पे किया था, अभी समझ रहेगा, आप मेरी बात है न, उतना amount यहाँ पे में लिख दूँगा, obviously यह transaction amount रहेगा है न, जैसे कि for example, यहाँ पे मैंने purchases 20,000 के किये, और cash भी सजर कर दिया, तो obviously यहाँ पे कितना आएगा, बोलो फिर purchase account के debit में, 20,000 है कि यह कुछ नहीं होता, यह transaction का एक amount होता है, याद रहेगा पका, तो guys, आप सब लोगों को ledger का जो format है, उसको अपन specimen भी बोलते हैं, क्या आपको वो समझा कहा है, मुझे comment section में पका बता देना, ठीक है, तो याद रखना, कितने sides होते बो ledger में, दो sides, पहला side होता है debit side, दूसरा side होगा credit side, हर एक side में मेरे 4-4 column होँगे, पहला column कौन सा होगा बोलो, date, फिर कौन सा हाएगा particular, फिर आएगा, बोलो ledger में क्या, yes, journal folio, और फिर आएगा amount, और यही same 4 column मेरे, credit side में भी वापे हो जाएंगे, समझ रहे हो, और अगर आप यहापे थोड़ा सा देखोगे, तो यहापे उन्होंने आपको, एक table दिये, तो यह जो हमारे tally का table है, जो tally software होता है, वो tally के अंदर exactly किस प्रकार से accounting होता है, यह वो समझाने की वापे कोशिश कर रहे है, तो यह अब भी अपनी सी levels में नहीं है गाईस, तो इसको आपन अब भी cover नहीं करेंगे, यह ना स्रीफ वो यह बता रहे है, देखो यार, आपको मैं एक बात बोलूँ क्या, यह ना बहुत मज़े की बात है, कि जिन्दगी में आपको, अगर आप computerize accounting करोगे ना, तापको laser कभी भी नहीं बनाना पड़ेगा, आपको हमेशा journal बनाना पड़ता है, और journal के मदद से laser posting एक्टमेटिक हो जाता है, फिर laser से trial balance automatically prepare होता है, trial balance automatically final accounts भी prepare होता है, लेकिन आपको यह क्यों पढ़ना है, क्योंकि tally जो भी यह और कोई, जब यह computerize accounting करोगे तो एक software है, तो आपको यह पूरा procedure समदना चेना, कि हाँ बबा मैंने अगर जर्नल डाला, तो जर्नल से laser ऐसे बनता है, laser से trial balance से बनता है, उससे final account से बनता है, तब ही आप जब तक आपको यह knowledge नहीं होगे, तब तक आप computer की गलतिया निकाल पाऊगे, क्यों नहीं, समझ रहे हो, इस reason के वज़े से दोस्तों, हमको यह जो पूरा accounting procedure है, यह हमको पूरा deep में पढ़ना पढ़ेगा, समझ रहे हो आप मेरी बात, जल्दी से जल्दी आपको provide करू, मतलब क्या हो जाएगा, आप अच्छे से पढ़ पाऊगे, ठीक है, और मैं सोच रहा हूँ कि जो भी economics वगेरी है, जो भी यह भी मैं start कर दू, मतलब आपको थोड़ा सा help हो जाएगा न, मैं आपके साथ यहाँ पे बहुत ही important topic के बारे में बात करूँगा, जिसका नाम है दोस्तो, posting of entries from journal और subsidiary book to ledger, इसका मतलब क्या, जैसे आपको यह तो पता है न, कि जब भी आपन कोई भी business transaction करते हैं, तो सबसे पहले उसका recording, आइदर journal book में होता है, या किसी भी subsidiary book में, तो subsidiary book में जैसे आपको पता होगा, जैसे purchase book आता है, purchase return book आता है, sale book आता है, sale return book आता है, तो यह सारे book के मदद से, वहाँ पे हमको ledger का account exactly किस प्रकार से prepare करना है, वहाँ पे मुझे यह सारे book से ledger में, जब भी मैं posting करूँगा, that transactions are recorded in various books of original entry, original entry मतलब आप समझते हो न, original entry मतलब ऐसी book जहाँ पे आप very first time transactions को record करते हो, तो हमेश याद रखना, जब भी आपको original book पुछा जाएगा, या original entry पुछा जाएगा, तो वो time पे वहाँ पे आपको purchase book, and subsidiary books ऐसा याद रखना है, ठीक है, आगे हो क्या बूल रहा है, from the original entry, वहाँ पे हमको क्या करना पड़ेगा, the necessary records in the journal, क्या बूल रहा है, यापे ledgers are made, मतलब क्या कि जब भी हमारा journal बनेगा, जब भी हमारा subsidiary books बनेगा, तो उसके मदद से वहाँ पे मुझे ledger को क्या करना पड़ेगा, बोलो prepare करना पड़ेगा, तो यहाँ पे जब भी अपन journal या subsidiary books से, अपन जब भी ledger बनाते न, तो यह जो भी मेरा procedure होता है, वो procedure को मैं बोलता हूँ, posting मतलब क्या वापस बोल रहा हूँ, journal या subsidiary books की मदद से, ledger account को create करना, या उसको prepare करना, तो इसके लिए हमको जो भी procedure को वापे follow करना पड़ेगा, वो procedure को यहाँ पे मैं बोलता हूँ, posting, क्या बोलता हूँ, बता हूँ जल्दी से, posting बोलता हूँ, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे, तो उन्हों ने यहाँ पे हमको एक process दिये है, तो सबसे पहले देखो यहाँ पे हो क्या बोल रहा है, from the journal entries and ledger posting is to be done, तो यहाँ पे हो क्या बोल रहा है, कि जो भी हमारा journal entry अपन करेंगे, तो वो journal entry के मतल से वापे अपन क्या करेंगे, बताओ, ledger का posting करेंगे, केसे करना है, क्या करना है, मैं आपको इसके बाद बताने वाला हो, तो टेंशन मत लेना, second वाला क्या बोल रहा है, open the necessary ledger account with the proper edging, अभी इतना समझ लो यारो, कि आपका जो भी वापे journal entry आप करोगे न, तो journal entry करने के बाद, आप कुछ account को debit करोगे, और कुछ account को, या कुछ item को आप credit करोगे बराबर, तो आपको क्या करना है, जितने भी item को आपने debit किया है, और जितने भी item को आपने credit किया है न, वो सारे के सारे item के, आपको एक separate account create करने, कहाँ पे ledger के अंदर, इतना समझा, बस, तीसरे लेको क्या बोल रहा है, if the opening balance of ledger account is given, it should be posted first, either as to balance brought down, या by balance brought down, अब भूत बार क्या होता है मालू में, क्या कि, जैसे कि for example, मालो में पिछले कई साल से मेरा business कर रहा हूँ, बराबर, तो अगर में पिछले कई साल से business कर रहा हूँ, तो obviously 31st March के दिन, मेरे पास वहाँ पे कुछ न कुछ बैलन्स से से वेलेबल होंगे, जैसे कि for example मालो मेरे पास कुछ न कुछ closing cash होगा, बराबर के नहीं, 31st March को ऐसा तो नहीं होगा न, कि मेरे business में जितने भी goods है, सारे के सारे goods मैंने बेस दिया, ऐसा तो नहीं होगा, आप अगर देखोगे तो 31st March के दिन भी वहाँ पे हमारे business में, कुछ न कुछ goods का stock पड़ा हुआ रहता है, हमारे पास कुछ न कुछ cash रहती ही, हमारे bank में कुछ न कुछ balance होता है, तो ये सारा का सारा, 31st March को हमारा है, वो 1st April को आपको आपे क्या करना पड़ता है, बोलो, brought down करना पड़ता है, brought down मतलब क्या, पिछले साल से अगले साल में वो balance इसको ले क्या आना, उसको आपन बोलते है brought down करना समझा, तो ये क्या करना है, कैसे करना है, आपको मैं हर एक चीज़े explain कर दूँगा, सिर्फ इतना याद रखो कि अगर opening balance होगा, तो यहाँ पे हमको two balance brought down, या हमको by balance brought down करना पड़ता है, सिर्फ इतना याद रखना दोस्तों कि ये जो two balance brought down होता है न, तो two balance brought down हमेशा अपन, ये समझो मानलो for example, मेरा account है, मेरा ledger है, तो two balance brought down हमेशा left side में होता है, और buy balance brought down हमेशा right side में होता है, इतना याद रहेगा, दूसरी बात, जब भी मैं two balance brought down करता हूँ न, इसका मतलब यहाँ पे मैंने asset का, क्या क्या है बोले जादी से opening balance लिया है, two balance brought down मतलब क्या, asset का opening balance, याद रहेगा, और buy balance brought down का मतलब होता है, liability का opening balance, समझा के नहीं समझा बता हूँ, तो हमेशा रखो, जब भी आप two balance brought down करोगे, मतलब वो asset का opening balance होगा, और जब भी आप buy balance brought down करोगे, मतलब liability का opening balance होगा, ऐसा क्यों, तो हमेशा रखो, asset को हमेशा debit balance होता है और liability को हमेशा credit balance होता है तो debit balance मतलब debit side और credit balance मतलब credit side अब आपके एमन में ऐसा भी आ सकता है sir तो यहाँ पे आपने 2Q लिखा sir debit में और यहाँ पे आपने buy Q लिखा ठीक है तो जब भी मैं आपको journal की मदद से वहाँ पे लेजर बनाना सिखाऊंगा न वो time पे मैं आपको इसका reason बोल दूँगा don't worry लेकिन अब भी के लिए इतना याद रखो कि left side की शुरुवात हमेशा 2 से होती है और right side की शुरुवात हमेशा 2 से होती है इतना याद रखोगे पक्का आप लोग चलो बहुत बड़ी है I hope आपको टकाटक समझता होगा मुझे comment करते जाओ आपको एकदब मस्त वाला समझ रहे के नहीं अब इदेखो आगे क्या दिया यहापे for posting the transactions into the ledger account first write the date of transaction in the date column अब आप लोग मुझे एक बात बतावा कि यह कल का जो भी मेरा लेक्चर था तो कल के लेक्चर में वहापे में आपको format of ledger यह बोला था के नहीं बोला था बोलू hundred percent बोला था तो वहापे format of ledger में अगर आपको याद होगा तो मैंने आपको बोला था वहापे दो side होता है पहला side हमारा होता है debit side दूसरा साइड आमारा होता है credit साइड तो जो भी मेरा debit साइड होता है उसको आपन left साइड भी बोलते तो दोनों जो साइड है उसमें आपकी कितने columns होते है बोलो 4 columns होते है जिसमें से सबसे पहला आपना कौन सा होता है बोलो date वाला column second आमारा कौन सा होता है बोलो particular वाला column third कौन सा होता है मेरा journal folio वाला column और fourth मेरा amount वाला होता है यह सोर नो बताओ तो यहाँ पे हो क्या बोल रहा है मालूमे क्या कि जो भी आपका very first column होगा date वाला तो date column में वहाँ पे में क्या करूँगा तो वापे में जिस दिन का भी मुझे यहाँ पे transaction record करना है तो उस दिन का यहाँ पे में सबसे पहले year लिखूँगा फिर month लिखूँगा और फिर date लिखूँगा हमेशे अद रखो आप journal बना हो आप लेजर बना हो कुछ भी बना हो हमेशे वापे आप जब भी date लिख होगे तो सबसे पहले वापे क्या आता है बोलो yes एकदम बरबर जा रहे हो क्या आता है बोलो year आता है फिर क्या आता है वापे month आता है और फिर वापे क्या आता है बोले दिन दोस्तो डेट आता है इतना याद रहेगा पक्का तो देखो वही बोल रहा है वो सबसे पहले आप क्या करो तो भी चला होता लेकिन आपको थोड़ा सा confidence आने के लिए आपको समझने के लिए यहाँ पे मैंने आपको बता दिया अभी देखो सबसे पहले यहाँ पे उन्होंने हमको illustration number one दिया है बराबर तो अपन इसको solve कर लेते हैं आपको ध्यान में आएगा केसे करना है तो क्या दिया देखो the above process of recording transaction can be studied with the help of following example ठीक है तो उन्होंने यहाँ पे हमको एक example दिया है अभी क्या बोल रहा है यहाँ पे वो balance of cash on 1st January 2018 15,000 इसका मतलब क्या कि हमारा जो भी यहाँ पे cash है cash है 1st April को हमारे यहाँ पे कब बोला है 1st January बोला है very good यहाँ पे उन्हें ने 1st January बोला है तो वो क्या बोल रहा है कि 1st January के दिन पे हमारे हाथ में 15,000 रुपया का cash है तो यह हमारा हो जाएगा दोस्तो cash का opening balance जब भी हमारे पास ऐसा दिया होगा ना at the beginning of any month वहाँ पे हमारे x y z bank में balance है तो इसको अपन क्या बोलते है opening balance बोलते है इतना याद रखोगे पका तो यह हमारा क्या हो जाएगा बताओ cash का opening balance हो जाएगा अभी आप लोग मुझे एक बात बताओगे जो भी cash है यह cash हमारा asset है कि नहीं बताओ 100% asset है और जैसे मैंने आपको दो मीट पहले य कि cash को हमेशा कौन सा या asset को हमेशा कौन सा balance होता है कोई भी asset रहने दो हमेशा कौन सा balance होगा एकदम बरबर बहुत अच्छे से बढ़ रहे है आप तो तो कौन सा balance होता है बोलो debit balance होता है समझ रहों आप मेरी बात और जो भी मेरी liabilities होती उसको मेरा कौन सा balance होता है एकदम स रखना आप जब भी जर्नल इंट्री करोगे तो वो टाइम पे जर्नल इंट्री के अंदर जितने भी नाम आएंगे न वो सारे के सारे नामों का आपको इस प्रकार से अकाउंट वहाँ पे प्रिपियर करना पड़ेगा तो जब भी आपको उन्होंने यहाँ पे ओपनिंग कैश ऐसे दिया है तो यहाँ पे मुझे कौन सा अकाउंट प्रिपियर करना पड़ेगा बोलो यहाँ पे मुझे कैश अकाउंट प्रिपियर करना पड़ेगा समझ रहे ह तो यहाँ पे cash का उन्होंने मुझे कितना balance दिया 1st January 18 को तो मैं क्या करूँगा सबसे पहले date में जाऊंगा और date में यहाँ पे मैं लिखूँँगा 1st January 2018 actually देखो यहाँ पे उनसे शायद लिखना रहे गा है तो यहाँ पे मैं लिखूँँगा 2018 January 1 और हमेशा रखना cash यह asset है asset का debit balance, debit balance हमेशा left side में लिखा जाता है और left side की शुरुवात हमेशा 2 से होती है तो इसलिए मैं क्या लिकूँँगा यहाँ पे 2 balance brought down brought down मतलब पिछले साल से ये साल में पैसे को लेके आना उसको brought down बोलते तो यहाँ पे कितना दिया देखो उन्होंने जल्दी से मुझे 15,000 दिया है तो आपको पहले transaction का ledger का posting किस प्रकार से कहे है आपको ध्यान में आया अभी second देखो on 5th January 2018 Raj invested 10,000 in the business इसका मतलब क्या कि 5th January को यहाँ पे राज ने हमारे business में 10,000 रूपया invest किया अभी आप लोग मुझे इसका थोड़ा सा journal entry बता हूए आपको आना चीए तो मुझे एक बात बता हूँ राज ने अगर हमारे business में अगर 10,000 रूपया अगर invest किया इसका मतलब मेरे business में 10,000 रूपया आया बात सही क्या गलत है तो जब भी मेरे business में 10,000 रूपया आयेगा दोस्तों तो मैं क्या entry करूँगा मैं entry करूँगा वापे cash account debit तू में आपे करूँगा राज capital account तू में क्या करूँगा राज capital account ध्यान में आ रहा है ना यह मैंने क्या क्या बोले जदी से यहापे journal entry किया 10,000 और 10,000 बात समझ रहो अभी आपको केसे यह ध्यान में रखना है कि एक्जैटने हमको कौन से कौन से लेजर पनाने तो ध्यान देना देखो यहापे उन्होंने हमको जो भी journal entry यहापे हमने लिखा है बराबर तो यहापे मैंने सबसे पहला account कौन सा किसको debit किया cash account को debit किया और credit किसको किया राज capital को credit किया इसका मतलब यह journal entry के अंदर मैंने दो accounts involved है जिसमें से पहला है cash account दूसरा है राज capital account तो मैं क्या करूँगा यहापे cash account नाम का account prepare करूँगा और साथ साथ में वहापे में राज capital नाम का और एक account prepare करूँगा इतना clear है बताओ अभी ध्यान दो अभी यह बहुत important है देखो तो मुझे एक बात बताओ यहापे cash account को हुआ क्या है बताओ debit हुआ है और यहापे राज capital को क्या हुआ है credit हुआ है इतना तो समझता कौन से account को debit हुआ है कौन से account को credit हुआ है अभी आपको करना क्या बात समय लो तो क्या करना है यहापे आपने cash account को debit किया न तो आप सबसे पहले क्या करोगे cash account नाम का एक ledger prepare करोगे और राज कैपिटल नाम का एक लेजर प्रिपेर करोगे और आप दोनों साइड में वहापे जो debit side, credit side होता है वहापे चार-चार कॉलम मा बना दोगे date, particular, journal, folio, amount इतना बना दिया आपने अभी देखवा, तो cash account debit इसका मतलब यह होता है कि हमको क्या करना है यहापे प्लीज जाने ना, बहुत important बात करो आपसे में तो यहापे आपको क्या करना है जो भी आपका cash account है ना यह cash account के debit में आपको लिखना है cash account debit मतलब क्या आपको cash account के debit में लिखना है तो मुझे एक बात बताओ cash account को debit क्यो हुआ राज capital की वज़े से cash account को debit क्यो हुआ राज capital की वज़े से समझा तो देखो यहाँ पे उन्होंने two rach capital लिखा है राइट इसका मतलब क्या हमको cash account के debit में जाके लिखना है two rach capital account क्या लिखना है बोलो cash account के debit में जाके लिखना है to Raj Capital अकाउंट देखो इसलिए यहापे Cash अकाउंट के डेबिट में यहाँ पे लिखा है to Raj Capital और date में आप date लिखोगे और amount में आप amount लिखोगे इतना clear है क्या बताओ बहुत आसान है बिल्कुल टफ नहीं है है ना cash account debit हुआ है इसलिए cash account के debit side में लिखना है ध्यान में आ रहा है उसी प्रकार से यहाँ पे राज capital को क्या हुआ है बताओ credit हुआ है इसका मतलब मुझे राज capital account के credit side में लिखना है ज़ान में आ रहा है क्या तो जब भी आपको credit होगा तो obviously वहाँ पे उसकी शुरुवात बाइसे होगी और credit क्यों हुआ राज capital को यहाँ पे credit क्यों हुआ cash की वज़े से समझे के नहीं समझे तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा by cash account कर दूँगा और यहाँ पे 10,000 लिख दूँगा I hope आपको concept समझता होगा यह सुरुनो तो आपको यह समझा के मुझे comment section में पक्का बताना एकदम आसाने सबसे बहले journal entry करो देखो जब भी आप नहीं नहीं कर रहे हो ना तो starting में journal entry करो और फिर leisure posting वापे करते जाना और आगे यहाँ पे उन्होंने मुझे दिया illustration number second थोड़ा ध्यान दो please concentrate करना देखो क्या बोल रहा है यहाँ यहाँ वो January 18-2018 को उन्होंने यहाँ पे पेड किया rent 3000 का और यहाँ पे उन्होंने salary paid किया 5000 का बराबर तो मुझे एक बात बताओ जब भी हम rent और salary को pay करेंगे तो rent and salary हमारा खर्चा होगा तो जैसे आपको पता है कि खर्चे को अपन debit करते तो इसलिए देखो यहाँ पे उन्होंने rent यह खर्चा है तो rent को debit किया salary यह खर्च है तो salary को debit किया और जब भी आपन payment करेंगे तो हमारे पास से cash जाएगा तो इसलिए उन्होंने देखो यहाँ पे cash account को credit किया ध्यान में आ रहा है मैं आपको क्या बोल रहा हूँ यह जो भी यहाँ पे journal entry हुआ है यह journal entry के अंदर यहाँ पे कितने items है कितने account से बताओ तीन account एकदम बराबर जा रहे है तो यहाँ पे पहला account सा है बोलो rent account है दूसरा salary है तीसरा cash है तो यहाँ पे मैं क्या करूँँगा सबसे पहले rent account ओपन करूँगा second salary account ओपन करूँगा तीसरा cash account ओपन करूँगा एकदम 20 रहने का इतना याद रखना है आपको journal entry के अंदर जितने भी item है वो सारे के सारे वहाँ पे आपको account प्रिपेर करने है अभी account कैस है वो तो पता है न देखो यार एकदम सोपा है आपके पास अगर notebook रहेगा for example मान दो यह मेरा notebook है ठीक है तो जब भी मुझे account बनाना होगा तो मैं क्या करूँगा notebook का जो एक page लूँगा और उसको मैं बीच में से आपके क्या करूँगा बोलो fold कर दूँगा fold किया आपने और यह जो fold करने एक बाद जो left वाला आपका पार्ट आएगा वो आपका debit पार्ट आएगा right वाला credit पार्ट आएगा इतना तो समझे आपको पक्का और वहापे आप कौनसा कौनसा कॉलम बनाओगे date, particular, journal, folio, amount इतना आप बना दोगे तो आभी ध्यान देना में क्या बोल रहो मुझे एक बात बतावा थोड़ा शांती से समझना देखो यहाँ पे rent account debit हुआ है इसका मतलब हमको rent account के debit में लिखना है इतना समझे हमको यहाँ पे salary account को debit हुआ है इसका मतलब यहाँ पे हमको salary account के debit में लिखना है ज्यान में आ रहा है और cash account को credit हुआ है इसका मतलब हमको cash account के credit में लिखना है पहले आप यह समझ लो कि rent account को debit इसका मतलब rent account के debit side में हमको लिखना है इतने याद रहेगा न भक्का और अगर किसी account को credit हुआ इसका मतलब हमको account के credit side में लिखना है ठीक है तो देखो यहाँ पर rent account को debit कितने का हुआ 3000 का अभी मुझे एक बात बता हुआ rent account को debit क्यों हुआ क्योंकि यहाँ पर हमने cash pay किया बात समझ रहे हो किया तो मैं क्या करूंगा rent account के debit में जाऊंगा और वहाँ पर सबसे पहले date लिखूंगा और वहाँ पर में 2 से शुरुवत करके लिखूंगा cash account समझ रहे हो और हमेशाद रखना आप वहाँ पर जिस reason के वज़े से credit हुआ है वो तो आप लिखोगे लेकिन जब भी आप amount लिखोगे तो rent का कितना खर्चा है 3000 तो आप यहाँ पर 3000 लिखोगे देखो यहाँ पर cash तो 8000 है समझ रहे हो लेकिन rent के लिए cash कितना है तो यहाँ पर आप तीन अज़र लिखो थोड़ा थोड़ा दीरे दीरे जान में आएगा कोई टेंशन मतलब है मैं हूँ ना आपको हरे चीज़े बोल दूँगा आगे salaries account को debit हुआ है बराबर मतलब salary account के debit side में मुझे लिखना है और salary को debit क्यों हुआ cash की वज़े से तो salary के debit में यहाँ पर में two cash लिखूंगा और यहाँ पर salary का कितना खर्चा है पास हजर तो यहाँ पर में लिखूंगा पास हजर समझा कि आपको कैसे करना है ध्यान में आ रहा है ना और अभी यहाँ पर cash को credit हुआ है तो cash account के credit side में लिखूंगा और cash को कौन से कौन से चीजों के जैसे credit हुआ है बताओ तो cash को यहाँ पर credit हुआ है rent की वज़े से और salary की वज़े से तो यहाँ पर में लिखूंगा जब भी credit side में लिखते हुआ तो शुरुआत किससे होता है comment में बताओ buy से होता है एक दम बराबर तो यहाँ पर लिखूंगा buy rent account, buy salaries account समर्ज रहो क्या बस इतना आसान है दोस्तों laser बनाना, tough है यहना कितना आसान है बताओ जल्दी से बिल्कूल tough ने गई, जब भी आप इसके आगे के और दो-चार example करोगे तो आपको और कुछ चीज़े यहाँ पर ध्यान में आएगे ना यहाँ पर आपन बात करेंगे आपके textbook का जो 94 वाला page number है उसके उपर का illustration number 3 ठीक है तो जल्दी सा जो चलो आपके textbook के उपर देखो यहाँ पर उन्हेंने क्या दिया है तो यहाँ पर उन्हेंने दिया दोस्तों हमको posting of combined entries relating to GST ठीक है एकदम normal यार यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है जर्नल इंट्री करना है और जर्नल इंट्री की मदद से exactly उसका लेजर में किस प्रकार से transfer होगा किस प्रकार से posting होगा यह हमको वहाँ पर study करना है तो देखो जल्दी से क्या दिया है सबसे पहले ही आप उन्हें दिया है इंट्रा स्टेट पर्चेसे सब बूर्स प्रोटी ताउजन एंड जी एस्टी एप्लिकेबल अमाउंट पेड़ वाई चेक अभी इतना हमेशा रखना देखो दोस्तों इंट्रा स्टेट का मतलब होता है इंट्रा स्टेट का मतलब क्या होता है बताओ विदिन दे स्टेट होता है ठीक है तो हमेशा रखना दोस्तों जब भी विदिन दे स्टेट मतलब एक ही स्टेट के अंदर ट्रांडेक्शन होता है तो वो केस में आपको cgst भी लगता है और आपको sgst भी लगता है इतना य तो purchase के उपर हमको जो भी GST लगता है वो हमारा खर्चा होता है वो हमारा क्या होता है बोलो खर्चा होता है तो खर्चे को हमेशा हमेशा आपन डेबिट करेंगे और और एक बाद याद रखना purchase के टाइम पे हमको जो भी GST लगता है उसको हम बोलते है input GST उसको हम कौन सा GST बताओ, input GST बोलते हैं, I hope आपको concept समझ गया होगा है ना, अभी देखो, तो सबसे पहले मुझे एक बात बताओ, आपने यहापे 40,000 रुपीज के goods पर्चेस किये, बराबर एक है नहीं, तो जब भी आप goods को purchase करोगे, तो आपके पास goods क्या हो जाएगा, बोलो, आ जाएगा, तो यहापे मैं क्या करूँगा, purchase account को debit करूँगा, क्यों, क्योंकि मेरे पास यहापे goods आएगे, है ना, और साथ साथ में आपको यह भी तो पता है, कि जब भी आप purchase करें, तो आपके expenditure होता है, तो purchase expenditure है, मतलब expenditure को debit करेंगे, इसलिए यहापे हमने purchase account को debit किया, इतना clear है, अ यहापे देखो, मैंने purchase account को debit किया, साथ साथ में यहापे, उन्होंने मुझे rate दिया है, 2.5%, कितना दिया है, HDST का 2.5%, तो अगर आप 40,000 का 2.5% calculate करोगे, तो वो आ रहा है, 1000, तो मैं क्या करूँगा, यहापे, input HDST account debit करूँगा, 1000, input CGST account debit करूँगा, 1000, इतना समझे क्या, और total मिला कि, यहापे मैं जो भी पैसा दे रहा हूँ, वो के से दे रहा हूँ, बोलो check से दे रहा हूँ, तो हमेशा रखना, जब भी हमको GST applicable होता है न, और वो time पर जब भी अपन payment करते हैं, तो हमको वहापे including GST, जितना भी पैसा होगा, उतना देना पड़ेगा, तो यह यहापे क्या आएगा, two bank account आएगा, forty two thousand, clear है क्या बताओ, वापस एक बार, यहापे purchase account को debit करो, purchase की उपर, जो भी आपको GST लगए, मतलब input SGST debit, input CGST debit, और two आएगा, यहापे bank account समझ रहो, और नीचे वापे आपको क्या लिखना पड़ेगा, narration तो narration लिख देना, being goods purchase, including CGST and SG at the rate 2.5% each, समझा, यहापने journal entry यहापे कर दिया, अभी तुम मुझे एक बात बताओ गाईज, कि यहापे ना, हमारा जो journal entry है, तो हमारे journal entry में, यहापे total मिला के, कितने accounts हो है, बोलो, तो यहापे देखो, सबसे पहला, मेरा purchases affect हुआ, तो यहापे मुझे purchase account open करना पड़ेग second, यहापे मेरा input SGST है, तो इसका मतलब मुझे आपे input SGST account open करना पड़ेगा, तिसरा यहापे देखो, उनने मुझे input CGST दिया है, इसका मतलब यहापे मुझे input CGST account open करना पड़ेगा, और चवता यहापे bank है, मतलब चवता मुझे bank account open करना पड़ेगा, समझ रहो, तो जब भ कि जब भी हमको कोई भी लेजर का format प्रिपेर करना होता है तो वहाँ पे हमारे कितने कॉलम साते है चार कौन से कौन से डेट फिर कौन साते है बोलो चलो पर्टिक्विलर्स जर्नल फोलियो और अमाउट यह डेबिट में भी आएगा और क्रेडिट में भी आएगा इतना समझ पर्टिक्विलर्स जर्नल फोलियो और किसी अकाउंट को अगर प्रेडिट में भी लेजर बनेंगे उसके डेबिट साइड में भाहाँ पे मुझे लिखना है और किसी अकाउंट को अगर क्रेडिट हुआ तो हमको इतना याद रखना है कि हमको वो अकाउंट के क्रेडिट साइड में लिखना है याद रहेगा पक्का अगर डेबिट हुआ है अकाउंट को तो वो अकाउंट के डेबिट साइड में लिखो अगर क्रेडिट हुआ है तो वो अकाउंट के साइड में जाओंगा और सबसे पहले आप हमेशाद रखना जब भी आप लेजर पोस्टिंग करते हो तो वहापे आप सबसे पहले डेट लिखा करो और मुझे एक बात बताओ यहापे पर्चेस इसको जो डेबिट हुआ है तो किस के वज़े से हुआ है यहापे बैंक के वज़े से हुआ है तो मैं क्या करूँगा पर्चेस अकाउंट के डेबिट में यहापे टू बैंक लिख दूँगा और पर्चेस के सामने यहापे कितना फिगर है बताओ 40,000 तो यहापे मैं लिखूँगा 40,000 जान में आ रहा है आपको कैसे करना है यहापे अगर आपके मन में ऐसे डाउट आ सकता है कि सर यहापे उन्होंने लेजर फोलियोम यह क्या लिखा है तो यह उन्होंने पेज नमबर लिखा है समझा तो यहापे न हमको यह कोई question में दिया नहीं, तो उन्होंने उनके मन से वो लिख दिया, जान में आ रहा है, अभी दूसरी एक बाद समझ लो, और क्या करना है अभी देखो, हमने purchase का तो कर दिया, बराबर, अभी यहाँ पे input SGST को debit हुआ है, तो मैं क्या करूँगा, input SGST अकाउंट में जाऊंगा, और उसके debit साइड में, अभी input SGST को भी debit किसके वज़े से हुआ है, बैंक की वज़े से, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा two bank account, समझा, और figure कौन सा लिखने का, input SGST के सामने वाला, तो input SGST के सामने वाला figure मुझे कितना है बोल सकते हैं, आप एकदम बराबर जा रहे हैं, आप बहुत अच्छे से पढ़ रहे हैं, यहाँगा दूस्तों हमारा 1000, कितना हैगा बताओ जल्दी से मुझे, 1000 आएगा, तो यहाँ पे देखो मैंने 1000 लिखा क्या, धान में आ रहा है आपको क्या चल रहे हैं, उसी प्रकार से यहाँ पे देखो, input CGST account को भी debit हुआ है, तो क्या करने का, input CGST account में जाने का, और उसके debit side में आपे two bank लिखके, यह यहाँ पे amount में 1000 लिख देने का, यहाँ ता clear है, और अभी यहाँ पे हमारा जो bank account है, उसको credit हुआ है, total मिला के 42,000 का, लेकिन है 42,000 का credit का reason का है, बताओ, purchase भी है, input SGST भी है, input CGST भी है, तो जाओ जल्दी से bank account को credit, मतलब bank account के एकदम बराबर credit side में लिखना है ना, और आप आपको इतना याद रहेगा ना, जब भी आप debit side में लिखते हो, तो उसका शुरुवात हमेशा 2 से होगा, और जब भी आप credit side में लिखते हो, तो उसका शुरुवात हमेशा buy से होगा, is that clear? तो देखो यहाँ पे मैंने क्या किया है, यहाँ पे मैंने सबसे पहले buy purchases लिखा ह और input CGST 1000 लिख दिया, clear है क्या बताओ, तो इस प्रकार से आपको क्या करना है, बोलो laser का posting करना है, ध्यान में आएगा ना, जिस account को debit, उसके account के debit side में लिखना है, इतना याद रखो, और जो account को credit, तो वो account के credit side में लिखना है, और credit side में उसका क्यो credit हुआ, उसका reason लिखना ह हुआ, आपको दिरे दिरे और ध्यान में आएगा, जैसे हैं से आपन आगे जाएंगे, तो आपको हर एक चीज़े clear हो जाएगी, tension लेने का नहीं है, ना, चलो, आभी देखो, यहापे ना, उन्होंने हमको कुछ चीज़े दिया, जैसे कि for example, यहापे उन्होंने हमको दिया posting of entries from subsidiary books, अब आपको यह तो पता है कि हमारे अलग-अलग प्रकार के subsidiaries book होती है, जैसे कि for example, वहापे मेरा cash book है, एक subsidiary book है, मेरा purchase book, purchase return book, sale book, sales return book, बरबर है न, यह सारे के सारे मेरे क्या है, बताओ, yes, subsidiary books है, तो आपको मैंने कल बोला था, कि जब भी मुझे वहापे ledger account क prepare करते हैं, एक तो मैं journal में से ledger में जाऊंगा, यहां में subsidiary books के मदद से ledger account को prepare करूँगा, समझा, तो आप भी आपन ने क्या देखा उपर, यह जो अब भी तक आपन ने पढ़ा न, यह हमारे ledger के मदद से था, ध्यान में आ रहा है, हमने अब भी तक, जो illustration number one, second, third, यह हम हमने ledger के मदद से किया, ध्यान में आ रहा है, मैं आपको क्या बूल रहा हूँ, और अब भी हमको यहाँ पर पढ़ना है, कि अगर subsidiary books है, अगर हमको ledger accounts prepare करना होगा, तो वो किस प्रकार से करना पड़ेगा, तो देखो सबसे पहले यहाँ पे subsidiary books में हो बोला है, posting from cash book है न तो cash book के अंदर हमारे जो भी cash account के transactions है, और हमारे जो भी bank account के transactions है, वो सारे के सारे transactions वहाँ पे आपन record करते हैं के नहीं करते हैं बोलो, करते हैं ना, तो अभी देखो के से करना है, क्या करना है, समझ लो मेरी बात को, मुझे एक बात बताओ, सबसे पहले यहाँ पर क्या क्यों पड़ा है नहीं, I know, right, लेकिन इतना समझ लो दोस्तों कि जब भी ना, इतना समझ लो, please, कि cash book के अंदर क्या होता है, पेटी cash book यह concept में, वहाँ पे दो लोग होते हैं, पहला होता है, वहाँ पे main cashier, और दूसरा होता है, वहाँ पे petty cashier, तो petty cashier को होता है, जो छोट करते हैं, एक person को appoint करते हैं, और वो person को हर मेने को समझो, for example, 50,000 रुपीज दे देंगे, main cashier क्या करेगा, जो head cashier, main ya head cashier क्या करेगा, जो petty cashier है न, तो यह petty cashier को, यह main ya head cashier हर मेने को 25,000 यह XYZ अमोन दे देगा, और वो main ya head cashier, petty cashier को क्या बोलेगा, कि यह 25,000 में तुझे द खर्चे होंगे न, जैसे कि for example, चाय पानी का खर्चा, या stationary का खर्चा, यह क्या कर, तू खर्चा कर दे, और month end में मुझे बस हिसाब दे देना, कि मैंने तुझे 25,000 दिये थे, उस में से तुने का का पे खर्चा किया, और मेरे पास कितना, या आपके पास कितना पैसा, को बोलेगा, main या head cashier, petty cashier को बोलेगा, समझा, तो अभी मुझे एक बात बताओ, अगर main cashier, अगर petty cashier को कोई पैसा अगर दे रहा है, बराबर, तो वहाँ पे क्या होगा, वो entry करेगा, यह entry कोन करेगा, याद रखना, यह entry जो होता है न, petty cash account debit to cash or bank account, यह entry हमेशा रमेशा क करेगा, petty cash account debit, petty cash मतलब क्या, उसने petty cashier को पैसा दिया, इसलिए वो petty cash account debit करेगा, और जब भी head cashier पैसा देगा, तो उसके पास से पैसा जाएगा, की नहीं जाएगा, बोलो, 100% जाएगा, तो वो क्या करेगा, वहाँ पे cashier bank को credit कर देगा, धान मैं आ रहा है, आपको मैं क्य आ बोलो, बहुत आसान है न, सिरिफ इतना याद रखो, जब भी head या main cashier, petty cashier को पैसा देता है, तो वो time पे हम entry करते है, petty cash account debit to cash और bank account, अगर cash से दे रहा है, तो cash को credit करो, bank से पैसा दे रहा है, तो bank को credit करो, समझ रहो, second क्या बोल रहे है आपे, अभी क्या हुआ, की petty cashier को head cashier के पास से पैसा आया, बराबर, अभी petty cashier के पास पैसा है, तो जब भी petty cashier, ये कोई भी खर्चों के लिए payment करेगा, तो वो क्या करेगा, अभी आप मुझे एक बात बताओ, जब भी हम कोई भी चीजों के लिए, वहाँ पे खर्चा करते हैं, तो खर्चा मतलब अपन debit क करती के नहीं, बोलो, एकदम बराबर, ठीक है, तो petty cashier क्या करेगा, जो भी खर्चा होगा, उसको debit करेगा, और जब भी cash जाएगा, तो petty cash account को credit करेगा, इतना याद रखो, petty cash में, अगर पैसा आ रहा है, तो petty cash को debit किया जाता है, और petty cash में से, अगर पैसा जा रहा है, तो petty cash account को credit किया जाता है, समझे के नहीं, समझे बताओ, ठीक है, petty cash में पैसा आ रहा है, तो petty cash को debit करो, petty cash में से पैसा जा रहा है, तो petty cash को credit करो, बस इतना simple fund है, है ना, आगे क्या बोल रहा है, आपे देखो, taking imaginary expenses hit, the journal entry would be, मतलब वो क्या बोल रहा है, कि अगर मानलो, for example, हमने क्य क्या किया, जिसे मानलो, मैंने traveling के लिए खर्चा किया, मैंने postage के लिए खर्चा किया, मैंने printing के लिए खर्चा किया, मैंने sundry expense के लिए खर्चा किया, तो खर्चा मतलब क्या, debit, खर्चा मतलब क्या, debit, और petty cash को हमेशा क्या करने का, बोलो, पैसा जा रहा है, तो उसको credit करो उसको क्या करो बताओ, क्रेडिट करो, इतना याद रहेगा बताओ, है ना बहुत आसा नहीं के नहीं, चलो, अभी अपन क्या करते हैं गाइस, यह जो वीडियो है ना, यह वीडियो में यहां तक रोक देता हूँ, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, तरवाइस, आज मैंने आपको क्या पढ़ा है बोलो, तो आज हमने यहां पर पढ़ा, इलस्टेशन नंबर सबसे पहले 3, और उसके बाद यहां पर मैंने आपके साथ डिसकस किया, कि जब भी हमारा भापे, सबसीडिरी बुक्स के मदद से लेजर बनना होगा, तो सबसीडिरी बुक्स अलग-अलग प्रकार की होतीत, उसमें से आज हमने सिरिफ कैश बुक का चोटा सा पाट देख लिया है, समझ रहो, तो जो भी अपना लेक्चर होगा, that is lecture नंबर 75, तो वो वीडियो में यहां पे मैं आपके साथ, यह जो इलस्टेशन नंबर 4 है न बेटा, यह आपका मैं क कर दूँगा, और इलस्टेशन नंबर 5 पी अगर होता है, तो आपन वहापे देख लेंगे, समझ रहो, तो गाइस, मैं आपको प्रॉमिस करता हो, आपको हर चीज़े समझ में आएका, टेंशन लेने रिएसा कुछ नहीं है, सिरिफ अगर ऐसा हुआ, कि वीडियो दिखते पेलिग्राम, जो अपना गुरूप है, या वाट्सअप का है, तो उसके अंदर आप कनेक्ट हो जाना, मतलब क्या होगा, जब भी मैं लेक्चार से अगर अपलोड करूँगा, या यह जो भी चीज़े होगी, तो आपको आपको आपडेट मिल जाएगा है, तो उसका लिंक आपको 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 आपक तो मुझे एक बात बताओ, अगर मैंने पर्चेस बुक के अंदर, याप अगर मुद्रा स्टोर्स और आकाश कंपनी लिमिटेड का अगर नाम लिखा हुआ है, इसका मतलबी होता है कि दूरिंग दम मन्त, जो यापर डिसेंबर मन्त का उन्हों ने दिया है, तो उस मन्त में यापर मैंने मुद्रा स्टोर्स और आकाश कंपनी लिमिटेड के पास से यापर क्रेडिट पर पर्चेस किया हुआ है, इतना आपको जान में आया, अब मुझे एक बात बताओ, कि जब भी मैं कोई भी क्रेडिट पर्चेस वापर करूंगा, तो क्रेडिट पर्चेस के समय आपके अपन क्या एंट्री करते हैं, आपने से मुझे कोई कमेंट सेक्षन में बता सकता है, तो देखो, आपन क्रेडिट पर्चेस के टाइम पर हमेशा एंट्री करते हैं, सुनो मेरे बात अच्छे से, अपन एंट्री करेंगे, पर्चेस अकाउंट डेबिट, अपन क्या entry क्या होगा to mudra stores account कितना बोले जल्दी से 15,000 और क्या आएगा बोले यहाँ पर accounts company limited यहाँ पर कितना आएगा 12,000 ऐसे total मिला कि मैंने 27,000 रुपीज के गुर्स आपर क्या क्या बोलो purchase किये ज्यान में आ रहा है क्या तो मुझे एक बात बताओ अभी जब भी यहाँ जैसे आपको यहाँ पर दिख रहा है purchase book में यहाँ पर तीन चीज़े involved है पहला कौन सा आएगा फिर यहाँ पर purchase account देखो न आपको कितने account दिख रहा है बताओ तीन account जिसमें से पहला कौन सा आपको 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 दिख रहा ह समझ रहे हो अब आपको लेजर का format तो याद है ना पका जब बोलो जल्दी से दो साइड होते हैं debit credit, debit साइड में चार column, date particular journal folio amount, wayside date particular journal folio amount ऐसा आपको दोनों साइड में prepare करने है तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ फिर इसके ही basis पर यहाँ पर मैं तीन लेजर को या ती तीसरा यहाँ पर मुझे कौन सा account prepare करना पड़ेगा बोलो अकाश company limited नाम का account यहाँ पर मुझे prepare करना पड़ेगा अभी इसका format आपको पता है ना left में क्या लिखने का DR, right में क्या लिखोगे CR है ना ऐसी तीनों की case में करो यहाँ पर DR यहाँ पर CR और यहाँ पर में कर रहा आपको तो यहाँ पर और वेससे आपको format तो बनाना पड़ेगा क्या एगा बोलो date, particulars, laser, folio, amount और वैसा ही आपको यहाँ पर लिखना है date, particulars क्या लिखोगे बोलो laser, folio, amount है ना ऐसा ही आप क्या कर लेना यह जितने भी हमने आगे accounts बना है ना उसमें वैसा ही same to same क्या कर द देना, इतना कि आपने, अभी ध्यान देना में क्या बोल रहो, मुझे एक बात बताओ, जब भी आप laser posting करते हैं, तो वो time पे आपको purchase book में उन्हें date दिया है, कि हमने मुद्रा store के पास से 5 December को purchase किया, आक Cash Company Limited के पास से 25 December को purchase किया, तो यहाँ आपको date से अगर तो अल्रेड purchase book नहीं है, तो मैंने क्या किया होता है, तो मैंने क्या किया होता है, तो मैंने क्या होता है, तो जब भी मुझे purchase book नहीं दिया होता है, वो time पे यहाँ पे मैंने इंडिविजुल लिखा होता और बुसरा यहाँ पर मैंने Acast Company Limited ऐसे भी इंडिविजुल लिखा होता 15,000 और 12,000 समझ रहे हो क्या लेकिन मुझे एक बात बताओ यहाँ पर उन्होंने आपको purchase book directly दिया है के नहीं दिया है बताओ हाँ उन्होंने हम पर purchase book दिया है तो मैं क्या करूँगा जब भी मैं purchase account यहाँ पर open करूँगा तो वो टाइम पर हैसे इंडिविजुल नाम लिखने से अच्छा मैं क्या कर दूँगा directly purchase book का जो यह total है 27,000 आपको दिखरा है के देखो यह purchase book का जो 27,000 का total है वही मैं क्या करूँगा purchase book के debit में आपके as a to sundry as per purchase book है तो मैं क्या करूँगा directly purchase book का जो total है उसको उठा के मैं purchase account के debit में लिख दूँगा मुझे एक बात बताओ मुझे एक बात बताओ आपको यह तो पता है ना कि purchase जो भी आपका खर्चा है तो खर्चे को अमेशा क्या करते बोलो debit करते इसलिए आपके purchase account के का आप आप आएगा बोलो debit में आएगा समझ रहे हो तो एक तो आप क्या करो एक तो आप purchase account के debit में to sundry as per purchase book ऐसे लिखो ऐसे लिखा तो भी बराबर है या अगर आपको ऐसा individual लिखना है ऐसा लिखा आपने तो भी चल सकता है समझ रहे हो कि आप I hope मैं जो भी आपको बताने कोशिश करो आपको टकाटक समझता होगा राइट पर इसका second effect का आप है अभी मुझे एक बात बताओ जिससे देखो ना यहाँ पर purchase account को debit हुआ था तो मैंने आपर purchase account के debit side में लिख दिया बराबर और यहाँ पर मुझे एक बात बताओ जैसे मुद्रा स्टोर्स को क्या हुआ है बोलो credit हुआ है ना आकास company limited को क्या हुआ है बोलो credit हुआ है ना तो मैं क्या करूंगा मुद्रा स्टोर्स के credit में जाओंगा और यहाँ पर में लिखूंगा by purchases account यहाँ पर में क्या लिखूंगा by purchases account आपको बस इतना याद रख लें लेजर में अगर journal entry में debit हुआ है तो इसका मतलब यह account के debit side में लिखना है और अगर किसी भी account को अगर credit हुआ है इसका मतलब यह होता है कि आपको वो account के credit side में लिखना है कि आपको लिखना है बुरू account के आपको credit side में लिखना है इतना याद रहेगा कि बताओ ज़दी से easy cut up यह बताओ बहुत easy तो यहाँ पर में लिखूंगा फिर मुद्रा के credit में बाई purchase अकाउंट तो मुद्रा के सामने कितना figure है बोलो 15,000 तो यहाँ पर मैं लिखूंगा 15,000 और उसी प्रकार से अकाश company limited जो भी है उसके credit में यहाँ कितना figure है बोलो 12,000 तो यहाँ पर अकाश company limited credit में मैं लिखूंगा by purchase अकाउंट और यहाँ पर लिख दूँगा 12,000 clear है क्या बता हूं ठीक है तो यह बस एक basic था कि यहाँ पर हमको अगर उन्हें ने purchase book दिया होगा तो purchase book के मदद से किस प्रकार से हमको यहाँ पर लेजर का posting करने एक दम basic चीज़े यहाँ पर हमको सिखने को मिल गए समझ रहो के बताओ आपके text book का page number 96 के उपर का illustration number 5 तो मैं आपको सबको पहले ही बोल दूँ कि यह जो भी illustration है न इसमें हमको क्या करना है तो इसमें हमको है न दोस्तो आपको उन्होंने sales book दिया होगा sales book नाम का एक subsidiary book जो होता है वो आपको उन्होंने वहाँ पर दिया होगा और आपको क्या करना है वो sales book की मदद से वहाँ पर आपको ledger account को prepare करना है ठीक है तो प्लीज अच्छे ज्यान देना बहुत easy है बिल्कुल tough नहीं है देखो यहाँ पर उन्होंने क्या अपन कौन से transactions record करते हैं मुझे comment section में बताओ जल्दी से sales book के अंदर है आपन हमेशा record करते हैं हमारे credit sales कोन से करते हैं बताओ credit sales करते है ठीक है तो एकदम 120 का fund है क्या होगा मालू में क्या कि आपन क्या करेंगे पूरे मन्द के जितने भी अपने credit वाले sales के transactions है वो सारे के सारे transactions आपन sales book के अंदर लिख लेंगे इतना आपने लिखा और फिर क्या होगा कि यह जो भी sales book का हमारा यह last वाला total होगा नाम idea तो आपन क्या करेंगे बस यह total को आपन हम एक sales account नाम के लेजर प्रिपेर करेंगे और यह sales account नाम के लेजर में अपन वह sales book का total है उसको आपन लिख देंगे ठीक है अब ही कैसे लिखना है क्या लिखना है मैं आपको हर एक चीज़े बता दूँगा उसमें टेंशन लेने कोई ज़राद नहीं है तो देखो गाईज अगर यहाँ पर आपको दिखता होगा तो वहाँ पर उन्होंने हमको बोला है sales book के अंदर वहाँ पर हमने नरेंद्र जी को sale किया 17 December को और यहाँ पर हमने देवेंद्र जी को sale किया 22nd December को बराबर न तो इसका मतलब क्या कि यहाँ पर मुझे एक बाद बोलो हमको कितने ledgers यहाँ पर prepare करने पड़ेंगे तो देखो यार यहाँ पर हमको यह तीन ledgers prepare करने पड़ेंगी कौन से कौन से सबसे पहला मुझ जो ledger वहाँ पर prepare करना पड़ेगा वो मुझे बनाना पड़ेगा नरेंद्र का ledger और तिसरा मुझे यहाँ पर पर प्रिपेर करना पड़ेगा वो मुझे करना पड़ेगा देवेंद्र का ledger समझ रहें आप इतने आद रखो sales book के अंदर जितने भी नाम है न वो हमारे obviously क्य करेंगे और लास में वहाँ पर अपन sales का एक account open करेंगे ठीक है अभी थोड़ा से मैं आप एक question पूछता हूँ ना मुझे बात बताओ गाईज कि जब भी अपन credit sales करते हैं तो credit sales के time पर वहाँ पर मुझे कौन सा entry करना पड़ता है क्या आप मैंसे मुझे कोई अब बता सकता है कि comment section में जल्दी से बताओ तो देखो गाईज जब भी अभी देखो न यह question के अंदर यहाँ पर अगर मैंने नरेंदर को और अगर देवेंदर को मैंने अगर credit sales किया होगा वराबर तो यहाँ पर मैंने entry क्या होगा तो मैंने वहाँ पर entry क्या होगा आकाउंट डेबिट यहां पर में दुसरा बोल सकता हूं देवेंदर आकाउंट डेबिट तू क्या किया ÖG convey者's से तो समझ रहे होगा आपर कि então में लिखा इसे हैं कितने काते अकौंट बड़ेंगे जैसे थीन leg जर्नल पोलियो आमांट ऐसे डेबिट और क्रेट साइट दोनों साइड में यहाँ पर आ जाएगा बरबर तो इस प्रकार से में तीनों लोगों के क्या कर दूँगा वापर या नरेंदरा देवेंदरा और सेल्स यह तीनों चीज़ का में वापर एक अकाउंट ओपन कर है तो जब भी किसी भी अकाउंट को डेबिट होगा तो हमको इतना आद रखना है कि हमको उस अकाउंट के डेबिट साइड में लिखना है समझ रहे हो बराबर तो मैं क्या करूंगा guys मैं जाओंगा नरेंध्र account के debit side में और यहाँ पर मैं應該 दूँगा तू छपयों कामल दूग्ड यहाँ पर मैंकि लिख दूँगा तू पर मैंnant लेखेंगी नरेंद्र का यहाँ आपे sales कितना है रहे हमने नरेंद्र को sell कितना किया 22,000 तो यहाँ पे में सीधा-सीधा क्या कर दूँगा उसका figure लिख दूँगा समझा इसी प्रकार से मुझे क्या करना है बोले देवेंद्र का आपे prepare करना है तो देवेंद्र में कैसे करूंगा अभी देखो न देवेंद्र जब भी आप sales book के basis से आप अगर sales account प्रिपेर करते हो sales book के basis से अगर आप sales account अगर प्रिपेर कर रहे हो तो वो time पे आपको इतना याद रखना है कि sales book का यह वाला figure रहेगा ना कौन सा आपका last वाला total जो रहेगा ना वोही total को क्या कर देने का वहाँ पे लिख देने का sales account को credit मतलब sales account के कौन से side में एकदम बरबर credit side में ठीक है ना और याद रखना अपन जब भी debit में लिखते है तो two से शुरुआज credit में लिखते है तो buy से शुरुआज ध्यान में रहेगा ना तो आभी देखो यहाँ पे में लिखूँगा buy क्या लिखूँगा sales को credit पहला न directly आपे क्या कर देने का buy sales book ऐसे आपने लिखा तो भी चलेगा या वहाँ पे आप ऐसे भी लिख सकते हो buy sundries as per sales book समझ रहे हो तो यहाँ आपका 40,000 यहाँ पे आ जाएगा ध्यान में आ रहा है मैं आपको क्या बोल रहा हूँ बहुत आसन राइट लास्ट वीडियो में आप exactly कैसा posting करना है यह हमको यहाँ पे उन्होंने दिया हुआ है ध्यान में आया तो आज के इस वीडियो में मैं आपके textbook का जो page number 97 है उसके उपर का जो illustration 6 है वो आपन solve करेंगे और अगर होता है तो आपन illustration number 7 भी यहाँ पे देख लेंगे तो जल्दी से आ रहा दोस्तों आपके textbook के page number 97 के उपर देखा यहाँ पे क्या दिया है तो यहाँ पे उन्होंने हमको दिया है posting of entries in purchase return book और return outward book ओके तो मतलब मुझे क्या करना है यहाँ पे कि जो भी हमारा purchase return नाम का subsidiary book है तो वो subsidiary books की मदद से वहाँ पे मुझे उसका ledger account prepare करना है राइट सो इतना याद रखना दोस्तों कि मुझे एक बात बताओ पहले कि जब भी अपन purchase return करते तो purchase return मतलब क्या होता है आप में से मुझे कोई बोल सकता है तो ध्यान दो देखो गाईज purchase return का मतलब होता है कि हमने जो भी goods को पहले purchase किया था किसी ना किसी reason के वज़े से हम वो purchase इसको क्या कर रहे है बता वापस दे रहे है तो देखो गाईज यहाँ पे उन्होंने हमको इना purchase return book दिया हुआ है और purchase return book के अंदर यहाँ पे उन्होंने हमको मुद्रा stores ऐसा उन्होंने वापे हमको दिया है बराबर अभी इसका मतलब क्या होता है थोड़ा अच्छे से समझ लो देखो जब भी उन् stores वाले को जो भी हमारे purchases थे वो हमने return कर दिये बराबर अभी आप लोग मुझे एक बात बताओ जब भी मैं कोई भी purchase करता हूँ तो purchases के time पे मैं इंट्री करता हूँ purchases account debit two में करता हूँ यहाँ पे बोले लिसे मुझे मुझे मुद्रा stores अकाउंट बराबर ना अगर मैंने मुद्रा stores के पास से अगर purchase किया होता तो मैंने वो time पे ऐसा कुछ entry किया होता yes or no लेकिन मानगा अभी मैं क्या कर रहा हूँ मुद्रा stores वाले के पास से जो भी उनको return कर रहा हूँ बराबर तो obviously वो time पे क्या entry आएगा guys तो वो time पे हमारा entry आएगा मुद्रा stores account debit two आएगा my dear यहाँ पे purchase return account two क्या आएगा बोलो purchase return account हमेश याद रखना कि purchase return का जो भी journal entry होता है वो exactly आपके purchases के entry से अपोजिट होता या उल्टा होता इतना याद रखना ठीक है तो आपको यह तो समझ गया कि जब भी हमारा उन्होंने purchase return book दिया होगा तो वहाँ पे हमारा इस प्रकार का हमेश इंटरी होगा यह तो आपको समझ गया बराबर ना अभी मुझे एक बात बताओ यहाँ पे उन्होंने हमको जो purchase return का book दिया है तो यह time पे purchase return की book में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे single person का नाम दिया है मुद्रा stores का नाम दिया है इसका मतलब क्या कि हमने मुद्रा stores वाले को क्या कर दिया हमने जो भी goods purchase के तो वो return कर दिये बराबर तो यहाँ पे मुझे कितने books बनाने पड़ेंगे या कितने books नहीं बोल सकते कितने accounts है क इतने लेजर बनाने पड़ेंगे बलो दो account या दो लेजर बनाने पड़ेंगे बराबर जिसमें से सबसे पहला मेरा यहाँ पे रहेगा purchase return account क्योंकि आपन यहाँ पे purchase return का transaction कर रहे है और second वाला यहाँ पे मेरा रहेगा मुद्रा stores account जहां मैं आ रहा है मैं अभी आपको क्या बगेरे तो बस देखो दोस्तों आप जब भी कोई भी लेजर करोगे ना तो वो टाइम पे आप बस इतना याद रखो कि उसका journal entry क्या आएगा उतना याद रखो तो यह उसका journal entry आएगा तो journal entry में अगर आप देखोगे यहाँ पे तो मुद्रा stores को क्या हो है बताओ debit हुआ बराबर तो जब भी आप मुद्रा stores का account prepare करोगे तो मुद्रा stores को debit हुआ इसका मतलब बताओ जली से मुझे मुझे मुद्रा stores account के debit side में मुझे यहाँ पे लिखना पड़ेगा और यहाँ पे मैं लिखूँगा to purchase return account ध्यान में आ रहे है ना क्योंकि मुद्रा stores को debit कि इसके बोलो purchase return के वज़े से हुआ है I hope आपको यह जो concept है समझाओगा ठीक है और दूसरा आप इसका effect क्या दोगे बोलो तो obviously अगर आप यहाँ पे देखोगे तो purchase return को credit हुआ है इसका मतलब में क्या करूँगा purchase return account open करूँगा और purchase return account के credit side में में आपे लिखूँगा क्या आपको यह तो याद है ना कि जैसे आपन अगर normal अगर लिखते थे मतला अगर हम purchase book के मदद से अगर accounting नहीं करते थे तो वो time पे मैंने यह purchase book में यहाँ पे लिखा होता by mudra stores क्या लिखा होता बोलो by mudra stores ऐसे लिखा होता राइट लेकिन आपको यहाँ पे उन्होंने purchase return book का टोड़ दिया है क्या नहीं दिया है जैसे यह बाद छोड़ दो आपकि यहाँ पे उन्होंने एक ही बंदे को वापस दिया ऐसा उन्होंने दिखा हो है लेकिन मान दो अगर यहाँ पे और तीन चार लोग होते थे जिनको अमने return दिया तो वो case में क्या किया रहता है आपने जैसे यहाँ पे क्या हो रहा है उन्होंने हमको purchase return book का वहाँ पे subsidiary account दिया है या एक subsidiary book का एक type है तो उसका यहाँ पे हमको account भी prepare करना है बराबर है ना तो जब भी में वहाँ पे purchase return का account open करूँगा तो वहाँ पे में directly purchase return book का जो total होगा वही में यहाँ लिख लूँगा clear र वो सारे के सारे goods लोगों ने मुझे क्या कर दिये बोलो आपस दे दिये समझाओ उसको मैं क्या बोलता हो बताओ sales return book बोलता हो द्यान में आ रहा है क्या तो देखो अभी क्या होगा प्लीज द्यान दो मुझे एक बात बताओ कि sales return book में आपके किसका नाम दिया है बोलो बात बताओ जब भी आपन सेल करते हैं तो हम क्या एंट्री करते हैं तो अगर मैंने उधारी प्यागर बेचा होगा तो मैंने एंट्री वापे किया होगा देवेंद्र अकाउंट डेबिट तू मैंने वापे किया होगा ये तो आपको समझ रहना जो भी बंदे को आप बेस्त है उसको debit करेंगे और sales से आपका income है इसके वेज़े से आपन उसको credit करेंगे तो आपको ध्यान में आ गया तो मुझे एक बात बताओ sales return के case में क्या होगा goods हमारे पास वह आपस आएंगे बरबर तो obviously वो case में में इसका reverse entry करूँगा ठीक है देखो guys यहापे आपको रटा मारने का नहीं यह बिल्कुल समझ रहे हो आप पहले यह देखो sales का क्या entry होता है और उसका ultra entry आप कर देना तो जब भी ultra entry करोगे तो आपे sales return हो रहे हैं तो आपे sales return account debit कर देना और क्या आएगा बोले यहापे देवेंदर account ऐसा आजाएगा बराबर तो मुझे एक बात बताओ यहापे आपने यह जो sales return का journal entry किया है तो इसके अंदर यहापे आपने कितने accounts आपके affect हो रहे बोलो दो accounts है ना जिसमें से पहला है आपका sales return account और दूसरा यहापे आपका देवेंदर account तो मैं क्या करूँगा गईस यहापे दो ledger prepare करूँगा जिसमें से पहला रहेगा sales return और दूसरा रहेगा देवेंदर बराबर अभी देखो तो यहापे journal entry के अंदर sales return को क्या हो है बताओ debit हुआ है तो मैं देवेंदर के में credit side में लिखूँगा तो देखो यहापे देवेंदर account जो है मेरा इसके में credit side में यहापे लिख दूँगा ध्यान में आ रहा है कैसे करना है ठीक है तो जाओ जल्दी से चलो sales return के debit में अभी sales return ही आपका subsidiary book का ही एक part है ना आपने sales return book से लिया हुआ है और जब भी आप देवेंदर को वहापे posting करोगे तो देवेंदर credit में अप लिखोगे by sales return account 900 ध्यान में आया तो आभी आपको यह तो समझ जगा है दोस्तों कि laser अगरे का जो भी होता है किस प्रकार से हमको वहापे करना है आसाने के नहीं बताओ जैसे से आपन आगे अभी लेजर के जब बड़े questions करेंगे अभी तक कैसा था कि आपन laser के बस उन्होंने concept दिया उसके उपर illustration दिया वेसे ही आपन question कर रहे थे ठीक है लेकिन अगले एक दो वीडियो बात कैसा होगा कि यहापे आपन जो laser के full-fledged problem है वह आपन वहापे solve करेंगे तो आपको और detail में हो हर एक चीज़े ध्यान में आ जाएगा ठीक है तो आज की इस वीडियो में यहापे मैं आपको बहुत ही important topic पढ़ाने वाला हूँ जिसका नाम में दुस्तों यहापे balancing of ledger account क्या नाम में बोलो balancing of ledger account अभी देखो गईस अगर आप यहापे देख सकते हो तो आपको जो भी आपका textbook का page number 98 है ना तो यह page पे यहापे उन्हें ने हमको एक balancing of ledger account का एक theoretical यहापे चीज़ दिया है बरबर तो आपन क्या करेंगे यह जो भी theoretical चीज़ है ना इसको में आपको सीधा सीधा ignore कर दूँगा और यह सारी की सारी जो चीज़ है ना मैं आपको theoretically पढ़ाने से अच्छा जब भी आपन practical problem पे चले जाएंगे तो वो टाइम पे मैं आपको हर एक चीज़े बहाँ पे बता दूँगा ठीक है तो देखो गाईज अभी यहाँ पे पूरा ज्यान देना तो देखो यहाँ पे उन्हें ने balancing of ledger account दिया हुआ है वराबर अब इतना याद रखना कि आपको यह तो पता है कि जब भी आपन कोई भी item का accounting करते तो वो time पे वो जो भी item है एक तो वो आपका personal account हो सकता है या वो आपका real account हो सकता है या वो आपका nominal account हो सकता है इतना याद रहेगा पका तो अब भी अपन क्या करेंगे सबसे पहले यहाँ पे बात करेंगे जब भी हमको personal account का balancing करना होगा या जब भी हमको personal account का ledger close करना होगा तो वो time पे exactly हमको क्या करना पड़ेगा ठीक है यह अब भी अपन देखने वाले अब भी देखो गाईस क्या होता है बात समझ लो आप कोई भी account अगर देखो गेंगा तो हर एक जो भी आपका account होता है या हर एक जो भी आपका ledger होता है वो ledger के आपको भी पता है कि कितने sides होते हैं बोलो दो sides होते हैं तो जो left side वाला side होता है उसको आपन बोलते है debit balance या debit side और right वाला जो side होता है उसको आपन बोलते है credit side ठीक है अब भी आपन पहले side की बात कर लेते हैं फिर आपन balance की बात कर लेंगे तो सबसे पहले मैंने आपको क्या बोला जो left वाला होता है उसको debit side बोलूँगा जो right वाला होता है उसको credit side बोलूँगा इतना आपको समझ गया आप ज्यानदों में क्या बोल रहा हूँ देखो दोस्तो जब भी ना जब भी हमारे debit side में हमने जितने भी items लिखे है उसका figure आपन यहाँ पे लिखेंगे जैसे आपको laser का format तो याद है ना क्या format बताओ date यहाँ पे है particular फिर है journal folio और फिर है amount बरबर है ना उसी प्रकरसी credit में भी आप 4 column बनाओगे तो देखो जब भ मानलो 1 lakh debit side का total कितना है बोलो 1 lakh आया और आपने विसी प्रकरसी credit side में भी यहाँ पे कुछ न कुछ amount लिखे है और मानलो आपका credit side का जो भी amount है ना उसका आपका total है मानलो for example 80,000 है ना तो मुझे एक बात बताओ यहाँ पे left side का total है 1 lakh right side में है 80,000 लेकिन यहाँ पे दोनो side म मैच हो रहा है क्या बताओ equal है क्या नहीं है ना तो मुझे क्या करना पड़ता है दोस्तों यहाँ पे जितना जो side बढ़ा है ना जैसे यह case में कौन सा है अपना debit side का total है वो बढ़ा है तो यही total में क्या करूंगा credit side में लिख दूंगा समझा तो यहाँ पे credit side में भी कितना amount है वो कितना सब मिला के 80,000 था लेकिन debit side का total एक लाक होने की वज़े से मुझे credit side में भी यहापे total कितना लिखना पड़ा एक लाक लिखना पड़ा समझा तो यहापे मैं क्या करूंगा दोस्तों यहापे 80,000 और एक लाक मैच करने के लिए मैं यहापे 20,000 का एक figure लिखूंगा और यहापे मैं लिखूंगा by balance carried down मैं यहापे क्या लिखूंगा बोलो by balance carried down ठीक है तो यह जो भी मेरा concept है न उपर उपर यह concept को मैं वहापे बोलता हूँ balancing of leisure यह concept को मैं क्या बोलता हूँ कभी कभी क्या हो सकता है जैसे यह case में मैंने आपको जए example दिया यहापे left side मतलब debit side बढ़ा था और कभी कभी इसका उल्टा भी हो सकता है मतलब क्या हो सकता है more for example यह आपका एक अदि परसनल अकाँट हिए और more आपने credit side में जो भी amount लिखा ना इसका amount है flow for example वन लॉप टोटल कितना है बोलो more of more example वन लेक है और मालू debit side में एपने जो भी बड़ा है न, वही total मुझे opposite side में लिखना पड़ता, यह समझा तो यहाँ पर right side का total बड़ा है, इसलिए मैं क्या करूँगा वही total को left side में लिख दूँगा बरबर, तो यहाँ पर मैंने 1 लाक रुपे लिख दिया, लेकिन actual में left side में balance कितना है मेरा 80,000 का ही total है न, यहाँ पर जो मेरा total है, वो 80,000 का ही है न तो मैं क्या करूँगा, यह 1 लाक में से 80,000 माइनस करूँगा और यहाँ पर जो भी मेरा 20,000 आएगा न, इसको मैं बोलूँगा 2 balance carried down, इसको मैं क्या बोलूँगा, 2 balance, इतना समझा लो my dear, कि जब भी आप यह जो total करके, balancing देखो, यह जो है न, इसको आपन बोलते balancing figure, यह इसको आपन क्या बोलते बताओ, balancing figure बोलते हैं, समझा न, या उपर भी जो भी मेरा आपको यहाँ पर बोलाता न, यह situation में भी, यह भी मेरा क्या रहेगा, बताओ जल्दी से, यह भी मेरा balancing figure ही रहेगा, आप समझ रहे हैं मेरी बात तो इतना याद रखना हम idea कि वहाँ पे हमको हमेशा क्या लिखना पढ़ता है बोलो balancing figure लिखना पढ़ता है क्योंकि हमको वहाँ पे जो, देखो इतना हमेशाद रखना कि यह जो भी है इसको आपन laser account बोलते हैं, बराबर तो laser का जितना भी total जो बड़ा total होगा, वही total दूसरे side में आना चाहिए, और जब भी आप ऐसा equal लिखोगे न, तो उपर वहाँ पे एक line ड्रॉ करोगे और नीचे वहाँ पे आप दो line ड्रॉ करोगे, उपर कितना line? एक line नीचे कितना line? दो line, बराबर यहाँ पे उपर एक line और नीचे दो line समझा, तो इसको आपन बोलते हैं, हमारा laser account को आमने क्या क्या बोले हैं, आपे यहाँ पे लिख रहे हो, right side में लिख रहे हो, उसका शुरुआत हमेशा by a word से होगा और left का शुरुआत हमेशा to a word से होगा, इतना समझा अभी आपके मन में ऐसा आएगा कि सर यहाँ पे cd मतलब क्या तो cd का मतलब होता है दोस्तो carried down, cd का मतलब क्या होता है बोलो, carried down होता है इसका मतलब क्या समझा लो देखो दोस्तो, जैसे कि for example मान लो, यहाँ पे मैंने xyz limited नाम का एक account open किया था, बराबर और यहाँ पे मैंने xyz limited का right side का total 1 lakh था left side का total 80,000 था और इसी reason की वाज़े से मैंने यहाँ पे debit side में 20,000 balancing figure लिख दिया, बराबर तो मुझे एक बात बताओ, यह जो मैंने यहाँ पे situation अब भी आपके साथ discuss किया, यह side में मेरा credit side बढ़ा था ना, इसलिए तो मैंने debit side में balance लिखा देखो ना, यह side बढ़ा है इसलिए तो मुझे balance यहाँ पे लिखना पड़ रहा ना तो यहाँ पे कौन सा side बढ़ा था बोलो credit side बढ़ा था कौन सा side बढ़ा था बोले यहाँ पे credit side मेरा debit side से क्या था बोले जल्दी से बहुत बढ़ा था, समझा क्या, तो हमेशा रखना my dear कि जब भी आपका credit side यह debit side से बढ़ा होता है उसको हम बोलते है credit balance उसको हम क्या बोलते है बताओ जल्दी से मुझे credit balance बोलते है और जब भी मेरा debit side जब भी मेरा कौन साइड बोलो debit side अगर मेरे credit side से अगर बढ़ा होगा तो उसको मैं बोलता हूँ मेरा कौन सा balance है बोलो debit balance है मेरा कौन सा balance है बताओ जल्दी से debit balance है याद रहेगा पका अगर मेरा credit side बढ़ा है तो मैं वहाँ पे credit balance बोलूँगा अगर debit side बढ़ा है तो debit balance बोलूँगा बराबर अभी आप लोग मुझे एक बात बताओ आप लोग comment में बताओ तो ये case में दोस्तो मेरा जो left वाला था न debit side ये मेरा बढ़ा था बराबर और या का तो total 80,000 था इसलिए मैंने आपे 20,000 का balancing विगर लिग दिया आप समझ रहो ना मेरी बात को तो इतना याद रखना दोस्तो कि ये जो situation था ये situation में मेरा जो debit side है ना, मेरा debit side ये मेरे credit side से क्या था बोलो, बहुत ज़्यादा बढ़ा था, समझ रहो आप मेरी बात इसलिए मैं जब भी debit side बढ़ा रहेगा तो मैं इसको कुन सा balance बोलूँगा मैंने आपको बोला debit balance बराबर तो हमेशा रखना जब भी left side बढ़ा है, तो जो balancing figure है वो मुझे कहाँ पे लिखना पड़ेगा बोलो यहाँ पे right side में, मतलब credit side में लिखना पड़ेगा, समझा तो वहाँ पे अप्लीज आपके notebook में दो points ये लिखके लो, क्या लिखके लोगे, बोले जल्दी सबसे पहले जब मेरा debit side का total प्लीज वहाँ पे अप्लीक के लो, जब मेरा debit side का total, ये credit side से अगर बढ़ा होता है तो वो situation में मैं इसको बोलता हूँ, ये मेरा debit balance है कौन सा balance है, बोले ये मेरा debit balance है, और जब भी debit balance होता है, तो हमेशा आद रखना, मेरा जो भी balancing figure होता है मेरा जो भी balancing figure होता है मतलब कौन सा, आपका balance carried down वाला, समझा, ये हमेशा आता है मेरे credit side में हमेशा कापे लिखूंगा, बताओ में credit side में लिखूंगा, इतना समझा और second वापे और एक point लिखके रखवा, कि जब भी मेरा credit side का total अगर मेरे debit side से बड़ा होगा, अगर मेरे debit side से बड़ा होगा, तो उसको मैं बोलूँगा, credit balance उसको मैं कौन सा balance बोलूँगा, बताओ जल्दी से, credit balance बोलूँगा और इसका जो भी मेरा balancing figure होगा, इसका जो भी मेरा balancing figure होगा यह हमेशा मैं का पर लिखूंगा बोलो जैसे कौन से बैलंसिंग वाला बराबर यह हमेशा मैं का पर लिखूंगा डेबिट साइड में लिखूंगा और तुम मुझे और एक बात बोल दो कि जब भी मैं कोई भी balancing figure को अगर debit side में लिखता हूँ तो उसका जो starting है उसका जो शुरुवा थे बराबर वो हमेशा किस से होगा बोलो 2 balance carried down से होगा और जब भी मैं credit side में balancing figure लिखूँँगा तो इसका शुरुवा था हमेशा by balance carried down से होगा यह actually याद रखने जैसा है रखता मारने जैसा कोई concept नहीं है लेकिन आपके लिए थोड़ा सा नाया है ना तो starting में अपन थोड़ा सा mechanically जाएंगे और जैसे जैसे मैंने आपको बोला ना कि आपन जब पूरे बड़े वाले questions करेंगे तो वो time पर इसका जो detail logic है मैं आपको हर एक चीज़े वापर explain कर दूँगा ठीक है so देखो गाईज मैं वापस बोल रहो balancing of ledger का मतलब क्या देखो मैंने आपको यहापर बोला था ना कि मैं आपको जो भी discussion करूँगा है problem के साथ करूँगा तो इतना याद रखना balancing of ledger का मतलब कि हमको जो भी ledger है उसका जो भी side बढ़ा होगा अगर credit side बढ़ा होगा तो वही total मुझे debit में लिखना है और debit में मुझे balancing figure लिख देना है and vice versa तो यह जो भी चीज़ है ने दोस्तो इसको आपन बोलते balancing of ledger account ठीक है तो यहाँ पे अलग-अलग प्रकार के accounts होते है जिसे personal account real account nominal account राइट तो इसे हर एक account के case में हमको balancing कैस से करना है यह अपन next video के वहाँ पे देख लेंगे ठीक है तो देखो guys जैसे आपको यह तो बताए ना कि accounts के अंदर जो भी item है वो एक तो आपका real account हो सकता है यह आपका वो personal account हो सकता है यह आपका nominal account हो सकता है बराबर तो यहाँ पे आपन क्या करेंगे सबसे पहले जो भी आपका personal account होता है तो personal account के case में यहाँ पे exactly किस प्रकार से balancing उसका करना होता है या personal account के case में वापे laser को किस प्रकार से close करना है वो यापे आपन देख लेंगे तो देखो दोस्तो जो भी personal account है ना एक तो उसका debit balance भी हो सकता है और personal account का credit balance भी हो सकता है क्या बोल रहाओ प्लीज अच्छे से द्यान देना जो भी हमारा personal account होता है और personal account का credit balance भी हो सकता है तो सबसे पहले यहाँ पे मैं आपके साथ discuss करूँगा ऐसे item का जिसका balance जो भी रहेगा वो debit balance होगा अब मुझे एक बात बतावा कि आपको मैंने कल के lecture में यह सिखा दिया था के नहीं बताव debit balance मतलब क्या तो क्या आप में से मुझे कोई comment में बोल सकता है debit balance मतलब क्या होता है ध्यान दो देखो गईस debit balance मतलब हमने जो भी account वा पे prepare किया है न वो account का अगर debit side अगर credit side से बढ़ा होगा तो वो case में मैं उसको बोलता हूँ यह मेरा debit balance है याद रहेगा पक्का आपको जब भी आपन इसके उपर एक illustration देखेंगे तो आपको इसके बारे में और detail में पता चल जाएगा ठीक है तो देखो गईस जल्दी सा जब आपके textbook के page number 99 के उपर और यहापे उन्होंने आपको एक illustration number 8 करके एक illustration दिये बाराबर तो आपन क्या करेंगे यहापे अभी illustration number 8 है इसको आपन जल्दी से देख लेते है देखो तो यहापे उन्होंने क्या दिया है 2018 फरवरी के अंदर उन्होंने जो भी transactions दिये वो transactions उन्होंने यहापे उन्होंने यहापे उन्होंको क्या बोला है तो वैसा तो कुछ उन्हों नहीं आपे specifically mention नहीं किया है लेकिन यहाँ पे आपन ledger chapter कर रहे है इसका मतलब यहाँ पे आपन क्या करेंगे जो personal account है ना उसका यहाँ पे आपन एक ledger prepare करेंगे देखो दोस्तो जैसे अब भी कहसा है कि आप ledger यह जो भी पढ़ रहे हो तो यह सबसे पहले journal entry सीख लेते या सबसे पहले आपन क्या करेंगे जो भी transactions दिए तो उसका आपन सबसे पहले journal entry कर लेंगे आपको journal यह तो आता है बड़ा बरना लेकिन सबसे पहले आपन journal entry करेंगे और वह होने के बाद आपन क्या करेंगे उसके मदद से वहाँ पे ledger को prepare माज रहे हूँ डायरेक्लि अगर मैं आपको लेजर पे बता दूँगा तो शायद वहाँ पर थोड़ा सा कंफुजन हो सकता है तो और फटि लेक्चर तक आपन क्या करेंगे जो भी ट्रान्डेक्शन से वो सारे के सारे transaction का वहापे पहले आपन journal entry करेंगे और journal entry की मदद से फिर वहापे आपन leisure account को prepare कर देंगे मतलब आपको concept एकदम strongly आपके दिमाग में बैठ जाएगा ठीक है तो देखो यहापे उन्हों ने क्या दिया है sold goods to ragav बराबर अभी journal entry तो आपको आता है ना जब भी आपने रागव को वहापे goods sale किये बराबर तो obvious ही क्या हो जाएगा भूलो रागव goods को receive करेगा समझ रहे हो ना तो यहापे entry क्या हैगा बताओ रागव account debit to sales account sales को credit क्यों किया क्योंकि sales है हमारा income है इतना याद रहेगा और वहापे बाकी का यहापे मैं ज्यादा डिसकस ने करूँगा क्योंकि मुझे आपके जो focus करना है लेजर क्यों पर करना है श्रीफ इतना याद रखना आप जब भी journal entry करते हो तो जर्ले इंटरी में format आपको पता है मतलब क्या कि यहापे मैंने रागव को 6000 रुपय के goods बेचे थे बराबर फिर उसके पास से मुझे अब भी पैसा कितना आया बोलो 5400 आया तो इतना याद रखना कि 6000 के लिए मुझे 5400 आया और मैंने सामने वाले person को 600 का discount दिया तो जब भी मैं सामने वाले person को discount देता हो तो म क्या बताओ debit what comes in तो जो भी मुझे आता है उसको debit करो तो देखो यहापे मैंने cash account को debit किया है 5400 होगा इतना clear रहे के बताओ second मैं सामने वाले person को discount दे रहा हूँ तो जब भी मैं discount देता हूँ तो मेरा वापे खर्चा होगा के नहीं या loss होगा के नहीं होगा तो वापे loss मतलब nominal account तो expenditure है loss को क्या करेंगे बोलो आपन जल्दी से debit करेंगे ध्यान में आ रहा है और यहापे मुझे पैसा किसके पास से म और narration लिख देना यार नॉर्मल है being amount received from रागव after allowing cash discount रुपीज 600 यह आप लिख दो ठीक है चलो अभी 17 फरवरी को क्या दिया देखो invoice goods to रागव 14,000 अब यहापे बहुत सारे बच्चों को confusion हो सकता है invoice goods to रागव invoice goods to रागव मतलब हमने रागव को goods बेचे और हमने वापे उसके लिए invoice create किया invoice goods तू जब आता है न तू इसका मतलब हमने बेचा हमने sale किया वराबर तो मैं जब भी रागव को sale करूँगा तो obviously क्या entry रहेगा रागव लेगा रागव account debit मेरा sale हो रहा है sales income income मतलब credit तो sales को credit करनेगा ठीक है debit amount रहेगा debit column में और credit amount रहेगा वो credit amount वाले column में लिख देंगे ठीक है चलो next देखो जल्दी से received from रागव 6000 तो इसका मतलब क्या पैसा आया cash account debit to रागव account टाइम पस है न एकदम easy राइट तो यहाँ पे लाश में आपने जब भी आप journal करते हो तो वहाँ पे आपको क्या करना पड़ते है उसका total लेना पड़ते है इतना आपको समझा एकदम अब ध्यान दो मैं यहाँ पे कौन सा टॉपिक आपको पड़ा रहा हूँ personal account वाला topic पड़ा रहा हूँ बराबर तो यहाँ पे मेरा personal account अगर आप देखोगे तो रागव है न यहाँ पे को ने बुलो रागव है बराबर तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा दोस्को लेजर ज लेजर में क्या आते है बोलो journal folio amount राइट तो यह debit side में भी आएगा और credit side में दोनों side में same format रहेगा याद रखना DRCR लिखना अवश्चा के बला क्या mandatory है DRCR लिखना mandatory ठीक है अभी सबसे पहले देखो एकदम अच्छे से ज्यान देना देखो क्या हुआ है रागव account debit कितना 6,000 डेट 1st February वराबर तो रागव account debit मतलब रागव account के debit side में लिखना याद रहेगा ठीक है तो देखो यहापे सबसे पहले में date लिखा 2018 February 1 और रागव को debit क्यो हुआ sales की वज़े से समझा के तो रागव account के debit side में में लिखूंगा to sales account ध्यान में आ रहा है क्या और देखो यहापे amount कितना दिया है my dear यहापे दिया है उन्होंने 6,000 तो देखो यहापे मैंने 6,000 लिख लिया राइट देखो guys मैं जान बुचके नहीं लेजर अगरे मैं खुद prepare नहीं कर रहा हूँ क्योंकि उसमें वीडियो बड़ा हो जाएका time लगेगा तो इसलिए आपको समझा करते जाओ है ना देखो आगे क्या लिखा है देखो यहापे जल्दी से cash account debit discount allowed account debit to ragav account अच्छा मतलब यहापे रागव को क्रेडिट हुआ है तो ragav को credit मतलब ragav के credit side में लिखना है ragav को credit मतलब ragav के credit side में लिखना है समझा तो आभी देखो यह थोड़ा यहापे confuse मत हो ना द लेकिन यहापे debit कितने दो debit है तो कोई tension नहीं है क्या करने का सबसे पहले credit side में जाने का date लिखने का date लिखने का date तो आफ लिख देना ठीक है और यहापे रागव को credit है और यहापे दो debit है का रागव को credit है और दो debit है ना तो मैं क्या करूँगा रागव के credit साइड में जाओंगा और वहाँ पे जिस reason के वज़े से debit हुआ था वो वहाँ पे मैं लिख दूँगा समझा जैसे यहाँ पे रागव को credit हुआ था और cash को debit discount अनट को debit बाराबर तो मैं जाओंगा रागव आक credit में वहाँ पे लिखूंगा buy cash buy discount समझ रहे हो क्या थीक है यह तो अभी आपको दिमाग में पक्का बेड़ गया होगा जब आप debit में लिखते हो तो 2 होता है credit में लिखते हो तो buy होता है समझ रहे हो ना गाईस ओके देखो दोस्तों जान बूचके में क्या कर रहा हूँ ना या कोई भी question हो illustration हो मैं आपको लिए हर रेक वहाँ पे चीज़े line to line sequence में जा रहा हो जिसके वज़े से क्या हो जाएगा कि जब आप textbook के माध्यम क्योंकि maximum बच्चों के पास तो textbook के होगा ना तो उस माध्यम से आप वहाँ प्रॉपरली पढ़ पाओ इस reason के वज़े से जो अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ यह line से बना रहा हूँ समझ रहे हो ना तो please थोड़ा सा मतलब क्या करो थोड़ा patience ली अगर थोड़ा patience रखके या थोड़ा सा patient लिया अगर आप वीडियो को देखोगे ना तो यह मेरा आपको promise है कि आपको ऐसा होई नहीं सकता आपको सम पोशिश कर रहा हूँ समझ रहे हो आप मेरी बाद चलो तो अभी देखो आगे रागव अकाउंट की कौन से साइड में लिखोगे बोलो रागव अकाउंट डेबिट मतलब रागव के डेबिट साइड में लिखना है याद रहेगा ना तो चलो देखो रागव के डेबिट side में लिख रहा हूँ 2 sales और यहाँ पर आएगा 14,000 समझा है amount लिख देना बस देखो नहीं यहाँ पर रागव account debit तो debit के सामने जो figure है वो लिखना होता है ठीक है और last में देखो यहाँ पर cash account debit to रागव रागव को credit मतलब रागव के एकदम बराबर credit side में लिखना है समझा तो रागव के credit side में आपे लिखूंगा buy cash account 6,000 इतना समझा आपको यहाँ तक आपको टकाटक एकदम clear है देखो मैं आपको यहाँ पे चेहीं तो अलग color से आपे highlight करके आपको बता रहा हूँ प्लीज ध्यान देना मैं जो अभी बोल रहा हूँ पूरा उसके उपर concentrate करना ठीक है क्योंकि यह जो आपको मैं अभी सिखाने वाले बहुत important है देखो guys मैंने एक दो तीन चार पाच इतना जितना highlight मैं किया है दोस्तों आपको बस उतना ही अभी देखना है बाकी कुछ नहीं देखना है न मुझे एक बात बताओ यह मैंने जितने भी अभी यही टोटल को मैं क्या करूंगा credit side में भी लिख दंँगा pertaining हजार, create side भी क्या कर दूँगा, बोलो 20 हजर यहापे लिख दूँगा, ठीक है, और यह जो भी 20 हजार है ना दोस्तों, यहापे मैंने जो लिखा है ना 20 हजार, यह 20 हजार, यह 20 हजार में से क्या कर दूँगा, यह जितने भी मेरे figures है ना, यह सारे के सारे figures minus कर दूँगा, इतना समझा, और यह 20 हजार में से minus करने के बाद, यहापे जो मेरा 8 हजार आ रहा है, यह 8 हजार मेरा बन जाएगा, balancing figure, यह 8 हजार मेरा क्या बन जाएगा, बोलो balancing figure बन जाएगा, ठीक है, आप मुझे एक बात बतावा, यह example में, यहापे मेरा कौन सा side बढ़ा था, debit side बढ़ा था, इसले तो मैंने balancing figure यहापे लिखा ना, तो जब भी मैं balancing figure यहापे लिखता हूँ, मतलब मेरा debit side बढ़ा है, मतलब यह मेरा कौन सा balance है बोलो, debit balance है, समझा क्या आपको, ध्यान में आ रहा है, तो month end में होगा, यह year end में होगा वगेरे वगेरे, लेकिन generally month end में करते हैं आपन, ठीके, तो इसले देखो, यहापे 28 लिखा है, यहाँ का balance carried down होगा, अगले मैंने में में लेके जाऊँगा, और अगले मैंने में आपे broad down होगा, first march को समझा, तो आपको हमेशा broad down करके, वो लेजर को छोड़ देना है वाज तक आपको करना है, फिर छोड़ देना है समझ रहाँ, तो मैं वापस बोल रहो guys, कि जितना भी मैं यहाँ पे आपको सिखा रहा हूँ, प्लीज एक बार घर पे आपके टेक्स बुक का जो पेज नमबर 100 है ना, उसके उपर का इलर्स्रेशन नमबर 9 ठीक है, तो जल्दी से आजाओ guys, आपके टेक्स बुक के उपर तो देखो यार, यहाँ पे उन्होंने हमको क्या दिया है, मालू में क्या तो यहाँ पे उन्होंने हमको, जो january मन्थ है ना, तो january मन के गिने चुने उन्होंने तीन ट्राउणेक्षन उन्होंने हमको दिया है, और वहाँ पे आपन क्या करेंगे, ट्रांदेक्षन की मदद से एक वहाँ पे लेजर अकाउट को prepare करेंगे ठीक है so जैसे मैंने आपको बोला कि कुछ questions जितने भी आगे के 3-4-5 questions रहेंगे उतना मैं आपको क्या कराऊंगा सबसे पहले transaction का अपन journal entry करेंगे और journal entry के मदद से फिर वापे अपन ledger का वापे account open करेंगे ठीक है so देखो यहापे जल्दी से उन्हें ने 1st of January को क्या दिया है तो यहापे उन्हें ने दिया है bought goods from unpermum 8000 अभी इतना याद रखना सबसे पहले याद रखना bought का मतलब होता है purchase, bought का मतलब क्या होता है बोलो purchase होता है न तो यहापे हमने क्या किया है बोलो unpermum नाम का जो भी person है उसके पास से यहापे हमने उधारी पे goods को purchase किया कितने के बताओ 8000 बराबर अभी आप लोग मुझे एक बात बताओ कि जब भी मैं कोई भी goods को purchase करता हो तो purchase के वेज़े से मेरा क्या होगा बोलो expenditure होगा तो expenditure मतलब debit आपको याद आ रहा है नहीं यह सब चीज़े अपने पढ़ लिया है तो देखो यहापे अभी मैंने purchase गिया है मतलब मैं purchase account को debit करूँगा और यहापे मुझे किस ने दिया है वो सब goods अनुपमम ने बराबर तो यहापे मैं अनुपमम को क्या करूँगा credit करूँगा समझ रहे हो क्या है ना तो यहापे journal entry मेरा क्या आएगा purchases account debit to अनुपमम सकाउट है ना और यहापे इसका narration क्या लिखोगे आप narration आसाने क्या लिखोगे बोलो being goods purchased from अनुपमम on credit basis ठीक है चलो अभी आगे जाओ मैं देखो यहापे उन्हेंने 10 तारीकों क्या दिया है 10 जानेवारी को यहापे उन्हेंने बोलाए goods return to अनुपमम 700 बाराबर अभी आप लोग मुझे एक बात बता हुआ कि जब भी आप purchase करते हो पर्चेस के टाइम पे आप क्या करते हो अप purchase account को debit करते हो इतना समझे आपको अगर आप अनुपमम को आपने जो भी goods को purchase किये अगर आप उसको return कर रहे हो तो वो time पे क्या होगा ध्यान देना आप अनुपममम को return कर रहे हो मतलब अनुपम्मम लेगा समझ रहा हूँ ना तो जो भी person goods को receive करता है लेता है उसको क्या करने का debit करने का समझे क्या तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा गाईस मैं अनुपम्मम को goods वापस दे रहा हूँ मतलब अनुपम्मम ले रहा है तो यहाँ पे मैं entry करूँगा फिर अनुपम्मम अकाउंट डेबिट क्या करूंगा बताओ अनुपम्मम अकाउंट डेबिट तू यापे में करूंगा पर्चेस रिटन अकाउंट तू क्या करूंगा बताओ पर्चेस रिटन अकाउंट कर दूंगा समाझ रहो तो देखो या पर उन्हें ने वही entry किया है क्या अनुपम्मम account debit to purchase return आपका एक बात बोलता हूँ मैं देखो यार कि आप जो भी purchase का entry करते हो ना उसका reverse entry है purchase return का होता है स्रीफ इतना याद रखना कि जब भी आप reverse entry करोगे तो वहाँ पर purchase की जगा पर बस purchase return वहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा याद रहेगा एकदम easy यार मुझे एक बात बताओ ना आप purchase करते हो मतलब purchase आपका खर्चा है बरावर तो आपने समझो for example 10,000 रुपिस के goods purchase की है और उसमें से आप मान लो 1,000 रुपिस के goods वापस दे रहे हो तो आपका ultimate खर्चा तो 9,000 का ही है न मतलब क्या मैं ऐसे बोल सकता हूँ क्या कि purchase करते हो तब खर्चा होता है और purchase किया हुआ अगर आप return करते हो तो खर्चा कम होता है ज्यान में आया क्या इसने purchase return को credit करने का ठीक है चलो तिसरा देखो यहाँ पे cash pay to anupumum 7,000 इसका मतलब क्या रहे बताओ कि आपने anupumum को 7,000 रुपिया का cash pay किया तो जब भी आप anupumum को 7,000 का cash pay करोगे इसका मतलब कि anupumum पैसे को लेगा बराबर है ना तो हमेशा रखना गाईस कि जो भी person receiver होता है उसको क्या करने का debit करने का क्योंकि person account का तो रूली है debit the receiver, credit the giver तो जब भी मैं anupumum को cash दूँगा मतलब वो पैसा लेगा, मतलब वो receiver होगा तो इसलिए मैं anupumumum को debit करूँगा और मुझे एक बात बताओ अभी कि जब भी मैं सामने वले person को cash दूँगा तो मेरे पास से cash क्या होगा बोलग जाएगा समझ रहा ना तो cash है मेरा real account है, real account का rule है, credit what goes out इसलिए मैं यहाँ पे cash account को credit कर दूँगा, ध्यान में आया है कि आपको तो यह बस अभी तक मैंने क्या क्या बोलो, journal entry किया है अभी इसके मदद से अपन क्या करेंगे, my dear, यहाँ पे हम anupumumum का यह ना, ledger है यह ledger account यहाँ पे अपन prepare करेंगे, समझ रहे हो क्या तो देखो यहाँ पे मैंने अनुपumumumum नाम का ledger बनाया, format और meth में discuss नहीं करूँगा, आपको पता है न, date, particular, आपका फिर लेजर के डाइम पे क्या आता है, journal, polio और फिर क्या है का amount देखो न वही है date particular journal portfolio amount debit credit दोनों साइड में और हमेशाद रखो जब भी आप ledger बनाओगे न तो वहाँ पे DRCR लिखना भूलना मत ठीक है यह बहुत ज़्यादा important है अभी देखो तो यहाँ पे अगर आप देखो अनुपममम अकाउंट के credit side में लिखना है समझा के बताओ तो सबसे पेले देखो यहाँ पे 2019 January 1 यहाँ पे मैं date लिखोंगा credit side में 2019 January 1 इतना समझा अभी मुझे एक बात बताओ अनुपममम को credit होने का reason को ने रे माइडियर यहाँ पे purchases purchase की वज़र से अनुपममम को credit हुआ है तो आपको यह तो पता है कि जब भी आप credit side में लिखते हो तो उसकी शुरुवत हमेशा buy से होता है तो आपे में लिखोंगा buy purchases account और यहाँ पे कितना आएगा बोलो उसके सामने देखो कितना figure है purchase के सामने 8,000 तो यहाँ पे मैं लिखूंगा 8,000 clear है क्या बताओ ध्यान में आ रहा है आपको बहुत आसान है न चलो बढ़िया यार अभी देखो second वाला अनुपममम account debit 700 इसका मतलब क्या अनुपममम account को debit मतलब अनुपमम account के debit side में मुझे लिखना पड़ेगा तो मैं जाओंगा अनुपममम account के debit side में और मुझे एक बात बताओ न यार अनुपममम को यहाँ पे debit किस reason के वज़े से हुआ है बताओ purchase return के वज़े से समझ रहा है और date cash 10 तो मैं क्या करूंगा जाओंगा मेरे ledger में और ledger में यहाँ पे मैं side में लिखना है और अगर एक आदे account को अगर credit हुआ है मतलब उसके credit side में लिखना है इतना याद रहेगा ना एकदम आसा ने आगे यहाँ पे उन्होंने दिया है अनुपममम account debit to cash मतलब अनुपममम को यहाँ पे क्या हुआ है debit हुआ है अनुपममम account के debit side में जाऊंगा वहाँ पे मैं लिखना to cash account है ना तो अगर आप देखोगे गाईस तो यहाँ पे हमने 8000 लिखा है और यहाँ पे हमने दो ही चीज़े लिखी थी 7000 और 7000 और 7000 और कितना 700 ऐसे पकड़के हमारा कितना आएगा बोलो 7000 और 700 आएगा ध्यान में आ रहा है क्या तो मुझे एक बात बताओ यहाँ पे हमारा कुन सा side बढ़ा है रे माइडियर तो यहाँ पे हमारा जो credit side है यह बढ़ा है तो जो side बढ़ा है उसका ही total opposite side में लिखना है balancing of leisure कुछ याद आ रहा है आपको मैंने आपको यह जिखाया था देखो यहाँ पे 8000 है तो यही figure मैंने यहाँ पे लिखा और यह बड़ा figure तो यही figure मैंने debit में लिखा इतना समझा और यह 8000 में से मैंने क्या किया यह जो 7700 माइनस किया और यहाँ पे मैरा balance आया 300 का समझ रहे हो कि 300 कैसे आया 8000 यह 8000 माइनस 7700 तो ऐसे 300 आया समझा तो जो भी आपका यह balance रहेगा यह मैं क्या करूंगा carry down करूंगा और यह अगले साल में अगले month में बोल सकते साल में अगले month में आपको समझ रहे हो क्या अच्छा मुझे आपको मैं कमेंट से एक वीडियो में question पूछता हूँ मुझे comment में पक्का बता ने ठीक है question आपको मैं पूछ रहा हूँ मुझे एक बात बताओ यहाँ पे मेरा credit side का total जाद आये वारा बर इसलिए मैंने यह जो figure 300 इसको मैंने debit side में लिख दिया ठीक है आप मेंसे मुझे कोई comment section में जारा बोल सकता है कि मेरा कौन सा balance रहेगा मुझे comment करना फिर इसका answer सुनना तो यह जो balance है ना दोस्तों यह credit balance रहेगा credit balance क्यों कि यहाँ पे मेरा credit side बढ़ा है समझा क्या हमेशा रखना मेरा जो भी side बढ़ा होता है वह हमेशा balance होता है यहाँ पे 8000 credit balance credit side बढ़ा है 8000 तो इसलिए मैंने 8000 debit में भी लिखा इसलिए मुझे balance रहे आप है लिखना पड़ हमेशा रखो अगर credit side बढ़ा है तो मेरा credit balance होगा और जब मेरा credit balance होगा तो उसका जो balancing figure रहे गए हमेशा debit में आएगा ठीक है यह सब चीज़े अल्लेडी मैंने आपको लाज कुछ पिछले जो मैं वीडियो आपे अप्लोड की तो उसमें आपको यह बता दिया था ठीक है टेक्सबुक का जो page number 101 है उसके उपर का illustration number जो 10 है न वो अपन यहाँ पे solve करेंगे ठीक है तो जल्दी से आजओ गाईज आपके टेक्सबुक के page number 101 के उपर देखो यहाँ पे उन्होंने हमको दिया है following transaction took place between the aba and naba तो यहाँ पे क्या हुए बोलो कि जो भी aba and naba है इनके बीच का उन्होंने आपको transactions दिया है और नीचे आपके उन्होंने बोला है prepare aba's account in the books of naba and naba's account in the books of aba यह कैसे करना है मैं आपको बोल दूँगा उसका attention मतलो ठीक है सबसे पहले अगर आप यहाँ पे देखोगे तो उन्होंने यहाँ पे हमको जो 2019 September month है यह September month के अंदर उन्होंने जितने भी transactions किये है वो सारे के सारे transactions यहाँ पे उन्होंने हमको दिये है तो अभी आपन क्या करेंगे my dear यहापे आपन सबसे पहले यह हर एक जो transaction है ना यह transaction की सबसे यहापे आपन ledger posting करना start कर देंगे समझ रहे हो अभी देखो यार सीधा सीधा है यहापे आपको उन्होंने clearly बोला है prepare abas account यहापे आपको किसका account बनाना है तो यहापे आपको abas account बनाना है समझ रहे हो और आपको यह abas account किसके book में करना है नबा के book में एक short आपको example दे दू जैसे कि for example मान लो सुनो मेरी बात यह क्या होता है मैं आपको यहापे पूरा explain करूँगा आपको 2 meet में हरे concept जो भी यह आपका goods उदारी पे बेचे बराबर है ना तो यहापे सारंग सर उनके जो भी books of accounts रहेंगे उसमें सुशिल का ही तो detail maintain करेंगे समझ रहे हो क्या आप तो जब भी सारंग सर यहापे सुशिल का detail maintain करेंगे तो वहाँ पे हम क्या बोलेंगे in the books of सारंग सर क्योंकि यहापे record कोण maintain कर रहे है सारंग सर तो यहापे क्या लिखूंगा in the books of सारंग सर और यहापे मैं लिखूंगा नीचे सुशिल अकाउंट यहापे मैं क्या लिखूंगा सुशिल अकाउंट राइट तो इसी प्रकार से यहापे जब भी मैं आपको बोल रहा हो कि prepare अबाज अकाउंट in the books of नभा इसका मतलब होता है कि जो भी नभा है न वो क्या कर रहे है अकाउंट प्रिपेर कर रहा है और किसका अकाउंट प्रिपेर कर रहे है वो अबाज काउंट मेंटेन कर रहे है समझाए आपे इतना सोब पाए ठीक है और उसी प्रकरसे नबाज अगाउंट in the books of Abba मतलब क्या तो अभा क्या कर रहा है नबा के सारे डिटेल्स को maintain कर रहा है समझा तो यहाँ पे क्या एगा फिर in the books of Abba नबाज अकाउंट क्लियर है क्या बताओ एकदम आसाने ठीक है हमेशा रखना माइडियर की अगर अपन बिजनेस कर रहे ना जैसे मानलो सारंग सर बिजनेस कर रहे तो यहाँ पे in the books of सारंग सर आएगा क्योंकि मैं मेरे books of account को prepare करूँगा समझ रहे हो क्या और जिसके साथ अभी मैंने बिजनेस के होगा उसका अकाउंट में मेरे books of account में वापे maintain करूँगा ठीक है चलो अभी सबसे पहले देखवा प्लीज ज्यान देना बहुत ज़्यादा important illustration है तो प्लीज अच्छे से focus करना ठीक है यहाँ पर क्या दिया दोस्तो पैसा देना है समझ रहो तो यहाँ पर अभा को नभा को कितना पैसा देना है बताओ 22,000 देना है अभी मैंने आपकोई सिखा है था कि अगर मुझे अगर किसी भी परसन को पैसा देना है तो वो परसन मेरे लिए क्या बन जाएगा क्रेडिटर बन जाएगा क्योंकि मुझे उसको पैसा देना है बात समझे क्या तो इतना याद रखना दोस्तो कि जब भी मैं आपे नभा के पॉइंट आव्यू से अकाउंटिंग करूंगा तो मैं वहापे क्या बोल सकता हूँ कि मुझे अभा के पास से पैसा लेना है बात सही एक गलत है बोता हूँ तो मुझे एक बात बताओ अगर मैं यहाँ पे अभा के अकाउंट बना रहा हूँ तो यहाँ पे मुझे एक बात बताओ मुझे अभा के पास से पैसा लेना है इसका मतलब अभा मेरा डेटर बन जाएगा अबा मेरा कुन बन जाएगा भोलो डेटर बन जाएगा याद रहेगा पक्का तो अभी इतना याद रखना सुनो मेरे बद आपन सबसे पहले क्या करते मालूं में क्या प्लीज मेरे बात समझो यहापन सबसे पहले न दोस्तो नबा के books of accounts में सारे के सारे entries record कर देते और वो होने के बाद फिर अपन ABBA के book के उपर चले जाएंगे मतलब आपको confusion नहीं होगा ठीक है तो सबसे पहले यहापे मुझे किस के book में करना है बताओ नबा के book में करना है समझा नबा के book में मुझे ABBA का account यहापे prepare करना है तो यहापे एक बात बताओ ABBA और नबा इसका मतलब नबा को ABBA के पास से पैसा लेना है और आपको नबा के book में कर रहे है इसका मतलब मैं नबा हूँ और मुझे ABBA के पास से पैसा लेना है तो जो भी person के पास से मुझे पैसा लेना है वो मेरा डेटर बनेगा तो हमेशा अद रखना दोस्तो डेटर को हमेशा debit balance होता है जो भी डेटर का opening balance होता है न वो डेटर हमारा asset है तो asset को हमेशा debit balance और मतलब डेटर्स अगर asset है तो डेटर्स को भी debit balance रहेगा समझा आप तो यहापे मैं क्या करूंगा 1st of September को यहापे मैं लिखूंगा जैसे मैंने आपको बोला अबा मेरा को ने बोला यहापे डेटर है तो डेटर को अमेशा मेरा debit balance होगा तो यहापे मैं लिखूंगा 2 balance brought down 22,000 यह समझा आपको अगर आपको received 16,000 on account from अबा इसका मतलब क्या रहे बताओ नबा मतलब कोन हम अपन हमारे अदेखो यार अपन जिसके भी बुक में record कर रहे न वो हम रहेंगे क्या बोला मैंने जैसे यहापे अगर मैं नबा के बुक में कर रहे हो तो नबा मतलब हम है ऐसे assume करो ठीक है अभी देखो यहापे क्या हुआ बेटा कि नबा को है न यहापे अबा के पास से पैसा मिला बराबर तो यहापे हम नबा है तो इसका मतलब मुझे पैसा मिला बात समझे क्या तो यहापे मैं क्या करूँगा दूस्तों पैसा मिला मतलब यहाँ पे मैं करूँगा bank account debit क्योंकि मुझे पैसा मिला है और पैसा मुझे किस ने दिया तो मुझे आपे अबा ने पैसा दिया मुझे आपे पैसा किस ने दिया बोलो अबा ने दिया समझा तो मैं क्या करूँगा my dear अबा को credit हुआ है आपको यहाँ पे दिखता होगा तो ABBA को हमने credit किया है तो मैंने आपको एकल भी बोला था कि अगर आपन किसी भी account को credit कर रहे है उसका मतलब हमको वो account के credit side में लिखना है याद रहेगा पका तो देखो ने आपको credit हुआ है इसका मतलब ABBA account के credit side में मुझे लिखना है तो क्या लिखना है बता हो तो यहाँ पे मैं सबसे पहले date लिखूँँगा तो यह जो भी transaction यह किस दिन पे हुआ है माइडियर मुझे बता हो जल्दी से तो यह transaction मेरा हुआ है 3rd of September को बराबर तो सबसे पहले मैं ABBA के credit side में जाऊंगा और ABBA के credit side में जाके वहाँ पे में लिखूंगा buy cash account आपने buy bank लिखा और buy cash लिखा एक ही है tension नहीं लेने का ठीक है तो देखो यहाँ पे मुझे 16,000 मिला तो मैंने 16,000 लिख दिया समझा के नहीं समझा बता हो ठीक है मुझे comment section में पक्का बताते जावा अगर आपको कुछ भी दिक्कत रहेगा तो देखो उसके आगे यहाँ पे 9th को देखो क्या बोल रहा है ABBA bought goods from नबा 5000 इसका मतलब क्या रहे बता हो कि यहाँ पे ABBA ने हमारे पास से 5000 रुपे के goods purchase की है बराबर है क्या तो क्या मैं ऐसे बोल सकता क्या कि अगर ABBA ने नबा के पास से मतलब हमारे पास से 5000 रुपे के goods purchase की है मतलब हमने उसको 5000 रुपे के goods बेचे बराबर है क्या नहीं तो मुझे एक बात बताओ अगर मैं ABBA को 5000 रुपे के goods बेचता हूँ वराबर तो ABBA मेरा data बन जाएगा ना क्यूंकि ABBA को मैं goods दे रहा हूँ तो ABBA अगर goods ले रहा है मेरे पास से मतलब ABBA receiver है तो receiver को हमेशा क्या करते है बोले debit करते ज्यान में आ रहा है ना मैं क्या बोल रहा हूँ देखो guys बिलकुल confuse मत हो ना यहाँ पर बस आपको यह याद रखना है कि आप किसके book में कर रहे हो तो आप अगर नभा के book में कर रहे हो और अगर आपको question में ऐसे बोला है कि ABBA ने आपके पास से purchase किया मतलब आपने ABBA को बेचा समझा ना तो यहाँ पर अपन क्या करेंगे प्लीज जान देना तो यहाँ पर मैं entry करूँगा माई डियर और entry आएगा मेरा ABBA account debit क्योंकि ABBA को मैंने बेचा मतलब ABBA receiver है receiver को debit करो और 2 मैंने उसको sale किया sale मतलब income को credit करो तो यहाँ पर आएगा 2 sales account समझा के नहीं समझा बताओ बहुत सोपपा है तो देखो यहाँ पर 9th of September का है तो 9th of September को यहाँ पर कितना amount है बोलो माई डियर 5000 है ठीक है तो यहाँ पर मेरा आएगा 5000 and 5000 है जान बुचके मैं आपको journal entry क्यों करके बता रहाँ क्योंकि आपको नया है न थोड़ा सा तो directly ledger बताओंगा तो दिक्कत आ सकता है इसलिए मैं journal entry करकर के आपको हरे चीज समझा रहाँ ठीक है तो देखो यहाँ आपको यहाँ पर क्या हुआ है बताओ जल्दी से फिर मुझे debit हुआ है 5000 का तो मैं क्या करूंगा my dear मैं जाओंगा अबा अकाउंट के debit side में समझा ना देखो transaction का हुआ है सारा मेरा 9 September को हुआ है वराबर है ना तो अगर आप देखोगे तो journal entry में अबा को debit है इसका मतलब अबा के debit side में मुझे लिखना है का आपर लिखना है Mujhe debit side में लिखना है तो यहां पर मैं ABA के debit side में लिखूंगा two देखो नहींivities क्यू debit हुआ है sales के जैसे तो यहां पर लिखूंगा two sales account देखो यहां पर आपको डान में आया केसे की है यह फेना बहुत आसाने के नहीं बताओ आपको दिरे दिरे आ जाएगा इस ट्रस्ट में आपको हरे चीज़े आ जाएगा ठीक है चलो अभी देखो यहापे 20 सब्टेवर को क्या हुआ है अबा पेड़ टू नबा 6,000 ओन अकाउंट आप 5% क्या डिसकाउंट अच्छा तो इसका मतलब क्या हुआ है ध्यान दो यहापे जल्दी से लीज कॉंसेंट्रेट करना बहुत important है यहापे अबा ने पे किया किसको नबा को नबा हमें अपन अभी नबा के भूक में कर रहे ना तो नबा हमें तो इसका मतलब क्या मैं ऐसे बोल सकता हूँ क्या बोलो अगर अबा ने नबा को पे किया मतलब नबा को अबा के पास से मिला एकदम सोपा है के नहीं बताओ तो क्या मैं ऐसे बोल सकता हूँ क्या कि मुझे सामने वाले के पास से मतलब अबा के पास से 6,000 रुपीज आने जो चाहिए थे, उसके उपर मैंने उसको 5% cash discount दिया, मैंने उसको cash discount दिया, मुझे एक बात बोलो, जब भी मैं किसी भी person को cash discount देता हूँ, तो वहाँ पे मेरा फाइदा के नुक्सान, मैं discount दे रहा हूँ न, तो मेरा नुक्सान, discount दे रहा हूँ, इसका मतलब मुझे सामने लेके पास से पैसा कितना आएगा, 5,700 आएगा, ध्यान में आ रहा है क्या, तो अभी ध्यान देना के से करना है समझो, इसका journal entry पहले समझो, फिर लेजर पोस्टिंग कर लेंगे, अभी देखो यार, मुझे सामने लेके पास से ए discount देता हूँ, तो मेरा expenditure, discount मेरा खर्चा है ना, खर्चा मतलब debit, तो यहापे में क्या करूँगा, discount allowed, जब भी आपन discount देते हैं, तो उसको discount allowed बोलते हैं, ठीक है, तो यहापे में क्या करूँगा, discount allowed account debit कर दूँगा, 300, बात समझे कैं नहीं समझे बताओ, और 2, यहापे क्य आएगा बोलो, अबा account, क्योंकि ultimately यह सारा का सारा, giver को आने बता, अबा दे रहे हैं ना, मुझे पैसा, तो credit the giver, तो यहापे आएगा 6000, यह आपको entry समझा के मुझे comment में पक्का बताना, ठीक है, अभी मुझे एक बात बताओ, यहापे हमको अबा का account prepare करना है, बराबर है क्या, तो अबा को यहापे क्या हुआ है मुझे बताओ, credit हुआ है, तो अबा को credit मतलब अबा के credit side में मुझे लिखना है, याद रहेगा पका, तो मैं जाओंगा अबा के credit side में, और अबा के credit side में जाके, यहापे देखो, प्लीज ज्यान देना, अबा को credit क्यो हुआ है, पह यहाँ पे लिखूंगा by cash 5700, देखो न, यहाँ पे 5700 ही तो है my dear, यहाँ पे देखो 5700 ही तो है न वो, समझा, और यहाँ पे लिखूंगा by discount allowed 300, समझ रहे हो क्या, देखो guys, अगर आपको जर्नल करते हैं न, तो जर्नल के मदद से लेजर करना है, बहुत बड़ी बात नहीं ह सिर्फ इतना समझना चीए, जो भी आप account बना रहे हो, अगर उसको debit हुआ है, मतलब आपको उसके debit side में लिखना है, अगर credit हुआ है, इसका मतलब credit side में लिखना है, बस इतना याद रखना, ठीके, बिलकुल टपने गाई, stress में, बहुत आसान है न, चलो, अभी देखो आग आप 거는 accounting कर रहे, बरबर, तो आपन accounting किसके बुक में कर रहे, नभा के बुक में कर रहे, बरबर, अभी देखो आप, नभा received goods written by ABBA, इसका मतलब क्या, थि यहापन नभा ने, नभा मतलब कौन हम, बरबर, नभा मतलब हमने, जो ABBA को, मतलब A को, जो भी goods सेल किये थे, बरबर, तो वो sale में से अभा ने क्या किया कुछ goods को हमको यहाँ पे return किया कुछ goods को उसने हमको क्या क्या बोल return किया अभी थोड़ा सा मुझे बोलोगे पक्का जब भी मैं अभा को sale करता हूँ तो मैं entry क्या करता हूँ रे my dear अभा account debit to तो यहाँ पे अभी sales return हो रहा है sales return मतलब क्या जो भी मैंने goods बेचा था वो goods मुझे वापस आ रहा है तो जब भी मैंने बेचे हुए goods मुझे वापस आएंगे तो मैं क्या करूँगा my dear मैं sales return account को debit कर दूँगा है ना देखो यार एकदम सीधा है जब बेचता हुँ तो sales को credit तो बेचा हुआ जब वापस आएगा तो उतना sales मुझे cancel न को का करने को करना पड़ेगा ना तो sales कर रहा हुँ तो sales को credit sales क्या हुआ वापस आ रहा है तो sales को debit लेकिन जब वापस आता है ना तो उसको sales नहीं बोलते उसको sales return बोलते इसलिए आपे मैंने sales return को debit किया और two मुझे किस के पास से वापस आए अबा के पास से तो अगर मुझे अबा के पास से वापस आए मतलब अबा गीवर है गीवर मतलब credit समझा के बताओ तो देखो sales return का जो entry आएगा ना my dear ये आपका ये वाला आएगा कुन सा वाला आएगा बोलो जल्दी से आपका ये जो नीचे मैंने आपको दिया है ना ये वाला आपका sales return का entry आएगा समझा मैंने जान बुझ कि आपको इससे ये सिख आया ठीक है क्योंकि आपको confusion नहीं होना चाहिए एकदम crystal clear concept होना चाहिए समझ रहे हो तो आपका sales return का जो entry है वो आपका ये वाला आएगा इतना clear है क्या बताओ अभी आप लोग मुझे एक बात बताओ यहाँ पे ABBA ने हमको कितने amount के goods वापस दिये रहे 550 और निचा हैगा 550 बराबर अब आप लोग मुझे comment में बोलो कि आपे ABBA account को क्या हुआ है बताओ credit हुआ है इसका मतलब मुझे ABBA account के credit side में लिखना है ABBA account के का आपे लिखना है credit side में ठीक है तो मुझे एक बात बताओ यहाँ पे sales return का हुआ है बोलो 25 सारी को तो मैं 25 सारी लिखूंगा और ABBA account को credit मतलब ABBA account के credit side में लिखूंगा यहाँ पे by sales return account पास सो पचल समझा क्या बोलो यह entry को चाहिए तो आप यह जो transaction है ना माइडियर यह जो transaction है इसको आप important mark भी कर सकते हो समझा क्या ठीक है और लाश वाला देखो ABBA पेड 1500 सौरी मैं मिस्टेक कितना है हो 1500 मतलब 15 अने कर रहे entries तो नबा के point of view से सोचो आप नबा हो एससे समझ के वापे करो ठीक है तो देखो यहाँ पे मुझे पैसा मिला पैसा मिला मतलब क्या करूंगा cash account यहां में करूंगा पैसा मिला तू में करूंगा माइडियर यहाँ पे किसके पास से मिला बोलो ABBA account समझा के बताओ त आपको पता होगा राइट तो यहाँ पे में लिख दूंगा 1500 इतना clear है इतना समझा के बताओ मुझे ठीक है अभी क्या करना है बात समझ लो अभी बहुत ज़्यादा important में आपसे कुछ बोल रहा हूँ प्लीज जान देना ठीक है देखो यार my dear अगर आपने अभी तक observe किय होगा अभी तक अगर आपने observe किया होगा तो मैंने क्या किया मालूम है क्या यह एक दो तीन चार पाच छे साथ इतना मैंने posting कर दिया बराबर अभी आपको क्या करना है आपको यह देखना है कि आभी कौन से side का total बढ़ा है अभी देखो यार मुझे ऐसा लगता है कि यह ज यह जो आपन balance करते हैं बराबर से equal equal उसको आपन बोलते है balancing of ledger याद रहेगा और मैं क्या करूँगा यह जो 27,000 है इसमें से जो round है इसको minus कर दूँगा और यह minus करने के बाद देखो यार मुझे ultimately जो दोनों साइड है उसका equal ची यह total बराबर तो जो बड़ा total है उसको मैं brought down करूँगा और next month के beginning में इसको मैं brought down कर दूँगा समझा carried down मतलब अगले month में लेके जाओ brought down मतलब पिछले month से ले क्या हो इतना याद रखना ठीक है तो इस प्रकार से यहापे आपको क्या करना था अबा account करना था in the books of नबा समझ रहे हो बताओ ठीक है एक काम कर देगा इस वीडियो बहुत बड़ा ना हो इसलिए मैं क्या कर रहा हूँ आपको एक छोटा सा homework देता हूँ ठीक है जैसे नबा के book में याप आपन ने अबा का account किया ना उसी प्रकार से आप लोग क्या करना घर पे अबा के books of accounts में वहापे आप नबा का account बनाना अबा के book में वहा भी explanation दे दूँगा चलेगा तो वीडियो भी बड़ाने होगा आपका homework भी मिल जाएगा और अगले इसमें आपको इसका answer भी मिल जाएगा ठीक है जो भी आपका illustration number 10 है उसका second part आया पर आपन complete करेंगे तो देखो गाईस last video में आपको बोला था कि वहापे हमने जो भी अबा नाम का बंदा है उसके books of accounts में यहाँ पे अपन नभा नाम का account open करेंगे ठीक है तो जल्दी से आजो गाईस आपकी textbook के page number 101 के उपर सो देखो यहाँ पर उन्होंने क्या दिया सबसे पहले जैसे आपको यह तो पता है कि यह जो problem है इसमें उन्होंने हमको September month के सारे transactions दिये तो सबसे पहले अगर आप यहाँ पर देखोगे कि यहाँ पर अबा ओड नभा रूपीज 22,000 बराबर इसका मतलब मेरे यारो इसका म समेशाद रखना है अपन जिसके भी बुक में वापर accounting करते है वो हम है ऐसा याद रखने का ठीक है तो देखो यार अब भी अपन अबा के बुक में कर रहे ना तो अबा मतलब हमें तो यहाँ पर क्या होगा हमको नभा को पैसा देना है तो अभी आप मुझे एक बात बो ज हमारे बुक में नभा नाम का एक account open करूँगा और यहाँ पर मेरा जो भी नभा है ना दोस्तो वो creditor है क्योंकि मुझे उसको पैसा pay करना बाकी है बराबर तो हमेशा अद रखना creditor का जो भी opening balance होता है वो हमेशा credit balance होता है कुनसा होता है बता हमेशा credit balance होता है ठीक है तो मै क्या करूँगा दोस्तों यहाँ पर credit side में जाओंगा और वहाँ पर में लिख दूँगा buy balance brought down क्या लिखूँगा बोलो buy balance brought down right तो यहाँ पर मुझे आप बता सकते हो कि यहाँ पर हमको कितना पैसा उसको देना बाकी है बोले जादी से मुझे तो यहाँ पर हमको उसको देन बाकी मेरे my dear यहाँ पर देना बाकी है 22,000 समझ रहो तो देखो यहाँ पर मैं लिखूँगा buy balance brought down 22,000 क्लियर है क्या बताओ एकदम आसाने ठीक है चलो आभी देखो आगे क्या बोल रहा है यहाँ पर वो तो आगे उन्हें ने दिया है नबा received 16,000 on account from अबा इसका मतलब क्या रहे बोल सकते हो क्या नबा को मिला नबा को पैसा मिला मतलब हमने पे किया होगा देखो एकदम सोपाई ध्यान दो मैं वापस बोल रहा हूँ हम को ने हम अबा है बरावर तो यहाँ पर हमने क्या किया बताओ नबा को पे किया नबा को receive मतलब हमने पे किया होगा ना ध्यान डेबिट, टू आएगा यहाँ पे cash और bank account, टू क्या आएगा बोलो cash और bank account है ना, तो यहाँ पे हमने कितना पेकिया, उसको बोल सकते हो के मुझे जल्दी से 16,000 पेकिया, तो यहाँ पे आएगा मेरा 16,000 और नीचे आएगा मेरा यहाँ पे 16,000, clear है के बताओ, तो मैं क्या कर में जाके वहाँ पे में लिखूंगा to cash और bank account, कितना बोलो 16,000, इतना याद रखना कि यहाँ पे journal entry के अंदर आगा, यहाँ पे आप observe करोगे, तो नबा को debit हुआ है, इसका मतलब नबा के debit side में वहाँ पे हमको लिखना है, clear है ना बताओ, चलो, अभी next हाँ, तेखो तिसर रुपए के goods purchase किये, हमने क्या के बोलो 5000 रुपए के goods purchase किये, अभी आप लोग मुझे एक बात बताओ, कि जब भी आपन purchase करते बराबर, तो आपन entry क्या करते हैं, इसको आपन entry करते हैं, purchases account debit है ना, तू क्या करेंगे, बोलो नबा account, जो भी person के पास से हमने purchase किया है, तो purchase मत पास से हमने purchase किया है, उसको credit कर देंगे, तो मुझे एक बात बताओ, फिर यहापे हमने कितने amount के purchase किये, बताओ, 5000, तो यहापे मैं लिखूंगा 5000, इतना clear है के बताओ, अभी आप मुझे एक बात बोलो, यहापे नबा को क्या हुआ है, माइडियर, यहापे नबा को credit कि जब भी आप कोई भी transaction का laser posting करते हो, वहापे आपको सबसे पहले date वगेरे लिखना है, उतना याद रखना है, ठीक है सिरिफ, चलो, क्या मैं आगे जा सकता हूँ, बताओ, मुझे comment में पक्का बताओ, ठीक है, चलो, अभी देखो, यहापे 20 तारीका क्या दिया है, अभा कि अपन 6000 पे कर रहे थे, तो वहापे हमको 5% का cash discount मिला, बराबर, अभी आप मुझे एक बात बोलो, कि जब भी मैं सामने वाले person को pay करता हूँ, बराबर, तो मैं pay कर रहा हूँ, मतलब वो receive कर रहा है, यह सोर रो बताओ, अगर मैं नभा को pay कर रहा हूँ, मतलब नभा receive कर है, तो अगर नभा receive कर रहा है, मतलब वहापे नभा जो भी है, receiver हो जाएगा, तो receiver मतलब debit करने का, ध्यान में आ रहा है ना personal account करूँ, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, नभा account debit करूँगा, इतना समझा बताओ, अभी मुझे एक बात बताओ, मुझे नभा को देना कितना था, 6000, तो मैं 6000 का 6000 पूरा debit कर दूँगा, ठीक है, अभी मुझे एक बात बताओ, जब भी मुझे नभा को my dear, यहाँ पे 6000 पे करना था, तो नभा ने मुझे क्या दिया, बोलो 5% cash discount दिया, इसका मतलब क्या, तो इसका मतलब ही होता है, कि जब भी मुझे सामने वाले को 6000 पे करना है, लेकिन सामने वाले ने मुझे अगर 5% cash discount दिया है, इसका मतलब मुझे आपे 300 रुपया का discount मिला, समझा, तो इसका मतलब ही होता है, कि हमने सामने वाले को 6000 minus जो हमको discount मिला वो, इसका मतलब हमने उसको 5700 रुपया pay किया होगा, समझ रहो, तो जितना मैंने pay किया, उसको मैं क्या करूंगा, बताओ, credit करूंगा, क्योंकि उतना पैसा मेरे पास से जाएगा, इतना clear है, और जब भी मुझे discount मिलेगा, तो मुझे discount मिला, मतलब मेरा फाइदा, discount मुझे मिल रहा है, तो मेरा फाइदा, और हमेशा यद रखना, फाइदा मतलब credit, फाइदा बोल रहा हूँ, मैं जान बुझ कि आपको ये general entry होगा, रहे क्यों करके बता रहा हूँ, क्योंकि general entry कर रहा हूँ, तब आपको laser का concept ध्यान में आएगा, ठीक है, तो थोड़ा सा आपका best wrong करने के लिए, मैं जान बुझ के journal entry कर रहा हूँ, फिर अपन laser दिरे दिरे दिरे, असी रिफ रेजर के आपर, उसके उपर आपन बाद में चले जाएंगे, समझ रहो, अब भी आपन journal के मदल से laser करेंगे, और last में फिर आपन laser वापे create कर देंगे, तो देखो यहाँ पर क्या करना है जल्दी से, नबा account debit है, बराबर है ना, तो मैं क्या करूंगा, नबा account के debit side में, 2 क्या देखो, यहाँ पर cash account, और 2 discount received account, ध्यान में आ रहा है क्या, तो cash के सामने cash का figure लिखो, discount के सामने discount का figure लिखो, कितना असान एके नहीं बताओ, ठीक है, चलो, अभी आगे जा रहा हूँ ध्यान देना, अभी 25 का देखो, क्या बोल रहा है, नबा received goods, return by ABBA, अभी देखो, हम को ने, हमेशाद रखो, अपन जिसके भी book में entry कर रहे ना, वो हमें, बराबर, तो ABBA ने return किया, मतलब हमने return किया, बराबर एक है नहीं बताओ, अभी आप मुझे एक बात बताओ दोस्तों, कि अगर हम उसको return कर रहे, सुन मेरी बात, बहुत important है ध्यान देना, अगर दोस्तों, हम अगर नबा को वहाँ पे return कर रहे है, इसका मतलब हमारा वो purchase return है ना, सिधी बात है ने यार, जब भी मैं सामने वाले person को अगर return कर रहा हूँ, मतलब वो मैंने अल्रेडी purchase किया होगा, कभी न कभी तभी मैं return करूंगा ना, तो याद रखना, ये मेरा purchase return है, ये मेरा क्या है बताओ, purchase return है, समझा, अभी आप मुझे एक बात बताओ, कि जब भी मैंने नबा के पास से purchase किया होगा, बराबर, तो वहाँ पे मैंने entry क्या होगा, तो वहाँ पे मैंने entry क्या होगा, purchases account debit, to वहाँ पे मैंने किया होगा, नबा account, बस सही क्या गलत है बता जब भी आप purchase करते हो, तो purchase को debit करोगे, लेकिन जब भी आपका purchase return होगा, तो आप वापे क्या करोगे, आपने जो भी purchase किया था, उसको credit करोगे, और नवा को debit करोगे, समझा, purchase return के case में purchase का ultra entry करना, ठीके, तो यहाँ पे में entry करूँगा, फिर माइडियर, नवा account debit, तू पर्चेस रिटर्न अकाउंट च्षा nama आकाउंटCLAajo क्या करूंगा बताओ पर्चेस रिटर्न अकाउंट यहाँ आपे मैं एंट्री कर दूँगा समझ रहे कि बहुत आज़ाने ठुर्स है ठीक है चिरिफ याद रखना पर्चेस रिटर्न के डाइंपर उल्टा एंट्री करोगे तो आपे return बस लिख देना ठीक है क्योंकि वह आपे purchase return है अभी देखो तो इसका figure कितना है मुझे बताओ 550 कितना है देखो यहापे जल्दी से 550 है ना तो मैं यहापे लिख दूँगा 550 and 550 इतना समझा बताओ अभी मुझे एक बात बताओ यहापे नबा अकाउंट के debit side में लिखना है लेकिन date देखना पहले 25 है वराबर है ना तो मैं जाओंगा नबा अकाउंट में यहापे जाओंगा 25 लिखूंगा और यहापे में लिखूंगा देखो नबा अकाउंट debit to purchase return तो नबा अकाउंट के debit side में क्या लिखना है to purchase return कितना बोल जल्दी से, लास्ट वाला टांदेक्षन देखो, अबा पेड 1560 नबा, मतलब यहापे हमने नबा को पे किया, तो जब भी अपन नबा को पे करेंगे, तो नबा रिसीव करेगा, तो जो भी रिसीव करते हैं, उसको डेबिट करो, तो एंट्री क्या करोगे, आप बताओ 1500, तो यहापे मैं लिखूंगा, फिर 1500 and 1500, समाज़ रहा आप मेरी बात को, राइट, अबे मुझे एक बात बताओ, यहापे कहाँ पे लिखोगे, बताओ, कमेंट सेक्शन में बताओ, नबा अकॉंट को डेबिट, मतलब नबा अकॉंट के डेबिट साइड में, एकदम लिखूंगा, और नबा अकॉंट के डेबिट साइड में लिखूंगा, टू कैश अकॉंट, क्या लिखूंगा, बोले यहापे जल्दी से टू कैश अकॉंट लिख दूँगा, समझा क्या, अभी आपने यह सारा का सारा पोस्टिंग कर दिया, ठीके, अभी प्लीज जान द इतना याद रखना, ठीके, अभी एक बात समझ लेना, यहापे हमको नबा को शुरुवात में देना था, इसलिए नबा हमारा क्रेडिटर था बराबर, तो हमेशा रखना माई डियर, अगर क्रेडिटर होगा ना तो उसका हमेशा क्रेडिट बैलन्स होता है, ठीके, तो क्र मतलब क्या, कि हमारा क्रेडिट साइड का टोटल यह बढ़ा होगा, क्रेडिट बैलन्स मतलब क्या, हमारा जो राइट साइड, क्रेडिट साइड उसका टोटल हमाशा बढ़ा होगा, इतना याद रखना, ठीक है, अभी देखो, तो मैं क्या करूँगा, मालूमें क्या, सब यहाँ पे मेरा 30 तारीक को आएगा 2 balance carried down 2950 समझा क्या और यह जो भी 2950 नहीं है यह है मेरा closing balance यह मेरा क्लोजिंग बैलन्स यह मेरा closing balance समझा तो हमेशा रखना यहाँ पे closing balance मेरा carried down होगा और सप्टेबर के आगे कौन सा मनत आता है वो लो October तो यहाँ पे होगा buy balance brought down 2950 समझा के बताओ तो इतना आसान concept आई है आपको अगर कुछ चीज़ों में doubt रहेगा तो आप बिंदास मुझे comment कर सकते हो को issue नहीं है और अगर आपको एक खादा concept अगर ऐसा लगा कि वापस देखने है तो आप वीडियो को rewind करके वापस एक बार देख सकते हो ठीक है so I hope guys आपको य illustration number जो 10 था यह आपको समझाओगा जानबुच के मैं दो parts में इसको divide किया क्योंकि यह जो question है यह थोड़ा सा बड़ा question है तो वीडियो ज्यादा बड़ा ना इसले में दो parts में इसको आपको बता दिया ठीक है so आज के वीडियो में यहाँ पे आपन ने illustration number जो 10 था जो आपक जो भी मेरा lecture हुगा तो next lecture में यहाँ पे मैं आपको जो balancing of real account आप भी आपन जो भी कर रहे थे ना वो balancing of personal account था तो next video में आपको क्या करूँगा जो balancing of real account है वो आपको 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 करवा दूगा ठीक है so जल्दी से आजाओ गाईस आपके textbook के page number 102 के उपर अभी देखो या यहाँ पे उन्होंने हमको दिया balancing of real account सबसे पहले आप यह बात समझ लो कि real account मतलब यहाँ पे वो बात कर रहे है assets के बारे में real account मतलब क्या बोलो यहाँ पे वो बात कर रहे है assets के बारे में ठीक है अभी हमेशे रखना कि जब भी मैं आपके साथ assets की बात करूँगा ना तो asset का मतलब हमेशा रमेशा हमारा debit balance रहेगा क्या रहेगा बोलो asset को हमेशा कुन सा balance रहता है बोलो debit balance रहता है इतना हमेशा अंदरको ठीक है और debit balance का मतलब क्या तो ध्यान दो देखो यार जब भी आपन कोई भी account प्रिपेर करते बराबर जैसे यहाँपे अपन अगर real account की ब बेलेंस रहेगा बरब़न, अब इतना रखो indubit balance का मतलब मेरा जो भी account है ना, तो account का हमेशा जो debit side है जो मेरा debit side है वो हमेशा मेरे credit side से क्या रहेँगा, बढ़ा रहेगा, ठीक है, मतलब debit side का जो total है वो हमेशा credit side के total से जादा रहेगा, तो हमेशा रखना कि जब भी मैं debit balance बोलता हूँ न तो debit balance का जो balancing figure आता है, वो हमेशा credit side में आता है, यह कैसा होता है, क्या होता है मैं आपको पूरा का पूरा explain कर दूँगा सिर्फ आप भी के लिए इतना याद रखना कि asset को अमेशा debit balance होता है ठीक है, अभी अपन क्या करते दोस्तो, जो illustration number 11 उन्हें आपको दिया है जो real account है, उसके उपर यहापर उन्हें ने हमको दिया है, तो वो अपन यहापर फटा करके देख लेते, अभी देखो, यहापर उन्हें सारे के सारे transactions यहापर उन्हें ने हमको दे दिये, ठीक है, अभी देखो first of March को यहापर उन्हें ने हमको cash का balance दिये, अभी ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूँ, देखो गाइस इतना याद रखना कि जब भी आपको कोई भी journal entry करना होता है ना, तो यह मेरा cash का opening balance है और opening balance मतलब कोई भी transaction होता नहीं है याद रहेगा पका, तो मैंने आपको क्या बोला, कि cash का opening balance है transaction नहीं है, और journal entry अगर हमेशा transaction का होता है, तो इसका मतलब यह जो भी मेरा cash balance है, इसका कोई भी journal entry आएगा कि बताओ, नहीं इसका कोई भी journal entry आएगा नहीं, इतना आपको समझा, अभी second, अगर आप यहाँ पे देखोगे, तो उन्होंने मुझे cash account भी open करने के लिए बोला है, तो मैं क्या करूंगा बताओ, यहाँ पे cash account को open कर दूंगा ठीक है, format, format सारा same है जैसे आपका personal account का जो ledger का format था, date, particulars journal, folio, amount, वही आपका same to same format का आपे रहेगा बताओ, जैसे मुझे real account के case में भी रहेगा, अभी यहाँ पे उन्होंने cash का opening balance दिया था, बरावर opening balance मतलब क्या, March मन के शुरुवात में, वहाँ पे मेरे पास 10,000 रुपया का cash था, और मैंने आपको क्या बोला, कि cash ही asset है और asset का हमेशा debit balance होगा तो हमेशा रखना, जब भी मैं आपके साथ opening balance की बात करता हो तो वह case में अगर debit balance होगा तो हमेशा का आपे होगा बोलो, यहाँ पे debit side में होगा, two balance brought down, brought down मतलब क्या कि जो भी February के end का cash है, वो मैंने March month में वहाँ पे ले के आया, ठीक है तो यह कितना आएगा बोलो, 10,000 आएगा समझा आपको, opening cash का balance कैसे लिखने आपको ध्यान में है, two balance brought down करने का और वहाँ पे लिख देने का ठीक है, चलो next अभी देखो, brought goods for 2000 पास्तो, इसका मतलब क्या रहे, बताओ कि हमने 2500 रूपया के जो भी goods है, वो हमने purchase किये, और हमने इसका जो भी payment है, हमने cash payment कर दिया बराबर, अभी सबसे पहले आपन क्या करेंगे, इसका journal entry करेंगे, तो journal entry के आएगा, बताओ, purchase किया मतलब खर्चा, है ना, तो खर्चा मतलब debit, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, बताओ purchase अस account को debit कर दूँगा, क्योंकि हो मेरा expenditure है, और मेरे पास से cash जाएगा, तो cash जाएगा, मतलब आपे मैं उसको credit कर दूँगा, ध्यान में credit side में लिखना पड़ेगा, ध्यान में क्या, तो cash account के credit side में क्या लिखूँगा, बोलो, buy purchases account, तो मैं जाएगा, cash account के credit में, सबसे पहले date लिख दूँगा, और वहाँ पे लिखूँगा, buy purchases और figure वहाँ पे लिख दूँगा, clear है क्या बताओ, एकदम received from, मतलब, obviously हमको cash आया होगा, ठीके, तो जब भी हमको पैसा आएगा, तो cash हमारा real account है, real account का rule क्या है, बताओ, debit what comes in, तो हमारे पास cash आएगा, तो मैं क्या करूँगा, my dear, जो भी मेरे पास आ रहा है, cash आ रहा है, उसको debit करूँगा, और जिसने भी मुझे यहापे cash को pay किया, उसको में credit कर दूँगा, क्योंकि सुधिर यह giver है, तो giver को credit समझा, अभी यह मेरा क्या हो गया, बोle journal entry हो गया, अब इसके narration लिख दो, आप narration क्या एगा, बोle being amount received from सुधिर, ठीक है, अभी मुझे एक बात बताओ, यहापे cash को क्या हुआ है, debit हुआ है, बराबर, तो मैं क्या करूँगा, cash account के debit side में जाओंगा, और वहाँ पर मैं लिखूँगा, to सुधिर, देखो न, क्योंकि cash account debit to सुधिर हुआ है, इसका मतलब cash account के debit में मुझे लिखना है, to सुधिर account, ठीक है, और date यहापे में लिख दूँगा, उसका figure जो भी यह भी में आपे लिख दूँगा, clear है क्या बताओ, comment section में पक्का बताओ, यहाँ तक आपको टकाट टक समझा, क्या नहीं समझा, ठीक है, चलो अभी मैं आगे ज़रा हूँ ध्यान देना, आगे उन्हें नहीं बोला है, paid to मादूरी, कभी 10 March को, बराबर, अभी मुझे एक बात बताओ, जब भी आप मादूरी को pay करोगे, बराबर, तो वहाँ पे मादूरी receiver होगा, आप मादूरी को pay कर रहे हो, मतलब मादूरी ले रही है पैसा, याद रखना, जब भी आप किसी को भी pay करते हो, तो जो receiver होता है, उसको आपन debit करेंगे, और हमारे पास से, हम पे कर रहे हैं, मतलब हमारे आपको वहाँ पे laser posting करना बहुत बड़ी बात नहीं है, ठीक है, आगे देखो 12 नरीको, cash sales, अभी cash sales का मतलब क्या बोलो, हमने sale किया, और वहाँ पे हमको cash मिला, तो cash आया के नहीं है, बताओ, आया, तो इतना मुझे बताओ कि जब भी cash आयेगा, तो cash asset है, cash asset आ रहा है, तो मैं क्या करूँगा, debit करूँगा, और जब भी मैं sale करता हूँ, तो sales मेरा income है, income को credit, तो entry क्या हैगा, बताओ, cash account debit to sales account, cash account debit to sales account, figure कितना हैगा, बोलो, 7,000, तो आपे में लिख दूँगा, cash account debit to sales account, तारीक के वापे, date के वापे date लिख देना, और figure वापे आप लिख देना, और narration क्या लिखोगे, बोलो, being amount received for sales, वापे आप क्या लिख सकते हैं, बोलो, being amount received for cash sales, आप वापे लिख सकते हैं, ठीक है, चलो, लास्ट वाला देखो जल्दी से, rent paid, 3, 3,500, बाराबर, अभी मुझे एक बात बतला, आपने rent pay किया, बाराबर, जब भी आप rent के लिए वापे payment करोगे, तो rent आपका खर्चा है, खर्चे को क्या करने का, debit करने का, तो देखो, यहापे में rent account को debit करूँगा, और जब भी मेरा rent खर्चा है, मतलब मेरे पास cash जाएग तो मैं आपे cash account को क्या कर दूँगा, बोलो, credit कर दूँगा, समझा क्या, और इसका posting अगर मुझे करना है, तो अगर आप देखो, यहापे cash को credit हुआ है, मतलब में जाओंगा cash account में, और cash account की credit side में, आपे में rent लिख दूँगा, 3,500, इतना समझा के बताओ, ठीके, अभी द हम लिखे थे, बराबर, और cash account की credit में, यह 3 item लिखे, अभी मैंने आपको क्या बोला, कि जब भी मैं वहाँ पे asset का कोई भी account बना हुआ, तो वहाँ पे आमेशा debit balance होगा, हमेशा रखो my dear, जब भी आप opening balance लिखते होना asset का, तो वह आमेशा debit side में लिखते हो, और जब भी closing balance आता asset का, तो हमेशा credit side में लिखते हो, कि इतना याद रखना, ठीक है, दूसरी बात, जब भी आप वहाँ पे asset का, वहाँ पे आप balancing करोगे, तो asset का debit balance होगा, और debit balance मतलब हमेशा आपका debit side बढ़ा होगा, हमेशा कुन side बढ़ा होगा, debit side, तो जब भी आप asset का, वहाँ पे balancing करोगे, तो वहाँ पे आप हमेशा debit side का total लेना 20,000 आया, देखो यही total में क्या करूँगा, यहाँ पे लिख दूँगा, और फिर में क्या करूँगा, यह total में से यहाँ पे जितने भी items मैंने लिखे, यह minus करूँगा, और balancing figure यहाँ पे में लिख दूँगा, समझा, और हमे पिर जो भी मेरा closing balance है, उसको मैं next month में वहाँ पे carried down या carried forward कर दूँगा, तो यहाँ पे मैंने 12,000 रुपया carried down कर दिया, और next month में क्या होगा, बोले यहाँ पे फिर वो balance को मैं वापस brought down कर दूँगा, first of April को, समझा के बताओ, एकदम सोपा है, जैसे personal account काता ना, वैसा ही है इतना याद रखो, personal account में बस data रहेगा, तो asset मतलब debit balance, personal account में creator रहेगा, तो वहाँ पे creator मतलब liability, तो credit balance, और जब भी आप real account की बात करते हैं, real account मतलब asset के related, और asset को हमेशा कौन सा balance रहेगा, बोलो debit balance रहेगा, clear है के बताओ, right, तो आज के लिए बस यहाँ पे ही guys मैं रुख जो भी मैं next lecture होगा, lecture number 84 होगा, right, तो वो वीडियो में फिर वहाँ पे मैं आपको जो nominal account का balancing है, वो कैसे कर रहे हैं, वो सिखा दूँगा, ठीक है, यहाँ पे आपन एक अगला concept देखेंगे, जिसका नाम है balancing of nominal account, कौन सा है बलो जदिस है, balancing of nominal account, सबसे पहले एक बात याद कि जब भी मैं आपके साथ यहाँ पे nominal account के बारे में बात करूंगा ना, तो nominal account मतलब ऐसे account होते हैं, जो हमारे expenses या income या losses या gains के बारे में बात करेगे, इतना याद रहेगा बताओ, nominal account मतलब क्या बोलने जल्दी से, expenses, income, losses and gains, ठीक है, यह सारे के सारे चीजों के साथ जो भ जब भी अपन real account की बात करेंगे, तो real account के case में वहाँ पे हमेशा आपका asset होगा, और asset को हमेशा debit balance होगा, मतलब real account को हमेशा debit balance आएगा, ऐसे मैं आपको करके lecture में बूला था, यह सुर्णो, तो आज का जो भी अपन nominal account का concept पढ़ रहे ना, तो यह जो nominal account का जब भी आप balancing करोगे ledger का, तो वो time पे आपके nominal account को maybe debit balance भी हो सकता है, और maybe credit balance भी हो सकता है, मतलब जब भी अपन वहाँ पे ledger को close करेंगे ना, तो वहाँ पे आपका debit balance भी आ सकता है, और साथ साथ में आपका credit balance भी आ सकता है, यह इतना याद रखना है, ठीक है, आगे देखो क्या दिया है, यहाँ पे, at the end of the accounting year, तो इतना याद रखना है कि जब भी अपना accounting year खतम हो जाएगा ना, तो जो भी मेरे nominal account के closing balances रहेंगे, यह closing balances आइदर आपके trading account, यह आपन जब भी final accounts आपके तो वहाँ पे मैं आपको सिखा दूँगा, trading account क्या होता है, profit and loss account क्या होता है, balance sheet क्या होता है, यह आपन सब कुस देखने वाले, सिर्फ इतना याद रखना आप भी के लिए, कि जो भी मेरे nominal account के closing balances है, वो closing balances रेक्तर में trading account को transfer करूँगा, या में transfer करूँगा profit and loss account को इतना clear रेके बताओ, ठीक है, तो I hope आपको जो भी nominal account का balancing होता है, वो nominal account का है, वो आपको समझ गया होगा, अब यापन उसका balancing वगड़े case से करना है, वो देख लेंगे, देखो guys, आप personal account का balancing करो, या आप वहाँ पे real account का balancing करो, या वहाँ पे nominal account का balancing करो, ठीक है, जो भी balancing कर होगा, बोलो, same to same होगा, इतना याद रखना, ठीक है, अभी देखो, तो यहाँ पर illustration number 12, आपन यहाँ पर solve करेंगे, तो check करो, यहाँ पर देखो क्या दिया है, सबसे पहले अगर आप यहाँ पर देखोगे, तो उन्हानी यापर हमको February जो मन्त है, तो February मन्त के यहाँ उन् expenses या losses के बारे में बात करेंगे न, तो यह expense या losses को हमेशा कुन सा balance रहेगा, बताओ, debit balance रहेगा, हमेशा कुन सा balance रहेगा, बोलो, debit balance रहेगा, और जब भी मैं आपके साथ gains या मैं आपके साथ income के बारे में बात करूंगा न, तो इसको हमेशा credit balance होगा, हमेशा कुन सा होग बोलो, cradle balance होगा, समझा, अभी मुझे एक बात बताओ, यहाँ पे उनने हमको salaries account दिया है, यह सोर नो, तो मुझे जल्दी से बताओ, कि अगर उनने यहाँ पे हमको salary account दिया है, मतलब salary हमारा expenditure है कै नहीं बताओ, हाँ जी salary हमारा expenditure है, बराबर, तो आपको इतना याद रखना है कि salary हमारा expenditure है, और expenses, मतलब मेरा कौन सा balance रहेगा, मुझे बता सकते हो जल्दी से, debit balance होगा, समझा, इसी reason के वज़े से, वहाँ पे उनने हमको salary है, उसका debit balance है, आपे दे दी है, ठीक है, तो अभी अपन क्या करेंगे, प्लीज अच्छे से जान देना, तो यहाँ पे उनने ह 31st March का salary account है, यहाँ पे उनने हमको prepare करने के लिए बोला है, nominal account मतलब क्या, तो nominal account में वहाँ पे मुझे आइदर income का laser बनाना पड़ेगा, यहाँ मुझे expenditure का laser बनाना पड़ेगा, यहाँ मुझे losses का laser बनाना पड़ेगा, यहाँ मुझे gains का laser बनाना पड़ेगा, समझा, तो य पर्टिकुलर, जर्नल, फोलियो, आमाउंट, सेम, डेबिट साइड में, सेम, क्रेडिट साइड में, ठीक है, अभी यहापे उन्हें ने हमको सैलरी अकाउंट का ओपनिंग बैलनस दिया है, जो डेबिट बैलनस है, बराबत, तो मैं का करूंगा, मैं जाओंगा, डेट वाले लिख देने का, टू बैलनस ब्रोट डाउन, क्या लिखने का बताउ जल्दी से, टू बैलनस ब्रोट डाउन, ऐसे लिख देने का, समझा कै आपको, तो अगर आप यहापे देखोगे गाईस, तो यहापे उन्होंने आपको ओपनिंग का कितना बैलनस दिया है, बताओ, 30,000 दिया है समझा तो इसलिए आपे मैं क्या करूंगा 30,000 अमाउंट लिख दों का जान में आ रहा है देखो गाइज अगर आपने थोड़ा साथ धीर अगर डिटेल में देखा होगा तो वहाँ पर आपको दिखेगा कि उन्होंने क्या किया है हमको यहाँ पर फरवरी मंद का तो दोनों मंस का एक साथ यहाँ पर आपको अपाउंटिंग करना है ठीक है देखो तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने उप्निंग बैलेंस तो लिख दिया यह सोर नो अभी सेकेंड देखो यहाँ पर क्या बूल रहा है प्लीज अच्छे से कॉंसेंट्रेट करना चलो तो देखो आप वहाँ पे चेक से पेमेंट कर रहे हो इसका मतलब वहाँ पर आपके पास से जो भी पیणचर जाएगा वह आपके बैंक अकाउंट से जाएगा रहा का से जाएगा माइडियर यहाँ पर 5th of February न तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर जाओंगा 5th of February को और यहाँ पर मैं लिखूंगा क्या लिखूंगा बताओ तो salary मेरा expenditure है मतलब मैं क्या करूँगा salary account debit to मेरे पास से पैसा जा रहा है तो bank में से जाएगा तो 2 मैं क्या क्या कर दूँगा बुलो तो यह journal entry को है अगर आप देखोगे तो यहाँ पर salary account को क्या हुआ है बताओ my dear friends debit हुआ है मतलब में क्या करूँगा मेरा जो भी salary account है तो salary account के debit side में जाके में लिखूंगा to bank account date लिख देना पाच फरवरी यहाँ पर आपने पेकिया और amount कितना पेकिया आपने 5000 तो यहाँ आपे में 5000 लिख दूँगा समझा अभी देखो यारा आगर आप question में देखोगे ना तो यहाँ पर उन्हें ने February मन के सिर्फ दो transactions दिए बराबर एक नहीं बताओ तो हमेशाद रखना कि अपन जब भी month end होगा ना तो आपन laser को close कर देंगे तो यहाँ पर देखो जल्दी से फिर मैंने debit side में यह लिखा हुआ है 30,000 और 5000, 35,000 तो यही total में आपे 35,000 लिख दूँगा यही total कहाँ पर जाएगा बताओ यहाँ पर जाएगा बराबर है ना और फिर आप क्या करोगे यह जो यहाँ पर है credit side में वाप उसका balancing bigger लिख दोगे समझा और यहाँ पर आप बैल 2019 बोले मतलब लीपियर नहीं है तो मैं क्या करूँगा 28 February को यहाँ पर लिखोंगा buy balance carried down समझा क्या और यह कितना आएगा बोलो मेरा 35,000 आ जाएगा clear ने क्या बताओ ठीक है एक बात हमेशा अधरव को जैसे मैं आपको कल real account के case में बोला था के नहीं बोलो कि real account मतलब generally asset के related होता है और asset को हमेशा debit balance होता है बराबर एक है नहीं उसी प्रकार से my dear friends जब भी मैं आपके साथ nominal account की बात करूँगा किस की बात करूँगा nominal account की बात करूँगा तो nominal account में मेरे जो expenses and losses होते है ना इसको हमेशा कुन सा balance रहेगा बोलो debit balance ही रहेगा और अगर मान लो for example यहाप अगर आपन income या gain की बात कर रहे तो उसको हमेशा फिर credit balance होगा इतना हमेशा रखना ठीक है अब देखो मैं क्या बोल रहा हो please बात को समझ दो यहापे जो आपका salary वराबर salary आपका expenditure है क्या नहीं है expenditure है ठीक है तो expenditure को हमेशा debit balance होगा तो हमेशा रखो कि यहापे अगर आप देखोगे तो debit balance मतलब क्या मेरा debit side जो भी हमेशा मेरा credit side से बढ़ा होगा तो इसके वज़े से दोस्तों वहापे जो मेरा balancing figure होगा वो balancing figure को मैं लिखूंगा credit side में समझा के बताओ ठीक है अब देखो तो salary end का जो भी मैरा closing balance है बराबर यह closing balance को मैं क्या करूंगा my dear friends तो मैं लेके जाओंगा next month में मतलब March month में ठीक है तो पिछले month का जब भी अपन balance next month में लेके आते तो उसको अपन बोलते brought down करना क्या बोलते बताओ brought down करना तो यहापे मैं क्या करूंगा बताओ लिकूंगा to balance brought down क्या लिकूंगा बताओ to balance brought down और कितना लिकूंगा बताओ 35,000 है यह जो closing या ना my dear friends यही मैंने यहां पर opening में लिख दिया द्यान मैं आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ और आगे देखो अभी उन्हें क्या दिया है 5th of March को paid salaries 3000 इसका मतलब क्यारे बताओ हमने during the month या 5th of March को यहां पर हमने क्या क्या बोलो salary को pay किया लेकिन यहां पर कुछ नह salary पे कर रहे हो ना, salary आप पर expenditure है तो entry क्या करोगे वहाँ पर आप? वहाँ आप entry करोगे salary account debit to यहाँ पर आप करोगे cash account बरावरे क्या तो मुझे एक बात बताओ, यहाँ पर आपने कितना salary पे क्या बोलो 3000 तो में क्या करोओंगा? salary account के debit में जाओंगा? यहाँ पर debit side में और वहाँ पे लिखूंगा to cash account समझा के बताओं और यह करने इक बात यहाँ पे हमारा March month के सारे transactions खतम हो गए तो मैं क्या करूंगा फिर मेरा जो salary debit balance रहेगा याद रखना salary expenditure है मतलब debit balance तो क्या करने का सुनो तो मैं क्या करूंगा यह जो 35,000 प्रस 3,000 है मतलब 38,000 इसका मैं यहाँ पे total ले लूँगा यही total में right side में मतलब trade side में लिख दूँगा और मैं क्या करूंगा यहाँ पे लिखूंगा balancing figure बराबन अभी थोड़ा सा ज्याद देना देखो मैंने आपको यहाँ पे क्या बोला थारे कि जो भी हमारे nominal account के closing balances होते बराबर है क्या तो वो हमेशा कहाँ पे जाते बोलो trading account या profit and loss account में जाते इतना याद रखना ठीक है अभी देखो my dear friends कि जो भी salary है न salary यह salary हमारा indirect expenditure है salary हमारा क्या है बताओ जल्दी से आप है indirect expenditure है आगे जाके आपन यह देखने वाले दो प्रकार के expenditure होते हैं पहला होता है direct expenditure दूसरा होता है indirect expenditure क्या बोल रहा हूँ चाहिए तो मैं आपको लिख के बता सकता हूँ ठीक है मैं expenditure होता है और second जो भी है वो मेरा होता है indirect expenditure second कौन सा होता है बोलो indirect expenditure ठीक है तो इतना याद रखना कि जो भी मेरे direct expenditure होते है यह direct expenditure मेरे जाते है trading account में का पे जाते है बोलो trading account के debit में जाते है और जो मेरे indirect expenditure होते है यह मेरे जाते है profit and loss account के debit में का पे जाते है बोलो profit and loss के debit में जितना बोल रहों बस उतना सुनने की कोशिश को आपको हरे चीश समझ में आ जाएगा ठीक है और यह trading account क्या होता है profit and loss क्या होता है यह आपको मैं कहां पर पढ़ाओंगा तो यह आपको मैं पूरा का पूरा पढ़ा दूँगा अपने final accounts वाले chapter में जो आपका है final accounts of sole proprietorship वहा ना याद रखना माइडियर कि जब भी आप 31st March या जब भी आप मार्श मंद का close करते होना जब भी आप मार्श मंद के end का करते होना तो वहाँ पे हमेशा फिर जो भी closing balance होता है वो आपका either profit and loss account को जाएगा या आपका trading account को जाएगा ठीक है आपके वन में ऐसा सकता है सर य या आपने बाई P&A लिखा ऐसा कि उसर तो ध्यान दो देखो यार अपन ना 31st March जो भी होता है न तो 31st March को वहाँ पे हमारा जो accounting year होता है वो हमारा खतम हो जाता है बराबर इसका मतलब जब भी हमारा accounting year खतम होगा तो हम क्या करेंगे उस साल के जो भी transactions है न वो transaction के बाद म इसलिए हमेशाद दखो कि March end का जो भी आपका अगर expenditure का या losses का या income का या gain का मतलब nominal account का कोई भी balance होगा तो वो buy balance carried down होगा क्या बताओ नहीं होगा वो क्या होगा आइदर वो जाएगा profit and loss account को या वो जाएगा trading account को तो यहाँ पे profit and loss को क्यों मैंने किया क्योंकि मेरा जो salary अगरी नम आइडियर यह मेरा indirect expenditure है और indirect expenditure मतलब profit and loss account इतना याद रहेगा कि बताओ राइट तो जब भी आप nominal account का करते हो और अगर आप वहाँ पे March मत कर रहे हो तो यह जो आपका point है ना यह आपका point सबसे ज़्यादा क्या है बुले आपे important है बस इतना याद रखना ठीक ह I hope आपको मैंने ये वीडियो के अंदर जितना भी पड़ है आपको एकदम टकाटक समझा हो गए ना मुझे comment में पका बता ना कि आज का मैंने आपको जितना भी सिखा है आपको एकदम भारी समझा क्या उसमें कुछ doubt है ओके इस lecture में मैं आपके textbook का जो page number 105 ए 104 पे आपे activities व आना कि आपको मैं घरवा के देदूंगा ठीक है तो मैं क्या करो अब भी वीडियो नंबर जो आपने ये 85 राइट तो ये वीडियो में मैं आपके textbook का जो page number 105 है राइट तो इसके उपर अगर आप देखोगे तो वहाँ पे concept है जिसका नामे preparation of trial balance रही तो मैंने आपको जब भी अपन accounting करते है तो वहाँ पर हमको एक process follow करना पड़ता है जिसमें सबसे पहला मेरा होता है वहाँ पे business transaction जिसमें सबसे पहला मेरा क्या होता है वोनो आपे business transaction होता है बराबर फिर business transaction के बाद वहाँ पे मेरा होता है journal entry business transaction के बाद क्या होता है वोनो मेरा journal entry होता है फिर journal entry क के बाद वहापे मेरा लीजर होता है लीजर के बाद वहापे मेरा ट्रायल वैलन्स होता है और ट्रायल वैलन्स के बाद मेरे जो भी फाइनशियल स्टेटमेंट या मेरा जो भी फाइनल अकाउंट से जिसके अंदर मेरा सबसे पहले यहापे ट्रेडिंग अकाउंट आता है से लेजर वाले आपने देख लिए ठीक है तो आज आपन क्या करेंगे जो आपका नेक्स्ट वाला पाट है आपका जो भी टेक्सबूक के उसमें उन्हों ने यह ट्रायल वैलेंस का इसा सेपरेट कोई चैप्टर नहीं दिया है लेकिन लेजर के चैप्टर के अंदर ही उन्हों क्या दिये? बताओ, प्रिप्रेशन ऋफ्रायल वैलेंस के फेहले, वहांपे आपन क्या करते है एकजर्टि ट्रायल वैलेंस होता क्या है यह अमझा रहा चेक कर लेते हैं तो देखाँ यह पे क्या दिया है इन्होंपने हम को दी ८ाईडियर प्लीज अच्छे से ज्यान देना पूरा concentrate करना तो यहां पूरे ने एमको दिया है Trial balance is a abstract or list of all ledger accounts देखो यह एकदम सोपा है मुझे एक बात बताओ आपने अभी तक जितने भी transactions की होंगे बराबर तो वो सारे transactions का आप क्या करोगे वापे एक separate ledger account open करोगे आप क्या करोगे बहुत सारे accounts बना होगे तो वो trial balance क्या बुलना देखो कि trial balance क्या होता है कैसा statement होता है जिसके अंदर क्या करेंगे अपन जितने भी हमने ledger accounts बना है न यह सारे के सारे ledger account का जो balance होता है आपने देखा ना बलाश लेक्चर में salaries account का जो आपका वाँ पे debit balance है तो वह से अपन क्या करेंगे हर एक account के closing balances निकालेंगे और closing balances को एक statement में एक जगा पे वाँ पे लिखेंगे ठीक है देखो जो भी आपने trial balance होता है न यह trial balance हमेशा specific date पे होता है और usually जो भी trial balance बना जाता है तो यह बना जाता है 31st of March को कब बना जाता है बोलो year in को भी आप बोल सकते हो या 31st March को भी बोल सकते हो देखो तो क्या बोल रहे है आपे हो showing debit and credit balances of all the lagers account तो अभी इसका मतलब क्या समझो देखो दोस्तो आपको ने बोला के ने बोला बोलो जैसे कि for example अगर मालो में किसी भी asset का account अगर बनाता हो या किसी भी में asset का ledger बनाता हो बराबर तो asset को हमेशा कुन सा closing balance रहेगा बोलो debit balance से closing balance रहेगा बराबर एक है नहीं अगर मैं समझो for example liability की बात करता हो ठीक है तो liability को हमेशा हमेशा कुन सा closing balance रहेता है बोलो credit closing balance रहेता है राइट जैसे अपने last lecture में देखा वहाँ पर हमारे जो expenses and losses है इनके हमेशा closing balances होंगे वो कौन से हैंगे बताओ debit balances से closing balances आएगे समझा और जो भी मेरा income और gain है ये सारे के सारे का मेरा closing balance आएगा ये मेरा हमेशा कौन action का आप अरे account का laser बनाओगे बराबर वो एक तो आपका asset होगा वो जो भी आप laser बना रहे हो वो एक तो आपका asset होगा या आपका वो liability होगा या आपका expense and loss होगा या आपका income and gain होगा या maximum क्या हो सकता है बोलो वो capital हो सकता है बराबर एक capital को वह हमेशा credit balance होता है, कौन सा होता है closing हमेशा credit balance होता है, समझा क्या, तो इसका मतलब आपके पाच category में से ये कोई तो भी category रहेगा न, ध्यान में आ रहा है क्या, तो इसका मतलब आप जितने भी ledgers बनाओगे, उसका जो closing balance रहेगा, वो आपका आइदर debit balance रहेगा, या वो सकता है, या वो आपका credit balance हो सकता है, इतना आपको याद रहेगा पका, आगे देखो क्या बोल रहे है, usually trial balance is prepared at the end of the financial year, मैं आपको बोला तो सही, कि trial balance आपन जनरली कब बनाते बोलो, 31st of March, मतलब कब बनाते बोलो, end of the financial year तो बना रहे न, ध्यान में आ रहा है क्या, आगे द जनरली क्या होता है, मालो में क्या, कि जो भी बड़े बड़े companies होती है, जैसे मालो कि विप्रो company है, या हिंदूस सान लीवर है, Reliance company, Tata company है, तो उनको क्या करना पड़ता है, quarterly, मतलब हर तीन मेने बाद उनको उनको जो भी financial statement है, उसका reporting उनको registrar of company, मतलब ROC जो भी होता है, उनको वहाँ पर filing करना पड़ता है, तो इसलिए जो बड़े-बड़े business होते company वगेरे, अगर उनको लगता है, तो वहाँ पर थ्री मन्स बाद भी बना सकते हैं, तो यहाँ पर उन्होंने बोला है, पिरियोडिकली, पिरियोडिकली मतलब क्या, वो एक specific period के बाद, तो अग दो, देखो माइडियर, trial balance आप जब भी बनाओगे न, तो वहाँ पर मैंने जैसे आपको बुला कि वहाँ पर लेजर के जो भी closing balance हैं, जो आइदर debit balance हो सकता है, या वो आइदर credit balance हो सकता है, वो सारा का सारा एक जगा पर आएगा, यस और लो, तो वहाँ पर क्या होता है द मुझे एक बात बताओ, जब भी वहाँ पर आपने journal entry किया था, जब भी वहाँ पर आपने क्या किया था बोलो, journal entry किया था, बराबर, तो journal entry में जब भी आपने वहाँ पर double accounting या double entry system से वहाँ पर जब भी journal entry किया, तो आपने भी वहाँ पर देखा कि एक जो भी account होता है, उस तो उसका दूसरा account होता है, उसको हमेशा क्या होता है, बोलो, credit होता है, यह आपने भी देखा, जब यह आपने जर्नल नाम का chapter पड़ा तबी, और वहाँ पे हमको और एक बात यह समझ मैं थी, कि जितने भी debit होते हैं वो हमेशा हमेशा हमारे credit के क्या होते हैं, बराबर होते ह हो, बराबर, जिसका either debit balance आएगा, किसी account का, या किसी का credit balance आएगा, बराबर, और trial balance में में क्या करूंगा, जो भी यह closing balances है, debit या credit के, यह सारे के सारे में एक जगा पे लेक्या होंगा, तो obviously यह फिर, जब भी मैं journal से लेजर बनाऊगा, तो वहाँ पे ऐसा हो सकता है, कि माल वहाँ पे मेरा 10,000 का transaction था, लेकिन गलती से मैंने ledger में लिखते टाइप 1,000 लिखा, बराबर एक है नहीं बताओ, तो वहाँ पे क्या होगा, फिर, कि मेरा ledger का debit या credit balance आएगा, और उसके वज़े से trial balance में मुझे जो difference दिख जाएगा, मेरा trial balance का total होगा, जो debit side का total हो, credit side का between that pattern ऑमें होगा, वह match नहीं होगा, मतलब मुझे ये जाजनना हैगा, कि अगर trial balance अगर मेरा match नहीं होता है, तो वहाँ पे कुछ तो भी कहा है, बोलो, созд gaan visualize match होगा, मतलब जंडरली वहाँ कोई surname होता है, मैं वहाँ बूलरा जंडरली बोला है, क्योंकि वहाँ पे मैं आपको एरर्स वाला चैप्टर पढ़ाँगा, तो वो टाइम पे मैं आपको बोल दूँगा, कि कभी-कभी ऐसा भी होता है, कि हमारा trial balance का total है, मतलब बराबर आयाई है, लेकिन फिर भी वो गलत है, ऐसा होता है, तो यह अभी मत इतना width में जाओ, अभी बस इतना रखो कि trial balance का total है, मतलब बराबर है। नब आपस गोल रागर trial balance का total है, तो भी वो गलत होने के chances होते हैं, लेकिन ऌडल अब इकक्रक्षेप्शनल इतना याद रखना, my dear friends, कि trial balance जो भी है ना, यह हमको जो हमारे arithmetical accuracy होते हैं, हमारे books of accounts के, उसको वहाँ पे check करने के लिए बहुत ज़्यादा help करता है, समझा, और इसी reason के वज़े से, वहाँ पे मुझे trial balance को prepare करना पड़ता है, जानना है क्या बताओ, अभी देखो, मैं क्या बोलना हूँ, so यहाँ पे लगाईज, अगर आप देखोगे, तो वहाँ पे trial balance के उन्होंने दो types दिये हैं, कितने types यह बोलो, दो types यह ठीक है, जिसमें से यहाँ पे जो पहला type है, उसको बोलते है, gross trial balance, और जो second वाला है, उसको आपन बोलते है, net trial balance, उसको आपन क्या बोलते हैं, net trial balance बोलते हैं, ठीक है, अभी ना गाईज, मैं आपको इतना बोल देता हूँ, कि practical life में जो भी है न, तो आपन use करते है, net trial balance वाला method, आपन कौन सा method यूज करते हैं, अभी मैं आपको दो मीट के अंदर बता देता हूँ, कि exactly gross trial balance और net trial balance, इद में difference क्या होता है, ठीक है, तो देखो यार, जैसे आपको यह तो पता है, कि for example मानलो, यहाँ पे मैंने क्या क्या बोले, एक bank account को prepare कर दिया, यहाँ पे मैंने क्या क्या बोले, बैंक account को prepare कर दिया, बरबर, अभी मुझे एक बात बोलो, bank account का obviously left side है, debit side होगा, और right side मेरा credit side होगा, बरबर, तो जब भी मैं my dear friends, gross trial balance वाले method से में trial balance बनाऊंगा तो वहाँ पे मैं क्या क्या करूँगा, जो भी मैरा particular account है, particular account मतलब late से कि यहाँ पे मैरा bank account जो भी है, बरबर, तो मैं क्या करूँगा, उसका जो भी debit side है, debit side मतलब क्या, यह वाला side, और उसका जो भी मैरा कौन सा बोलो, credit side है, credit side मतलब क्या, यह वाला side, right, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर जो भी मेरा debit side है और जो भी मेरा credit side है यह दोनों चीजों का मैं क्या करूँगा वापर total ले लूँगा जैसे for example मान लो कि यह bank account है इसका debit side का total है 1 lakh और इसके credit side का total देखो मैं balancing करने के पहले का बोल रहा हुआ मैं after balancing नहीं बोल रहा after balancing obviously वाप है वो भी एक ही lakh होगा समझा लेकिन मैं आपको before balancing बोल रहा हुआ पॉर एक्जांपल वो मेरा 80,000 आया कितना बोलो for example मेरा 80,000 आया ठीक है तो मैं क्या करूँगा मानू में क्या जो भी मेरा trial balance रहेगा समझो तो मैं क्या करूँगा for example यह समझो मेरा trial balance है ठीक है जो left side वाला debit side र्याइट वाला credit side तो में क्या करूँगा gross method में जो मेरा bank account का debit side था तो में क्या करूँगा trial balance के debit side में bank account लिखूँगा और यहा पर में one like लिख दूँगा समझा और में क्या करूँगा जो मेरे bank account का credit side का total था 80,000 वो मैं credit side में लिख दूँगा समझा क्या तो जब भी अपन gross trial balance वाले method से करते तो वहाँ पे जो trial balance का जो balancing figure होता है उसको में नहीं निकलता मैं क्या कर दूँगा debit side का total debit में लिख दूँगा trial balance के credit side का total credit side में लिख दूँगा समझा क्या आपको तो gross method में क्या होता है वो closing balance नहीं बताता है देखो जैसे आपन normal अब भी तक आपने कैसा पड़ा जैसे illustration number 12 में वहाँ आपने जो भी आपका इसका salary account का closing balance था बरबर देखो नहीं आपके right side में तो आपने जो salary account का closing balance था माइडियर तो आपने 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 राइट side में लिखा क्या नहीं लिखा बता हूँ लिख लिया ठीक है तो gross में आपने balancing figure निकलते नहीं है जो gross trial balance होता है उसमें balancing figure आता नहीं है ठीक है तो इसलिए दोस्तों ये method usually use होता नहीं है जानमा है क्या और second आपका जो method है वो ही आपका net trial balance अभी net trial balance में आपन क्या करेंगे समझो जैसे कि for example मानने यापने bank account को open किया ठीक है ये मेरा bank account का debit side है ये मेरे bank account का credit side है समझा तो मैं क्या करूँगा मालू में क्या समझो for example मैंने bank account के debit side में आपर आलग अईटम्स लिखे उसका total मेरे यापन लाक आया तो obviously मैंने debit side का total यापन लाक लिख दिया अभी मेरे आपको starting में भूला था दो लेक्चर पहले कि bank account मतलब asset है और asset commercial debit balance रहेगा तो debit balance से कब होता है जब मेरे debit side जो भी ये बढ़ा होता है तो मालनो मेरे debit side का total ये एक लाक है ठीक है और उसी प्रकार से यहापे मैंने credit में समझा 2-4 item लिखे और जिसका figure यहापे था मालनो for example 60,000 ठीक है तो मुझे एक बात बरता हो यहापे debit का total कितना है मेरा एक लाक है और credit का 7,000 है तो मैं क्या करूँगा मालनो में क्या ये जो एक लाक है ये एक लाक का total में यहापे भी लिख दूँगा और account को मैं टैली कर दूगा हमेशा दखो जब यह आप लेजर को आपे close ये टैली करते हो तो वो case में वहापे आपका उपर हमेशा एक लाइ एसे लिखूंगा और यहापे में 40,000 लिख दूँगा बराबर है क्या जानने आया कि मैं क्या बोल रहा हूँ तो मैंने यहापे क्या कि आप मुझे बोल सकते हो क्या तो यहापे मैंने balancing figure लिखा यहापे मैंने क्या लिखा बोलो balancing figure लिखा समझा तो हमेशा रखना माइडिय से क्या होता है बुने दीछ से क्रेजिट साइड के टूटल से अगर बड़ा होता है सम्झा तो यह situation को मैं बोलता हूँ मेरा यह debit balance है मेरा को बैलों सा बैलनस है बताओ debit balance है ठीक है मतलब कgado जैसे यह bank account मैंने अब इयापके सामने बनाये ता Hambya पर एक लाग था यहाँ पर एक लाग लिखा यहाँ पर 60,000 इता तो यहाँ पर आपन ने क्या क्या है 40,000 रुपए balancing figure लिखा था बराबर है ना तो यहाँ पर balancing figure क्यों लिखा था क्योंकि मेरे debit side का total बढ़ा था बराबर तो क्या मैं ऐसे बोल सकता हूँ क्या बोलो कि अगर debit balance है मतलब में क्या करता हूँ कि मेरा जो balancing figure है वो मैं आपे credit side में लिखता हूँ व्यान में आया क्या तो हमेशा रखना माइडियर कि जब भी debit balance होता है तो उसका जो मेरा balancing figure होता है ना वो balancing figure हमेशा हमेशा मेरे credit side में लिखा जाता है का पे लिखा जाता है बुला हमेशा credit side में लिखा जाता है समझा क्या और उसका उल्टा अगर मानने में बोलता हूँ मेरा credit balance है कुमसा balance है credit balance राइट इसका मतलब मेरा जो credit side होगा इसका total credit side का जो total है वो हमेशा मेरे debit side से क्या होगा बोलो बड़ा होगा और ये case में मेका करूँगा जो मेरा balancing figure होगा obviously नहीं है माननो for example यह मैंने creditors का account बनाया ठीके और माननो यहाँ पे 1,00,000 है यहाँ पे 40,000 ही है तो जब भी मेरा credit side बढ़ा होगा तो मेरा balancing figure होगा हमेशा आप आएगा बोलो debit side में लिखा जाएगा ठीक है तो यह balancing figure का आप आएगा बोलो debit side में लिखा जाएगा चाहिए तो आप क्या करो वीडियो को pause करना 2 minutes के लिए और यह जो भी इसका screenshot या इसका pause करके आप इतना आपके textbook and notebook में वापे लिख देना ठीक है सो मैं आपके साथ बात कर रहा था net trial balance के तो net trial balance क्या करता है वालो में क्या यह जो भी आपका debit balance है या यह जो भी आपका credit balance है इसको directly उठाता है और अगर debit balance होगा तो वो क्या करता है debit side में लिख देता है directly balancing figure और अगर credit balance होगा तो directly वो का आपे लिखेगा बोलो credit side में लिख देगा समझा क्या तो net trial balance क्या करता है बोलो जो भी आपका closing balance होता है हर एक आपको बताता है और इसी reason के मुझे से दोस्तों आपका जो यह net trial balance है यह method अपन practical life में जादा use करते है समझा आपको gross trial balance बस एक theoretical concept है जिसको मैंने आपको बता दिया लेकिन यह आपन use करते का नहीं करते है समझा क्या आपको जो भी आपने balancing of leisure सिखा है ना my dear तो वो जो closing balance हा ना leisure का वो अगर debit balance होगा debit balance मतला अभी मैंने आपको बोल दिया debit side बढ़ा रहेगा credit से तो वो जो balance है उसको debit balance बोलेंगे तो उसको आपन क्या करेंगे trial balance के debit side में लिख देंगे और अगर credit balance होगा तो credit side में लिख देंगे समझा क्या बताओ और यहाँ पर अगला जो दिया है उन्होंने methods of preparing trial balance तो इतना है रखना trial balance को prepare करने के दो methods होते हैं जिसमें से पहला होते है मेरा vertical और journal form vertical और journal form और second होते है मेरा horizontal और ledger form हमेशे रखवा vertical को journal form बोलते हैं और horizontal को ledger form बोलते हैं इतना पक्का याद रखना ठीक है तो देखो यार यहाँ पर क्या होगा समझ लो अभी आपको जो trial balance है आप दोनों यूज़ कर सकते हूँ ठीक है तो आप जब भी vertical या journal form की बात करोगे तो आप क्या करोगे जैसे यहाँ पर serial number रहेगा 1,2,3,4 ऐसा ठीक है यहाँ पर head of accounts रहेगा जैसे यहाँ पर debtors account रहेगा यहाँ पर creditors account रहेगा यहाँ पर bank account रहेगा ऐसा रहेगा बराबर अभी मुझे एक बात बताओ debtors मतलब asset asset को debit balance तो आपन क्या करेंगे यहाँ पर नाम लिखेंगे फिर debit and credit दोनों के नाम यहाँ पर mix हो जाएंगे सिरिफ अगर उसका जो closing balance है अगर वो debit balance रहेगा तो आपन उसको debit side में लिख देंगे और अगर credit balance रहेगा तो credit side में लिख देंगे समझा और ऐसे आप सारे के सारे debit और सारे के सारे credit लिख होगे न तो आपका debit side का जो total है वो आप create side के total ते क्या होगा बुले आपे same match हो जाएगा समझा तो यह वाला एक method है जिसको आपन vertical या journal form वाला method बुलते हैं और second वाला जो है वो है हमार horizontal लेजर तो यहाँ पे आपन क्या करते हैं यहाँ पे आपन जो भी आपका trial balance है यह trial balance के आपन लेजर जैसे दो part करते हैं वाला debit side वाला part और right वाला credit side वाला part समझा तो जो left वाला part होता है वापे आपन क्या करते हैं तो यहाँ पे आपन सरीफ वही item लिखते हैं जो हमारे debit balances वाले है तो कौन से रह सकते बताओ वो एक तो आपका asset हो सकता है या आपका expense हो सकता है या आपका loss हो सकता है क्योंकि इसको हमेशे debit होता है अब जब आप credit balances मे लिखोगे तो या आपका लेविट हो सकता है या आपका capital हो सकता है या आपका income हो सकता है या आपका gain हो सकता है समझा तो सिर्फ इतना अधरत ना कि horizontal and ledger में वापे डेबिट एक जगा पाएगा और वर्टिकल या जर्णन वाले फॉर्म में वापे आप एक ही हेड में वापे डेबिट और क्रेडिट बैलेंस के नाम साथ में दिखोगे लेकिन उसके फिगर सा बाइफ वर्गेट करोगे बस इतना डिफरेंस है ज्यानने में है क्या मै भी लेक्चर था है बहुत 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 ज़्यादा इंपोर्टन था ठीक है एक छोटा सा कॉंसेट बचा उसको कंटिनू करके फिर अपन लेक्चर को रोग देते है यहाप एक कॉंसेट है यूटिलिटी आफ ट्रायल बैनस यूटिलिटी का मतलब होता है दोस्तों वाले solle method से करेंगे तो वाहाँ पर हमारा closing balance ही तो अपन लेते ना तो वह को रैंटल बैलनस बताता है दूसरा ट्रायल बैनस हमको ठीक है आज़के ने बस इतना ही आए फोग यह वीडियो आपको बहुत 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 हैल्फूल होगा वापस बोल रहों आज का जो वीडियो होता है सच में बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट वीडियो था ठीक है तो अगर कोई चीज में आगर आपको डाउट रहेगा तो ये वीडियो को दो बार तीन बार चार बार आप देखो जितने जाधा टाइम आप ये वीडियो को देखोगे उत्रा आपका clarity understanding का और टक अटक हो जाएगा समझा तो जल्दी सा आज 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 आपका जो illustration number 13 है इसको solve करेंगे मैं आपको वीडियो के पहले ही बोल दूँ कि ऐसा हो सकता है में भी कि ये जो भी illustration है तो ये illustration के लिए मुझे दो वीडियो बनाने पड़े क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको उन्होंने यहाँ पर transactions दिया है और यह transaction की मदद से यहाँ पर हमको ledger accounts open करना है लेकिन आपको यह तो पता है ना कि जब भी हमको कोई भी ledger account open करना होगा तो उसके लिए पहले आपको journal entries आनी चाहिए अभी देखो गाईस जब भी मैं आपके लिए यहाँ पर वीडियो record करता हूँ तो यहाँ पर उनने भले ही आपको directly ledger accounts बोला है लेकिन मैं क्या करूंगा इसके जितने भी journal entries है अपन सबसे पहले इसके journal entries वहाँ पर complete करेंगे फिर अपन उसका ledger account prepare करेंगे और फिर last में उनने यहाँ आपको trial balance भी बननाने के लिए बोला है ठीक है तो ऐसा भी हो सकता है कि यह वीडिय भी फटक करके देखो यहाँ पर क्या दिया है तो अगर आप यहाँ पर देखोगे तो सबसे पहले उनने यहाँ पर मुझे मार्च 2019 के transactions दिये हुए ठीक है तो सबसे पहले आपन क्या करेंगे my dear friends यहाँ पर आप जर्नल वाला जो format है वो format यहाँ पर प्रिपेर कर देंगे और हो format वगरे यहाँ पर प्रिपेर करके यहाँ पर आपन सबसे पहले उसका journal entry कर लेंगे ठीक है तो देखो यहाँ पर first of March को क्या बोल रहा है वो विरा started business with cash 50,000 cash at bank of India 7,000 furniture 10,000 बरबर तो मुझे एक बात बोलो कि जब भी कोई भी आभी देखो नहीं यहाँ पर विराट ब अगर business start करना होगा तो obviously उसको हमारे business के अंदर कुछ न कुछ लाना पड़ेगा तो वो यहाँ पर cash ला रहा है यहाँ पर उसका bank का जो balance है bank of India को वह भी ला रहा है और furniture भी लेके आ ठीक है तो इतना रखना my dear friends कि जितनी भी चीज़े यहाँ पर हमारे business में आती है वो सारी चीज़ों को वहाँ पर अपन debit करेंगे और यह जो भी चीज़े ना तो यह नया business start करने के लिए आ रहा है इसलिए आपन इसको capital बोलेंगे समझा तो इतना रखना कि जो भी चीज़े हमारे पास आ रहे ही ना उसको आपन debit करेंगे तो सबसे पहले आपने वहाँ पर journal का format ब furniture आ रहे है बराबर तो जितनी भी चीज़े मेरे business में आ रहे ही ना वो सारी की सारी चीज़ों को मैं वहाँ पर debit कर दूँगा समझा तो देखो यहाँ पर cash आ रहे है तो cash account debit bank of India का balance आ रहे है तो उसको debit furniture को debit ठीक है उसका amount यहाँ पर मैंने लिग दिया और यह सारी की सारी capital के लिए आ रहे है समझा ना जब भी कोई भी owner business में पैसा लाते है उसको capital बोलते तो इसलिए मैंने आपे capital account को credit कर दिया clear है बताओ और यहाँ पर narration लिख देना क्या narration लिख होगे बोलो being cash bank balance and furniture is introduced into the business for capital ठीक है चलो अभी देखो second वाला क्या बोल रहे है आपे purchase goods from Rohit worth rupees 10,000 less 10% rate discount बाराबर अब़ी आपको यह तो बता है ना कि दो प्रकार के discount रहे हैं पहला होता है आपका trade discount दूसरा होता है आपका cash discount राइट लेकिन आपका cash discount को record करते हैं क्या करते हैं लेकिन trade discount को record नहीं करते हैं समझा तो देखो हैर यहाँ पे हमने कितने amount के goods purchase किये बोलो 10,000 लेकिन हमने 10% trade discount पे purchase किये हैं इसका मतलब भी होता है कि हमने 10,000 रुपीस के goods य समझा क्या, तो यहाँ पर अपन entry क्या करेंगे, बोलो, जब भी अपन purchase करते हैं, तो वहाँ पर purchase कर जी से हमारा खर्च है, मतलब purchase account debit, क्योंकि आपको nominal account तो पता है न, debit all expenses and losses, तो वहाँ पर मैं क्या करूँगा, मेरा जो भी खर्च है, उस पर debit करूँगा, इसलिए यहाँ प करने का, credit कर देने का, ध्यान में आएगा न, आपको पक्का, राइट तो आपे आप narration लिखना पड़ेगा, क्या लिखोगे बोलो, being goods purchased from Rohit at the rate of 10% trade discount, बस इतना आसान है, ठीक है, चलो, बहुत बड़ी है, अभी अगला देखो, 7th वाला, sold goods to Sunil, 5000 less 5% trade discount, बराबर, तो इसका मतलब क्या रहे, हमने Sunil को यहाँ पे 5000 रूपिस के goods sale किये, लेकिन ही, हमने 5% trade discount पे sale किये, अभी आप मुझे एक बात बताओ, कि 5000 का 5% कितना आता है, बताओ, चलो, मुझे जल्दी से बताओ, 5000 का 5% यह आपका आएगा, 250, राइट, तो इसका मतलब यह होता है, कि आपने स इसको 4750 में इसको sale किया, बराबर, अभी यहाँ पे आपने जो भी सुनिल को दिया है, तो ऐसा दिया है कि बताओ, कि सुनिल ने यहाँ पे आपको immediately cash pay किया, कुछ नहीं दिया, ठीक है, तो आप क्या assume करोगे, आप ऐसा assume करोगे, कि वहाँ पे आपने सुनिल को जो भी sale किय है न, वह आपने उसको credit sale किया, तो आप entry क्या करोगे, सुनिल, यह receiver है, सुनिल goods ले रहा है, तो आप आप entry करोगे, सुनिल account debit to sales account, ठीक है, अभी बाकी की चीज़े में नहीं बोलते बैटूंगा, date लिखो, यह वो, अभी यह आपको पता है, तो मैं directly आपके साथ बस general entry discuss कर रहा हूँ, और obviously यार, जिसको भी debit होता है, उसको आप debit side में लिख देना, और जिसको भी credit होता है, उसको आप credit side में उसका आप लिख देना, उत्रना तो आपको अभी पता चल गया होगा, ठीक है न, चलो, बढ़ी है, अभी 10th का देखो, यह आपे क्या बोल रहा है, deposited cash with bank of इंडिया 5000, इसका मतलब क्या रहे, बताओ, कि हमने क्या किया, bank of इंडिया के अंदर यहाँ पे 5000 रुपीज, deposit किया, deposit मतलब हमने वहाँ पे पैसा भर दिया, बराबर, अब मुझे एक बात बताओ, जब भी आप bank of इंडिया में पैसा भरते हो, मतलब bank of इंडिया में पैसा आ रहे हैं, तो वहाँ पे इंट्री के आएगा, बोलो, bank of इंडिया अकाउंट, debit, क्योंकि bank के artificial person है, आपको याद रहेगा न, हर एक चीज़े, तो personal account मतलब हाँ पे हो receiver है, जो receiver है, उसको debit करो, और आप अगर bank में पैसा भर रहे हो, तो आपके पास ये cash जाएगा, feeling आता होगा, कि sir, यहाँ पे journal chapter पढ़ा रहे है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, लेकिन मैं आपको जैसे starting में बोला, कि यहाँ पे मुझे जो भी आपको ये video record करना है, तो मुझे इस प्रकार से करना है, कि कोई भी एकदम new student भी आए, तो उसको हर एक चीज़े ध्यान में आन आपको नहीं समझेगा, यही मेरा ये video बनाने का motive है, समझा क्या, चलो, अभी देखो यहाँ पे क्या है, बोले लिसे, purchase furniture from Verma on credit, worth 20,000 बराबर, तो इसका मतलब क्या रहे, बताओ, कि यहाँ पे आपने क्या किया, Verma के पास से, यहाँ पे अपने furniture purchase किया, बराबर, अभी Verma ने दिया, समझा, तो यहाँ पे क्या करूँगा, बताओ, मैं जल्दी से, furniture account debit करूँगा, और Verma account को credit कर दूँगा, ध्यान में आ रहा है, आपको पक्का, एकदम सोपा है के नहीं बताओ, ठीके, और यहाँ पे narration तो लिख पाओगे, narration क्या लिख होगे, आप बोलो, being furniture purchased from Verma on credit basis, ठीक है, चलो, next, अभी देखो, next कौन सा है, आप फिफ्टीन का, paid to Verma by net banking, देखो यार, एक बात बोलू क्या आपको मैं, आप के से भी pay करो, right, आप net banking से pay कर रहे हैं, मतला, obviously आपका पैसा bank से जा रहे है, वो उल्लू में बना थे हम पले, किन आपन ने उल्लू में निकलने का क्या बोलो, नहीं निकलने का समझा, तो अभी देखो, हम Verma को payment कर रहे हैं, मतलब Verma, sorry, my mistake, यहापे क्या बोल रहे है, pay to Verma, yes, मतलब हम Verma को pay कर रहे हैं, बराबर, तो इसका मतलब क्या बोलो, कि Verma को पैसा मिलेगा, तो जिसको मिलेगा, उसको debit करने का, और आपके मन में ऐसा doubt आ सकता है, सर, यहापे bank of India क्यों आया बला, है ना, ऐसा आपके मन में doubt आ रहा है कि मुझे बताओ, देखो, यह bank of India, यहापे उन्होंने बोला तो नहीं, लेकिन bank of India फिर भी लिखा है, क्यों ऐसे समझो, देखो गईज, अगर आप यहापे first of March को देखो होगे, तो वहाँ पर उन्होंने जो भी दिया है, यह cash at bank of India, तो इसका मतलब हमारा जो bank account है, वो bank of India में न, obviously, यहन में आया है क्या, अगर हम business चालू करते time, bank of India में से पैसा लेके आ रहे, तो obviously यहापे मेरे पास जो भी पैसा है, bank of India में, तो जब भी मैं net banking से पैसे को transfer लेकिन यह आपको यहाँ पर ध्यान में आनी चाहिए, यह बहुत ज़्यादा important है, आप इदेखो आगे क्या दिये यहाँ पे, paid printing expenses 200, printing expenses मतलब क्या रहे, बताओ, कि वहाँ पे आप जो भी जैसे stationer अगरे, जो उसके related जो होता है, या Jerox के related उसको printing expenses बोलते बराबर, अभी आप क्या कर रहे हो, printing expenses को pay कर रहे हो, 200 रुपया है, मतलब obviously cash में pay किया होगा, ठीक है, तो आपका printing expense को इने से खर्चा होगा के ने होगा, 100% होगा, तो जो भी आपका खर्चा है, उसको आप debit करोगे, printing expense को आप debit करोगे, और cash को आप क्या करोगे, बोलो आपे credit कर दोगे, तो देखो यहाँ पर मैंने printing expense को debit किया, cash को credit किया, ध्यान में आ रहा है आपको, एकदम आसाने, ठीक है, चलो, आगे देखो क्या दिया यहाँ पर, received commission 200, इसका मतलब क्या रहे बोलो, कि मुझे वहाँ पर commission मिला, मुझे एक बात बतावा, कि जब भी आपको वहाँ पर commission मिल कर दूँगा, और commission के वज़े से मुझे आ रहे है न, तो commission will be my income, तो income को वहाँ पर में credit कर दूँगा, समझा कि आपको, थोड़ा सा भी है न, वो जो golden rules है न, वो थोड़ा सा आप एक बार याद करना, ठीक है, क्योंकि उसके basis पर ही यहाँ आपर में journal entry करना है, ध्यान में चलो, तो narration लिखता है का न, narration एकदम सोपा है, क्या लिखोगे, being amount received for commission, एकदम सोपा सोपा है, ठीक है, चलो, आभी देखो next यहाँ पर क्या दिया उन्होंने, विड्रियू, cash from bank, 1000 by ATM, ATM देखो यहाँ पर, तो मुझे एक बात बूलो, जब भी आप यहाँ पर 1000 रुपीज का cash withdraw करोगे, बराबर, तो आपके पास पैसा आएगा, इतना ध्यान में आया क्या, और जब भी आप ATM में से पैसा निकलते हो, तो आपको पैसा कौन देता है, यह मत बोलना, ATM machine, ठीक है, पैसा ultimately आपको bank of India दे रहा है, समझ रहो, तो यहाँ पर क्या होगा, बोलो, जब भी पै ऐसा आएगा, तो cash account debit एकदम easy है, और आपको जो giver है, वो कोन है, बोला आपका bank of India, ATM मत बोलना, ठीक है, यहाँ पर क्या हैगा, बताओ, bank of India आएगा, ध्यान में आ रहा है अभी आपको, है ना, एकदम आसान लगता होगा, राइट अभी, चलो, बहुत बढ़ी है, ऐसे ही मुझे एक बात बतावा, वर्मा के पास से ही हा पर हमने 20,000 रुपया का furniture purchase किया था, बराबर, उसके बाद हमने वर्मा को 8,000 रुपीस पे किया था, बराबर, तो मतलब 20,000 हमको उसको देना था, उसमें से हमने starting में उसको 8,000 दे दिया था, मतलब 12,000 देना बागी था, बरा तो इसका मतलब ऐसे आपको याद रखना है कि आपको वर्मा को 12,000 देना था लेकिन वर्मा को आप 11,000 देके उसका विश्य आप खतम कर दे रहे हो ज्यान में आ रहा है कि आपको तो ये केस में क्या होगा मालूम है क्या वहाँ पे आप वर्मा को आपको 12,000 देना था बरबर तो मतलब वर्मा को आप debit करोगे 12,000 से, वर्मा को आप debit कितने से करोगे, 12,000 से करोगे, क्यूंकि उसके account को पहले 12,000 का balance था ना, अभी वो cancel करना पड़ेगा, दूसरा, आप उसको दे कितना रहे हो, बोलो, 11,500, तो जितना भी पैसा आप उसको दे रहे हो, बोलो 11,500, तो जितना भी पैसा मेरे पास दे जा रहे है, उत्ते आम उनको में क्या कर दूँगा, बोलो, credit कर दूँगा 11,500, ठीक है, और यहाँ पे इतना एद रखो कि आपका सीधा सीधा है नर, 12,000 की जगा पे आप 11,000 पास दे रहे हो, तो यहाँ पे में क्या करूँगा, बोलो, जो भी में उसको डिस्काउंट मिला, तो डिस्काउंट के वेज़े से मेरा फाइदा होगा, और फाइदा मतलब यहाँ पे में उसको credit कर दूँगा, ध्यान में आया आपको, तो discount receipt मेरा फाइदा है तो इसको मैं यहाँ पे credit कर दूँगा एकदम easy राइट चलो और अभी last वाला देखो जल्दी से यहाँ पे दिया उन्हें पेड advertisement bill 500 इसका मतलब क्या कि यहाँ पे आपने क्या क्या बोलो advertisement का यहाँ पे आपने खर्चा जो भी था वो आपने pay कर दिया तो मुझे एक बात बताओ कि जब भी आप यहाँ पे advertisement का payment करोगे तो advertisement के वाँ पे expenditure होगा के नहीं होगा बोलो 100% होगा तो वाँ पे आप क्या करोगे बोलो advertisement को आप debit करोगे क्योंकि advertisement आपका खर्चा है और आपके पास से cash जाएगा cash जाएगा मतलब वाँ पे आप क्या करोगे वोलो उसको credit कर दोगे ठीक है और last में formality के लिए आप क्या कर देना बस जो भी आपने journal बना है उसका आप total कर लेना इसके वज़ेस आपको यह ध्यान में आएगा कि आज या कली में इसको upload कर दूँगा तो यह जो पार्ट टू है न यहापे आपन फिर उसके लेजर accounts और trial balance बना देंगे ठीक है और मैं आपको question number 13 यह पूरा करवा के वहाँ पर दे दूँगा समझ रहे हो क्या क्या और अब भी अपन क्या करेंगे तो यहापे उन्हां ने हमको atlas पूछा है कि हमको क्या करना यहापे जो नेसेसरी लेजर होता है ना तो वो टाइम पर सबसे जो important या सबसे जो difficulty student को आती है वो है कि sir exactly यहापे हम कितने लेजर accounts prepare करेंगे ठीक है so मैं आपको क्या बोलूँगा मालूम है क्या कि सबसे पहले आप क्या करो आपने जितने भी journal entries किये ना तो आप क्या करो हर एक journal entry का जितना भी item है वो item को आप वहापे क्या करो एक बार separate कर लो ठीक है वो क्येसे करना ही आपको मैं अब भी बता रहा हूँ so देखो गाईस अगर आप यहापे देखोगे तो सबसे पहले यहापे हमारा हुआ है cash account debit पराबर दूसरा यहापे हुआ हमारा bank of India account debit और तीसरा यहापे मेरा हुआ है furniture account debit बारबर है न तो यहापे मेरे separate चीज़े है के नहीं बताओ तीनों मेरे separate item है न तो यहापे में क्या कर दूँगा वालू में क्या यहापे लिख दूँगा bank of India account किसरा यहापे में लिख दूँगा furniture account राइट तो जितने भी एस आइटम आएंगे न पहले आप सब क्या करो उसको side में निकाल के लो समझा फिर उसके बाद देखो वीराट capital है तो यह भी हमको यह भी प्रिपेर करना पड़ेगा तो यहापे इसलिए मैं यहापे आगे क्या जो भी चीज़े वो नहीं लिख रहा हूँ लेकिन आपको याद रखना है कि आपको ऐसा हर एक चीज़े क्या करना है बोलो आपे write down कर लेना ठीक है और obviously यार अगर देखो यहापे जैसे आपने already यहापे उपर bank of India account का यहापे आपने account बना करने का मालूम है क्या directly जाने का निच्चे आपके notebook में वहापे आप उपर heading लिखना लेजर अकाउंट और जितने भी वहापे आपको item दिखे न वह सारे के सारे क्या करने के बोलो आपे लेजर को प्रिपेर करना start कर देने का आपको ध्यान में आएगा कैसे करना है ठीक है सिर्फ journal में यह देखो कि कौन से कौन से नाम आपको अलग दिख रहे और जितने भी आपको नाम दिख रहे हैं वो नाम को यहाप आप आप क्या कर देना है आपके account create कर देना ठीक है तो सबसे पहले सिर्फ वो एक बार यह जो नाम है ना यह जगा पे आप पहले लिखो और फिर वहाँ पे आप create करना ठीक है अधर इस ऐसा हो सकता है कि एकाद account छूटा या एकाद account आपने करना double कर दिया ऐसा नहीं होना चीसले ऐसा करना चाहिए ठीक है चलो आप आप आपने यह जो भी लेजर से आपने prepare कर लिए होंगे वीडियो पॉस करके प्लीज उतना लेज कितने से किया है बोलो 50,000 राइट तो मैं क्या करूंगा मालूम है क्या मैं जाओंगा cash account में और cash account को debit हुआता ना journal entry में मतलब मैं क्या करूंगा cash account का debit side है ना वहाँ पे मैं लिख दूंगा यहाँ पे सुनो अभी या प्लीज अच्छे से ज्यान देना अभी मुझे एक बा account लिख देने का इतना लिखा आपने और क्या हमेशाएद रखो कि जब भी ऐसा multiple debit या multiple credit वाला होगा ना तो उसको आपन बोलते वापे merge entry क्या बोलते बताओ merge entry राइट तो जब भी आपको वापे merge general entry आपको किया होगा ना अपने वापे तो क्या करने का cash account debit आपने किया ना तो cash के सामने वाला जो figure है ना उतना लेने का और क्या कर दोगे बूल आप जल्दी से उसको cash account के debit में लिख दोगे ध्यान में आया के तुमको और obviously जो भी reason को यह जी से credit होए और reason को आपे credit कर देना ठीक है एकदम सोपा है बिलकुल tough नहीं ओके चलो आगे देखो जल्दी स आपको debit हुआ है मतलब bank of India के debit side में यहाँ पे मैं लिखूंगा to Virats Capital account और bank of India का जो debit है उसके सामने कितना figure है तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो उसके सामने यहाँ पे आपका 7000 का figure था बराबर है ना तो मैं वहाँ पे कितना लिख दूंगा बोले लिदी से मुझे 7000 में वहाँ पे लिख दूंगा द्यान में आ रहा है आपको आपको लेजर पोस्टिंग तो आता है मुझे 100% अभी आपको आपके उपर guarantee है कि आपको आता होगा ठीक है लेकिन फिर भी आर आपको एक confidence हने के लिए वहाँ पे आप गलती मत करना इसलिए मैं हाँ चीजों को व furniture account के debit side में आपे लिखूंगा टू विराट्स capital account और furniture के सामने जो भी figure था ना जर्नल में वो मैं आपे लिख दूंगा समझा क्या तो आप इतना कर सकते हो क्या बताओ कि जितने भी यहाँ पे journal entry उनने किये है यह सारे के सारे journal entry के मदद से वहाँ पे आपको लेजर पोस्ट होता है वो मैंने आपको वहाँ पे करके बता है तब एसा सेम करना है कुछ भी अलग नहीं है सरीफ यहाँ पे multiple accounts है एकदम easy है trust में आपको आजाएगा ठीक है अभी मैं ऐसे एजुम करता हूँ कि आपने क्या कर दिया बताओ जितने भी आपको journal की मदद से लेजर पोस्टि करना ठीक है देखो यार अभी आपने क्या कर दिया आपने सारे के सारे लेजर पोस्टिंग कर दिया ऐसे मैं एजुम करता हूँ के अभी क्या करने का मालूम ही क्या तो अभी मैं क्या करूंगा जैसे की for example मैंने capital जो account है उसके credit side में मैंने इतनी सारी चीज़े लिखी वारा अभी आपको यह थोड़ा तो अंदाज होगा ना कि capital मतलब हमारे point of view से business के point of view से liability होता है तो liability को हमेशा credit balance होता है थोड़ा बहुत आपको यह पता होगा तो credit balance मतलब हमेशा जो भी आपका capital account रहेगा नो उसका credit side बढ़ा होगा उसका credit side क्या होगा बोलो बढ़ा होगा ठी भी आपन कहाँ पे लिखेंगे बताओ debit side में लिखेंगे ध्यान में आ रहा है न में क्या बोल रहा हूँ तो बस इतना याद रखना दोस्तों कि आप क्या करोगे हर एक account को ऐसे tally करोगे ठीक है जैसे कि for example यहाँ पे मैंने विराट के credit में आपे 67,000 लिखा और यही total फिर म आपे 67,000 लिखूँगा ध्यान में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ और मैं क्या करूँगा बताओ फिर यहाँ पे obviously मैं balancing figure लिख दूँगा समझा क्या अभी देखो यार मैंने आपको शायद जो last videos मैंने इसके पहले के कुछ videos मैंने वहाँ पे upload किये तो उसके अंदर मैंन आपको यह explain किया था कि जब भी आप किसी भी account में balancing figure बहुत important में आपके साथ बात कर रहा हूँ जब भी आप किसी भी account में balancing figure आप अगर debit side में लिख रहे हो तो इसका मतलब दोस्तों यह आपका credit balance होता है यह आपका balance कौन सा होता है बताओ credit balance होता है प्लीज एक बात यह यह साथ रखना कभी मत बुलना यहाँ पर literally 12 standard के बच्चे भी गलती करते है ठीक है तो please आप वो student मत बनना कि आप वो गलती करो ठीक है क्योंकि मैंने आपको यह हर एक चीज़ आप पढ़ा दिया है तो पढ़ने के बाद भी अगर आप गलती करोगे तो फिर आप बहुत होगा तो वो case में आपको याद रखना है वो हमारा credit balance है वो हमारा कौन सा balance है बताओ credit balance है बस इतना याद रखो ठीक है और और एक बात याद रखना है जब भी आपका किसी भी account का credit balance होता है ना तो उसका जो भी balancing figure होगा जब भी आपन वहाँ पे ledger वगरे को close करेंगे बार का याद रखना ठीक है और दुसरा आपको एक बात याद रखना है कि जब भी आपका किसी भी account का debit side का total किसका total बोल रहा हूं मैं आपे debit side का total अगर credit side के total से जादा होगा ठीक है तो वो case में मैं बोलूँगा वहाँ पे मेरा debit balance है वहाँ पे मेरा कौन सा balance है बताओ debit balance है और हमेशे रखना जब भी वहाँ पे मेरा debit balance होगा तो इसका जो मेरा balancing figure होगा इसका balancing figure में लिखूंगा credit side में इसका balancing figure का पे लिखूंगा बोलो credit side में लिखूंगा बस इतना याद रखना ठीक है तो आपके मन में ऐसा doubt आ सकता है sir ऐसे consequence सी चीज़े रहता है जिसका credit side बढ़ा होगा तो देखो गाइस मैं आपको अब भी बोल देता हूँ मतलब आपको आगे जाके confusion नहीं होगा जो भी आपका capital होता है ना आपका JEREDS received है commission received है यह जो भी आपके income वाले items है ठीक है liabilities मतलब कहा है जैसे creditor है bank loan है है ना यह सारे के सारे liabilities वाले item होगे और capital मतलब जो owner का liability है यह आपको पता होगा तो यह तीनों account का है ना हमेशा रखो आपका credit side ही हमेशा कौन सा side बढ़ा होगा वो आपका credit side ही बढ़ा होगा मतलब इसका balancing figure जो भी आप debit side में लिखोगे इसका balancing figure आप कहा पे लिखोगे बोलो debit side में लिखोगे ठीक है और हमेशा रखना कि जो भी आपके assets होते है ना या जो भी आपके expenditure होते है ना ये दोनों जो भी type के accounts होगे या आइटम होगे वो इसका हमेशा debit side बढ़ा होगा कौन सा बढ़ा होगा बोला हमेशा debit side बढ़ा होगा और इसका जो balancing figure आप लिखोगे credit side में कहा पे लिखोगे बोला credit side में लिखोगे इतना याद रहेगा क्या बताओ मुझे ठीक है assets में क्या आएगा जैसे कि for example plant and machinery पकड़ लो computer पकड़ लो land and building पकड़ लो cash पकड़ लो bank पकड़ लो कुछ भी पकड़ लो ठीक है ये सारे के सारे आपके assets है राइट और expenditure में क्या आएगा तो जैसे कि for example वापे में बोल सकता हो purchases से salary है wages है electricity भी लिए ये सारे के सारे खर्चे ठीक है तो ये जो item है इसका credit balance रहेगा और ये जो item है इसका debit balance रहेगा बस इतना याद रखना ठीक है इतना पक्का याद रहेगा बोलो मुझे comment में पक्का बताओ क्योंकि ये सच में बहुत जादा important है ओके तो अभी ध्यांदों में क्या बोल रहा हो तो मैंने यापे क्या किया बताओ जैसे for example अभी capital account मेंने close कर दिया बराबर तो आपको ये पता चल गए अभी capital account को credit balance रहेगा जिसका balancing figure में debit side में लिखूंगा ओके तो इतना याद रखना my dear friends आपको जब भी trial balance बनाना है ना आपको जब भी trial balance बनाना है ना trial balance तो trial balance मतलब बहुत बड़ा कुछ rocket science नहीं है बहुत आसान है trial balance में आपको क्या करना है मालूम है क्या जो भी account के credit balances है जैसे कि for example यहापे हमारा जो capital था तो capital का हमारा यहापे credit side बड़ा था बराबर है ना और इसका balancing figure आपने debit में लिखा था मतलब यह मेरा credit balance हुआ समझा क्या इतना याद रखनो भाई साब कि credit balance रहेगा तो उसका balancing figure debit side में होगा इतना समझा क्या आपको तो आपको बस इतना याद रखना है कि आपको यह देखना है कि आप हरेक सदे को सबसे पहले आप क्या करोगे आपके जितने भी laser से ना हरेक laser को वाप पहले close कर दोगे इतना आपको जान में रहेगा और एक बार आपने हरेक laser को close कर दिया ना ठीक है तो जो भी laser का credit side होगा मतलब जो भी laser को credit balance होगा आपको क्या करना है वो सारे के सारे laser के नाम को उठाना है और आपको लिखना है वो trial balance के credit side में का पे लिखना है बोला आपको trial balance के credit side में लिखना है ठीक है और दूसरा जो भी laser को debit balance होगा मतलब जो भी laser का debit side बड़ा होगा ना तो वो सारे के सारे ledger का जो नाम है वो आपको लिखना है debit side में ठीक है ध्यान में आया है कि तुमको और obviously मैंने आपको वापस बोल रहा हूँ कि debit balance अगर होगा मतलब debit side बढ़ा है तो debit side बढ़ा है मतलब उसका balancing figure आप credit side में लिखोगे है ना तो वो amount उठाने का और यहाँ पर लिख देने का ध्यान में आ रहा है जैसे कि for example मैं आपको यहाँ पर एक एकदम easy बता रहा हूँ आपको ध्यान में आ जाएगा देखो advertisement account है बाराबर अभी थोड़ा दिमाग लगाओ advertisement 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 मेरा खर्चा है मतलब debit balance होगा expenditure को debit balance होता है मैंने आपको बोला के नहीं मतलब यहाँ पर मैरे debit set बढ़ा है यह सोर नो तो debit set बढ़ा है मतलब obviously यहाँ पर मैं balancing जो figure है balancing figure मतलब carry down याद रखना कोई-कोई बाई साब brought down याद करेगी तो मैं उसमें गुच नहीं कर सकता balancing figure मतलब carry down याद रखने का तो यहाँ पर debit set बढ़ा है ना तो उसका balance figure में credit में लिखा तो obviously यह मेरे debit balance है तो मैं क्या करूँगा trial balance के debit balance में जाऊँगा यहाँ पर advertisement नाम लिख दूँगा ledger का और उसका यहाँ पर figure लिख दूँगा समझा क्या बस इतना easy है आपको बस यह करना है कि हरेक laser को पहले आप देखो एकदम सोख पाए सबसे पहले आप journal entry करो journal की मदद से laser posting करो laser posting होने के बाद हरेक laser का balancing करो फिर आप जब भी हरेक laser का balancing करोगे तो either वो laser का debit balance मिलेगा या आपको credit balance मिलेगा अगर debit balance मिला तो debit side में लिखो credit balance मिला तो credit side में लिख दिया न ठीक है और आप जब भी सभी laser का वहापे trial balance में लिखोगे न तो वहापे trial balance का left वाला side है debit side और right वाला side है credit side यह दोनों का total आपका match हो जाएगा दोनों का total same हो जाएगा ठीक है और जब भी आपका trial balance यहाँ पर match हो जाएगा ना इसका मतलब आपने trial balance को एकदम perfectly कर दिया जान मैं है आपको पस इतना ही concept के trial balance कुछ भी difficult नहीं है थोड़ा सा अगर कोशिश करोगे समझने का तो आपको एक लाग टक्का समझ जाएगा ऐसा होई नहीं सकता कि आपको नहीं समझे ठीक है उतने deeply मैं आपको यहाँ पर explain कर रहा हो तो I hope guys आपको जो ledger account है वो कैसे करना है आपको समझाओगा और आपको उसके मदद से trial balance कैसे करना है वो भी आपको समझाओगा ठीक है सो प्लीज आज घर पे जाके मुझे पका comment section में promise करना कि आज आप घर पे जाके जो illustration number 1330 है यह पूरा start to end है ना मतलब पूरा आप उसका journal entry करोगे हर एक journal entry के मदद से वापे आप leisure करोगे और trial balance करोगे ऐसा आप मुझे please promise करो क्योंकि आपको अगर यह question आगा है ना my dear friends तो आपको trial balance के हर रे question वापे आपको आ जाएगा ठीक है आपका जो भी यहापे illustration number 1414 है जिसका page number दोस्तों यहापे 111 यह आपन यहापे solve पर लेंगे ठीक है तो जल्दी छाए जोस्तों आपके textbook के page number 100m 11 के उपर illustration number 14 के उपर देखो यहापे क्या दिया है तो यहापे उन्होंने दिया है the following is the balance is appeared in the leisure of current on 1st of January 2018 ठीक है अभी ना दोस्तों थोड़ा सा है ना यह जो question है ने थोड़ा सा अलग प्रकार का या अलग type का question है ठीक है तो यह question को आप थोड़ा सच्चे से ध्यान दोगे ना तो आपको एकदम टकाटा किया समझ जाएगा अभी देखो तो यहापे उन्होंने क्या क्या है मलूम ही क्या यहापे उन्होंने हमको कुछ accounts already दे दिये कुछ accounts मतलब क्या जैसे जो भी कुछ ledger से उन्होंने यहापे हमको already दे दिये है और उनके यहापे उन्होंने हमको opening balances दिये वराबर और साथ साथ में अगर आप यहापे देखोगे तो उन्होंने यहापे हमको जो January 2018 यह month है यह month के अंदर उन्होंने जितने भी transactions किये है वो सारे के सारे transactions यहापे उन्होंने हमको दे दिये और यहापे हमको क्या बोल रहे है तो pass the journal entry मतलब यहापे हमको journal entry create करना है यहापे हमको ledger accounts बनाना है और यहापे हमको trial balance को भी create करना है तो इतनी सारी चीज़ें यहापे हमको करनी है अब देखो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर जो उन्होंने आपको बैलंस दिए ना, जिसे कुछ account है उसके उन्होंने debit balance दिए और कुछ account है इसके उन्होंने credit balances दिए वर आबर, तो यहाँ पे उन्हें ने जो हमको balances दिया नहीं यह balances से 1st of January इसका मतलब यह हमारे जो भी आपका January मन्त है नहीं उसके beginning के balances से ठीक है तो obviously यार यहाँ पे आपको यह पाच जो account है जिसे cash account, purchase account, bank of महराश्य account, current capital account and sale account यह पाचो के पाचो account यहाँ पे आपको prepare तो करना ही पड़ नहीं वाल है ध्यान में आया क्या है, मतलब इसके ledger यहाँ पे आपको prepare तो करना ही पड़ेगा और साथ साथ में यहाँ पे आप जब भी यह सभी transaction का journal entry करोगे न तो इसका भी यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा बोलेलदी से, ledger account ओपन करना पड़ेगा समझा, तो मैं ऐसे, मैं क्या कर रहा हूँ सुना सबसे पहले यह जो भी 5 account है नहीं यह account आपन यहाँ पे एक बार open कर लेते तो जल्दी से जाओ चल आपके इसमें, नोटबुक के अंदर और नोटबुक में वीडियो पॉस करके आप वो 5 account बना देना तो देखो यहाँ पे कौन सा कौन से है सबसे पहले cash account purchase bank of और राइट, तो देखो यहाँ पे उन्होंने सबसे पहले cash account open कर दिया है राइट, दूसरा उन्होंने देखो यहाँ पे purchase account open किया है के चेक करो देखो यहाँ पे दूसरा उन्होंने purchase account open करना चाहिए, तो यहाँ पे देखो purchase account उन्होंने open किया है तीसरा यहाँ पे उन्होंने bank of महराष्टर आकाउंट ओपन की है देखो यहाँ पर बैंक ओफ महराष्टर आकाउंट ओपन की है ध्यान में आ रहा है और उन्हेंने कौन से दो आकाउंट दिये तेरे बताओ Currents Capital and Sales Account बराबर तो देखो यहाँ पर मैं Currents Capital आकाउंट भी ओपन कर दूँगा यहाँ पर देखो Currents Capital दिख रहा है आपको देखो जल्दी से एक बार फटक करके देखो यह Currents Capital आकाउंट भी ओपन की है और यहाँ पर उन्हेंने आपका जो Sales Account भी ओपन कर दिये बराबर तो जितने भी उन्हें ने दिये ना सारे के सारे यहाँ पर मैंने ओपन कर दिये ठीक है आप देखो गाईस जो भी मैरा Last वीडियो था तो Last वीडियो में मैंने वहाँ पर आपको इद्दम क्लियरली बताया था कि हमारे जितने भी Assets होते है या हमारे जितने भी Expenditure होते है बराबर वो सारी की सारी चीज़ होगा हमेशा हमारा Debit Balance होगा Debit Balance किसका होता है बोलो तो जो भी हमारे Assets है और जो भी हमारे Expenditure है उसके Debit Balances होते है ठीक है और Credit Balance किसका होता है बोलो तो जो भी हमारे Liabilities है और जो भी हमारे income है उसके credit balances होते हैं इतना याद रहेगा पक्का ठीक है तो आभी देखो यार अगर आप यहाँ पे cash account में जाओगे ना तो cash account देखो उनको opening balance कितना है बोलो 60,000 purchase का 80,000 ठीक है तो देखो मैं क्या करूँगा मैं cash account में जाओँगा और यहाँ पे debit balance है ना तो जब भी आप account को close करते हो जब भी आप account का balancing करते हो वो time पे आप carry down करते हो अगले महिने में लेके जाते हो और जब भी आप account को open करते हो तो पिछले महिने का पैसा हमको यह महिने में लेके आना पड़ेगा तो उसको यहाँ पे आपन brought down बोलते है उसको आपन यहाँ पे क्य यहापे जो किया है न यह मेरा opening balance है तो मैंने यहापे इसलिए लिखा two balance brought down 60,000 याद रहेगा पका आपको इतना ठीक है तो मैंने किसका किया है बोले यहापे cash account का किया है उसी प्रकार से आपको क्या करना है जितने भी ledgers है न अगर debit balance होगा अगर debit balance है तो आपको account के debit side में लिखना है two balance brought down और अगर credit balance रहेगा तो वहापे आप buy balance brought down ऐसे लिखोगे ठीक है मैं वापस बुल रहा हूँ यह opening balance इसके में बात कर रहा हूँ यहापे में closing balance की बात नहीं कर रहा हूँ ठीक है तो अभी आपन जल्दी से देखो यहापे उन्होंने हमको transactions दिये तो उसका आपन journal entry कर लेते हैं तो देखो यहापे सबसे पहले bought goods from rushi इसका मतलब आपने rushi के पास से purchase किया तो जब भी आप purchase करते हैं तो आपका खर्चा मतलब एंटर आएगा purchase account debit to rushi's account ठीक है अभी मैं हर एंटरी को ज्यादा deep में नहीं बोलूँगा बस आपको मैं यहापे इसा journal entry आएगा ऐसा मैं आपको explain कर दूँगा ठीक है तो देखो आपना पहला entry आपे clear होगा amount के जगह पे amount लिग दो भापे आप narration लिग देना अभी आगे due from bank 20,000 for office and 6,000 for self-use बराबर अभी इतना रखना my dear friends कि जब भी आप office के लिए पैसा निकालते हो राइट तो भापे आप करोगे entry cash account debit to bank account क्या entry करोगे बोला आप देखो please जान देना में क्या बोल रहा हूँ यहाँ पे देखो drew मतलब क्या बता हो हमने bank में से पैसे को निकाला तो हमने यहाँ पे total मिला के 20 प्लस 6 ऐसे 26,000 रुपया को हमने निकाला इतना आपको समझा पक्का तो पहला क्या करेंगे बताओ please अच्छे से ज्यान देना तो सबसे पहले दोस्तों मुझे एक बात बताओ जब भी अपन bank में से पैसा निकालेंगे बराबर राइट तो यहाँ पे क्या होगा बोलो हमारा पूरा का पूरा पैसा पहले हमारे पास आएगा तो आप ऐसा भी कर सकते हो cash account debit right cash account debit total मिला के आपने कितना निकाला बताओ जल्दी से मुझे 20,000 आपने office के लिए निकाला और 6,000 आपने personal use के लिए निकाला बराबर तो cash account debit to bank है ना two bank कितना आएगा बोले आपे जल्दी से मेरा 26,000 आप ऐसे करो और फिर आप क्या करो drawing account debit to cash फिर आप क्या करो drawing account debit to cash आप ऐसा करो ठीक है यह कितना आएगा बोलो 6,000 आपने ऐसा किया तो भी चलेगा यह book में ना देखो उन्हें ने किया है book में उन्हें क्या दिया सुनो मेरी बात तो book में उन्हें यहापे आपको दिया है cash account debit जितना आपने office use के लिए निकाला ना उतना cash account debit करो जो भी आपने personal use के लिए क्या ना उसको directly drawings account debit करो उसको directly drawings account debit करो कितना आएगा यह मेरा 6,000 और 2 यहापे जाएगा मेरा bank account 26,000 तो अगर आप देखोगे दोस्तों तो यह जो उपर मैंने entry आपको करके बता है ना तो यहापे अगर आप देखोगे तो यह cash 6,000 और यहापे cash 6,000 ही cut हो जाता है इसका मतलब ultimately तो वही बस्त है ना cash account debit 20,000 drawing account debit 6,000 to bank account 26,000 समझा लेकिन यह बहुत सारे बच्चों को समझने में दिक्कत आएगा इसलिए एकदम सीधा सीधा काम करने का आप bank में से पैसा निकाल यह मतलब drawing account debit 2,000 पैसा जाएगा तो cash account आप वैसा भी कर सकते हो ठीक है आप कैसा भी करो आपका answer एक ही आएगा ओके चलो आगे return goods to rushi तो हमने rushi को goods return किये तो rushi account debit 2,000 पर्चेस रिटन है ना हमने rushi के पास से पहले purchase किया था अब होई आपन उसको return करे तो rushi account debit 2,000 पर्चे is 40,000 इसका मतलब क्या purchase होगा purchase खर्च है तो purchase account debit और जब भी आपन cash purchase करेंगे मतलब cash जाएगा तो purchase expenditure है purchase account debit to cash account याद रहेगा पका तो देखो ही किया है क्या purchases account debit to cash account clear है ना अभी आपको confidence बढ़ता होगा ना मुझे comment में पका बताओ ठीक है अभी देखो यहापे cash sales मतलब क्य क्या आएगा बोलो cash account debit to sales account cash account debit to sales account ठीक है ना क्योंकि पैसा आएगा मतलब debit करो sales कर इस income income मतलब credit तो देखो entry वही है के देखो cash account debit to sales account राइट अभी यह मैं आपको नहीं बोलूँगा वापे journal का पॉर्म में draw करो credit column में date लिखो particulars में general entry लिखो उसके निचे relation लिखो जो भी इसका debit वाला figure अब debit में लिखो credit वाला वह में आपको बोलने आला नहीं हो अभी आपको यह आता है ऐसे मुझे पक्का बरौस है ठीक है चल आगे deposited into bank मतलब पैसा bank में गया मतलब बैंक को मिला तो bank account debit to cash account याद र bank 7,000 ऑन अवर भी या ओ हो हो थोड़ा ध्यान दोगे पक्का सुनो मेरी बात मुझे एक बात बोलो interest collected by bank मतलब पैसा bank में आया बराबर है आपको ध्यान में आ रहा है क्या मुझे एक बात बताओ जब भी bank में पैसा आएगा तो आपन bank account debit करते के नहीं करते रहे बताओ 100% औ और interest के वज़े से पैसा आया तो interest आपका income है तो entry आएगा आपका bank account debit to interest account bank account debit to interest account देखो वही entry के चेक करो यहापे देखो bank account debit to interest account समझा श्री पापी इतना याद रखना my dear friends को यहापे उन्होंने हमको directly bank of महाराष्टर का balance दिया है के नहीं दिया है बताओ इसका मतलब जब bank में पैसा आएगा तो वहाँ पर bank of महाराष्टर को debit करना bank की जगह पे हमारा bank के bank of महाराष्टर है ठीक है और जब भी हमारे पास से पैसा जाएगा तो वहाँ पर अपको जेपेगा तो आपने यहापे क्या कर दिया बो जननल एंट्री कर दिया परावर अभी मैंने आपक यहाँ पर देखो purchase account debit to rushi account हुआ है वरावर तो आपने यहाँ पर अल्रेड़ी purchase account बना दिया है तो इसको वापस बनाते नहीं बैठने का ठीक है लेकिन rushi account आपने नहीं न बनाया था तो आप भी आप नीचे क्या कर दोगे फिर बोलो rushi का एक laser बना दोगे ध्यान में आ रहा बस इतना याद रखना my dear friends आपको क्या करना है कि जो भी आपके journal इंटरी में जितने भी आइटम आये ना बस हर एक आइटम को पहले एक page पे लिख लो कि पहले हमको पाश लेजर जो दिये थे वो तो कर रही है और वो चोड़के यहाँ पर हमको यह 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 लेजर करना ह यह यह लेजर करने हैं वो सारे के सारे लेजर कर दोगे ध्यान में आएगा फिर अबही आप क्या करोंगे बुलो जैसे की for example यहाँ पर देखो पहला purchase account debit to rushi account और जाके पर पाउर बिखेसा कोट неп जितने भी आपके अभी तक के journal entries यहाँ पे हमने किया हुए 28 तक 28 January तक क्या आप उतना कर सकते हो क्या बताओ क्या आप उतना यहाँ पे journal की मदद से आप laser posting अभी कर सकते हो क्या laser का format आपको करते आता यार opening balance अगर asset करेगा तो debit side में लिखने का opening balance liability करेगा तो credit side में लिखने का यह होने के बाद जितने भी आप transaction करेगा उसका effect देने का इतना आपने किया पका जान में आ रहा है अभी देखवा तो मुझे एक बात बताओ अभी मैंने ऐसे assume में करता हूँ कि आपने क्या कर दिया बोलो जितने भी आपके अभर चाहे मैंने आपको लास वीडिया में बोला था याद है आपको मैंने आपको क्या बोला था बताओ तो मैंने आपको यह बोला था दोस्तों कि जो भी मेरा assets होते हैं मेरे expenditure होते बराबर इसका हमेशा जो closing balance होगा वो हमेशा कुन सा होगा बोलो debit balance होगा बोला था के नहीं बोला था debit balance मतलब मेरा debit side credit side से हमेशा बढ़ा होगा जब भी मेरा वापर debit balance होगा मतलब debit side credit side से बढ़ा है मतलब इसका जो balance ही figure रहे गए यह मैं credit side में दिखूँँगा ऐसे बहुत सारी बढ़ बढ़ मैंने आपको last lecture में किया था के नहीं बताओ और उसी प्रकार से यहाँ पे जो भी मेरा capital है liability है gain है इसको हमेशा कुन सा balance रहता है बोलो credit balance होता है आपको याद आ रहा है कि हमें क्या बोल रहा हूँ credit balance मतलब मेरा credit side debit side से बढ़ा होगा मतलब मेरे debit side का totally credit side से बढ़ा होगा मतलब इसका balance रिवर में credit side में आपे लिख दूँगा ध्यान में आ रहा है कि है एकदम प्रोले उनके खिलाडी बन गए के ने बन गए बन गए बन गए बन गए बन गए बन गए बन आप राइट मैंने आपको बोला था ना जब भी मैं आपको बढ़ाऊंगा था ऐसा होई नहीं सकता कि आपको नहीं समझेगा सिर्फ इतनी बात है भाई कि आपको पहले से जितने भी अभी तक मैंने वीडियोज अप्लोड किये उसको आपको एकदम डेडिकेटरी देख रहा है हर एक लेजर को क्या करना है बोलो क्लोज करना है और हर एक लेजर को क्लोज करने के बाद आपको ट्रायल बैलन्स बना है तो ट्रायल बैलन्स अभी आपको एकदम सोप पा है क्या करने का देखो प्लीज देन दिन अच्छे से में यह कौन सा है यह जर्नल वाला ट्रायल बै तो यहां पर मैं क्या करूंगा गाईस जितने भी मेले लेजर प्रिपेर की यह ना देखो यहां पर कितने लेजर से माईडियर मेरे चलो मुझे बताओ वहला फटा फट ध्यान दो अच्छे से द्यान दो तो देखो परचेस अकाउंट रुषी अकाउंट और क्या दिया है उ इतने भी लेजर मेने बनाये ना हर एक लीजर का यहापने टप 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 क्या कर दिया वो ले आप लिग दियाँ में अगया और इतना याद रखना है आब तुम मुझे बात बताई एकड़म कॉमन सिंस है। कैश है हमारा आसेट है आपको लिखना है बहुत आउगड है नहीं मुझे बहुत है नहीं मुझे बता है वाट तफ है ना देखो आपके पर्चेस दिया होना ने पर्चेस मतलब credit करता, credit मतलब liability मतलब credit balance, ध्यान में आएगा आपको account आप करोगे न बेटा जेको जैसे आप interest receipt का account यहाँ पे आप close कर रहे हो, तो balancing गर यहाँ पे, balance गर यहाँ पे इसलिए क्योंकि credit balance है, समझा क्या तो मैं interest receipt को लिखोंगा credit credit side में, चेक करो यहाँ पे देखो ध्यान में आ रहे तो इसी प्रकार से आपको क्या करना है हर एक जितना भी लेजर उसको close करना है, और उसके जो भी balances है, अगर debit balance हरेगा तो debit side में लिख देना, credit balance हरेगा तो credit side में वापे आप लिख देना ठीक है, और last में आपका जो भी आपने debit or credit लिखा, वो आपका tally होना चाहिए, अगर tally हुआ मतला आपका trial balance हरे बराबर है ठीक है, तो अगर आपको exam में आता है कि prepare trial balance है, आपको generally 5 mark के लिए पूछा जाता है ठीक है, तो क्या बहुत बड़ी बात है क्या बताओ, trial balance में बहुत कुछ अलग rocket science है क्या बताओ, बिल्कुल नहीं है, बहुत आसान है, तो मुझे comment section में पक्का बताना कि अभी आपको trial balance एक दम जबर 10 तरीके से करते आएगा, क्या नहीं करते आएगा, okay, so guys इसी प्रकार से मेरा जो ledger ये जो आपका chapter number 4 था जो salt वाला exercise मेरा अभी तक बाकी है, लेकिन guys मुझे अगले chapters भी वापे upload करने हैं, तो मैं क्या कर रहा हूँ, इसके आगे का जो भी part है, अभी मैं इसको वैसा ही रख रहा हूँ आपने salt तक भी कर लिया ना अगर दोस्तो, exercise तक भी अगर आपने अच्छे से कर लिया ना, उसके पहले तक मैंने जितना आपको पड़ा है, उतने questions भी अगर आप करते हो ना, trust me guys, आपको 100% वापे account से max मिल जाएगा, ठीक है सिरिफ ए exercise जो भी ये ये ना मतलब, ये MCQ अगर है, ये आप एक बार आपके लिए अगर पर देख लो, ठीक है, जब भी मुझा अगर possible होता है, तो इसके मैं आपको videos बना के आपको मैं provide कर दूँगा, लेकिन till that time, इसका answers आपको पीछे दिया हुआ रहता है टेक्सबुक के, तो आप ये self भी कर सकते हो, बराबर ये कह नहीं, मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे इसमें भी आपको मैंने जरुरत गिरेगी, ओके और ये जो भी practical problem से तो चाहिए, तो मैं इसका सारे वीडियो का, जैसे आप फाइदा ले रहे हो, आपको ये वीडियो helpful हो रहे है, तो प्लीज आप ये जितने भी वीडियो है अपने, अपना जो YouTube चैनल है, आपके जितने भी friends है, आपके अगर colleges group में अगर allowed होगा, राइट, मैं ये नहीं बोलूँगा, आप college group में डालो, लेकिन आपके जितने भी friends है, आपका जो group circle है, उसमें आप share करो, ठीक है, तो उसके वज़े से क्या हो जाएगा दूस्तों, जितने भी आपके friends हैं, उनको भी help हो जाएगा, ठीक है, और सभी videos को share, आपके जो भी videos हैं, आपके सभी friends को पका share कर देना, so thank you so much, फिर मिलतें next video में अगले chapter के साथ, तब तक के लिए, बाई बाई दोस्तों, टाटा,